सात बजे चलो चलो।
नहीं हम हम हमारा एक ही अड्डा हम किधर नहीं जाएंगे।
पहले यूट्यूब नहीं था, हम ये वेस्टर्न वाले जैसे पता नहीं रहता ना यहाँ की क्लासेस भी वहाँ की, इधर की कैसे पता होगी इधर वेस्टर्न लैंग्वेज है।
ओके सुनो, टीडीएस के सम्स में अपना है ना, लास्ट कौन सा हुआ था क्वेश्चन नंबर ये 14 हुआ था, 14। उसके बाद वो 15 क्वेश्चन देखना फटाफट, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन 15 में क्या लिखा है, X is a book maker and mister B is a punter. Book maker और पंटर का मतलब क्या होता है? बुक मेकर मतलब जो बुकिंग लेता है, विनिंग्स में ना एक बंदा, लोग बैटिंग करते हैं तो बैट, बैटिंग जो प्लेस करते हैं उसकी बुकिंग लेने वाला बंदा होता है, उसको बोलते हैं बुकी। हम लोग कैजुअल लैंग्वेज में बुकी बोलते हैं, लेकिन एक्चुअली फॉर्मली क्या बोलते हैं, बुक मेकर। और पंटर का मतलब क्या होता है, ये बंदा जो बेट लगाता है कि मैंने इस घोड़े पे बेट लगाया, उस घोड़े पे बेट लगाया, या फिर क्रिकेट मैचेस होती है तो मैंने इस प्लेयर पे मैच बेट किया, उस प्लेयर पे बेट किया, वैसा। तो ये बेट लगाने वाले होते हैं। तो सी क्या लिखा है, X is a book maker and B is a punter. On twenty second September twenty three B has won five thousand in horse race one. फिर on twelfth Jan twenty twenty four B has won eight thousand in horse race two and suffered a loss of two thousand in horse race three. तो सी पहले तो ये लॉस दिया, उसका क्या करना है, टीडीएस, ये टीडीएस का सम है, हाँ? एग्जाम में ऊपर टॉप में लिखा होगा स्टार्टिंग में discuss the applicability of TDS provisions. तो टीडीएस एप्लीकेबल है कि नहीं, तो टीडीएस विनिंग्स पे तो एप्लीकेबल है ही, और उसमें लॉस वॉस का कुछ लेना देना है। Tax TDS is on winnings का इनकम अमाउंट, और वैसे भी विनिंग्स में कोई लॉस वॉस होता है सेट ऑफ करने भी नहीं मिलता है, और टीडीएस काटने वाला लॉस को थोड़ी देखेगा, वो तो वैसे भी लॉस को नहीं देखेगा, इनकम का टीडीएस काटता है। तो ये लॉस पे तो ध्यान देना ही नहीं है, इसको इग्नोर करना है। लेकिन अब विनिंग्स में बताओ कैसे टीडीएस काटना है, ऐसे पर विनिंग देख के डिसाइड करना है कि एग्रीगेट ऑफ द ईयर। तो दी इसमें अमेंडमेंट आया, पहले क्या होता था, पर विनिंग देख के डिसाइड होता था, पर विनिंग। जैसे पहली बार 5000 का विनिंग है तो वो by the way threshold limit क्या है विनिंग्स में, 10,000, 10,000 क्रॉस हुआ तो 30%, ऐसा याद है कि नहीं? ये देखो 10,000 was the threshold limit, okay. But see पहले क्या था, 10,000 वाज पर विनिंग, तो पहले रूल के हिसाब से क्या करते, 5,000 10,000 से कम है मत काटो। फिर अगली बार विनिंग हुआ वो भी 10,000 से कम है मत काटो, तो टीडीएस आता ही नहीं था। लेकिन अभी ऐसा नहीं है, अभी लेटेस्ट अमेंडमेंट है मई 24 के बच्चों के लिए। एक सेकंड, हाँ, हाँ, मई 24 के बच्चों के लिए लेटेस्ट अमेंडमेंट क्या है कि विनिंग्स में भी we have to see aggregate of the financial year. तो पूरे साल का एग्रीगेट करके देखना है, 10,000 हुआ तो टीडीएस आएगा। तो सी एग्रीगेट करने में जब पहला अमाउंट था तो वो अकेला ही एग्रीगेट में 5,000, तो पहली बार तो टीडीएस नहीं कटेगा, लेकिन अगली बार जब 8,000 की विनिंग आई ना तो एग्रीगेट करके 5 प्लस 8 कितना हो गया, 13,000, अब 10,000 हो गया है वो, तो अब टीडीएस कटेगा। अब कटेगा तो पूरे पे कटेगा, मतलब टेन थाउजेंड, सॉरी 8,000 वाला विनिंग्स का जब पेमेंट होगा ना तो उसमें खाली 8 का ही नहीं, 8 का और 5 का पूरे का टीडीएस कटेगा at the rate of 30%। Okay, तो सी ये सब मैंने खास करके क्यों लिया मालूम है, क्योंकि रिसेंट अमेंडमेंट है ना कि अभी विनिंग्स पे हम लोग aggregate of the financial year करके चेक करते हैं। तो इन शॉर्ट इसमें टीडीएस आएगा एंड लॉस के लिए क्या बोलना चाहिए, इग्नोर द लॉस। हाँ, ऑनलाइन गेमिंग हुआ ना, ऑनलाइन गेमिंग उसमें लिमिट नहीं, उसमें 10,000 से कम हो ज़्यादा हो कितना उसमें टीडीएस काटना पड़ता है। ओके, और ऑनलाइन गेमिंग में T-, by the way normal winnings पे टीडीएस कब काटते हैं, at the time of actual payment. लेकिन ऑनलाइन गेमिंग का विनिंग हुआ तो टीडीएस कब काटते हैं, at the end of the financial year और at the time when winner ने पैसा विड्रॉ किया है अपने अकाउंट में से, विच एवर इज अर्लियर, वो भी याद रखना। मतलब इन लोग के ना टीडीएस के सब में ये भी एक्सपेक्ट करते हैं कि टीडीएस कब काटना है वो लिखो। अपने क्या सेफ्टी के लिए ना टीडीएस आएगा कि नहीं ये भी लिख दो, सेक्शन भी लिख दो, कब काटना है वो भी लिख दो। ओके, और अमाउंट ऑफ टीडीएस भी कैलकुलेट कर दो। ये सब तो अपने को लिखना ही चाहिए सब में। तो इसका टीडीएस कब कटेगा, at the time of actual payment. Okay, तो ये हो गया। और सेक्शन क्या था, मैंने क्या बताया था, हॉर्स रेस में भागम भाग होती है ना, तो भागम भाग मतलब बी और बी, भागम भाग। सादा विनिंग हुआ तो सिंगल बी, ऑनलाइन गेमिंग है तो बी ए। तो ये क्वेश्चन 15 हो गया। फिर अगला क्वेश्चन देखो फटाफट, क्वेश्चन नंबर 16 में देखो क्या लिखा है, rent of 60,000 per month deposited by Shrikant और software employee on first of every month in advance in the account of Mister Ashok who does not provide his PAN. TDS के टॉपिक चल रहे हैं, याद है कि नहीं टीडीएस का? तो अभी रेंट में टीडीएस से रिलेटेड क्या है सोचो, रेंट का ट्रांजैक्शन है तो रेंट का माहौल बना हुआ। फिर क्या लिखा था, the house was taken on rent with effect from first July 23 and the property was vacated on 29th Feb 2024. Okay, तो सी कभी भी रेंट का क्वेश्चन आया ना, माइंड में दो चीज चेक करो, पहले सादा वाला सेक्शन 194 आई, फिर आई बी, दोनों चेक कर लेना चाहिए, अपना ड्यूटी बनता है। तो सी चेक करने की टेक्निक क्या थी मैंने बताया था, ये देखो, ये देखो, ये बहुत काम की चीज है जो मैंने ड्रॉ किया हुआ है ना, इसमें पूरा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। ये देखो, रेंट क्वेश्चन में अब अपने को देखना है कि वो पे करने वाला बिग इंडिविजुअल है, पार्टनरशिप कंपनी है कि स्मॉल इंडिविजुअल है। सबसे पहले वो चेक करो, दैट विल डिसाइड सेक्शन कौन सा पकड़ना है, फिर वो हिसाब से थ्रेशोल्ड लिमिट वगैरह परसेंटेज डिसाइड होगा। ओके, तो पहले चेक करो पेयर कौन है। सी लाइन ऑफ थिंकिंग पे ध्यान दो। ओके, थिंकिंग राइट है तो आंसर राइट जाएगा। तो इधर पेयर कौन है अपने क्वेश्चन में, मतलब मुझे ये चेक करना है कहीं बिग इंडिविजुअल एच यू एफ ऐसा कोई है कि स्मॉल वाला है। तो देखो सम चेक करो क्या लिखा है। Tell me small individual H U F क्या होता है बताओ। जिसका या तो बिजनेस नहीं है या फिर है तो छोटा बिजनेस है, गए साल का टर्नओवर एक करोड़ क्रॉस नहीं हुआ था, प्रोफेशनल है तो ग्रॉस रिसीट्स फिफ्टी लैक्स क्रॉस नहीं हुआ था। ओके, तो या तो बिजनेस है ही नहीं या फिर बिजनेस है तो छोटा है। ओके, तो वो दिमाग से सोचो। और इधर किसको देखना है, ये देखो दो आदमी दिख रहे, अशोक और श्रीकांत। और मैंने क्या बोला इधर बताओ क्या बोला, ये पेयर है, पेयर चेक करना है, हु इज द पेयर। और वैसे भी टीडीएस का टॉपिक पेयर के एंगल से देखते हैं, तो अगर पेयर ऐसा है तो 194 आई, पेयर स्मॉल है तो आई बी। तो पेयर को देखो, तो पहले ये तो पता लगाओ इन दोनों में से पेयर कौन है। अरे rent of fifty thousand per month deposited by Shrikant, तो श्रीकांत डिपॉजिट कर रहे हैं, मतलब obviously Shrikant is the payer, और वो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, सॉरी सॉफ्टवेयर एम्प्लॉई है, एम्प्लॉई मतलब उसका तो बिजनेस ही नहीं है, और जिसका बिजनेस नहीं है वो स्मॉल होता है। सी स्मॉल इंडिविजुअल एच मतलब क्या, या तो उसका बिजनेस है ही नहीं, है तो छोटा है, और ये ऐसा बंदा है इसका तो बिजनेस ही नहीं है क्योंकि ये तो एम्प्लॉय लिखा है, मतलब सैलरीड पर्सन है, तो डैट मीन्स ये स्मॉल इंडिविजुअल एच हो गया। और एक बार ये पता चल गया ना कि पेयर स्मॉल है कि बिग है, तो अपना सेक्शन डिसाइड हो गया। तो अपने ये तो डिसाइड कर लिया स्मॉल इंडिविजुअल है, तो अभी सेक्शन 194 आईबी की चलेगी। अब थ्रेशोल्ड लिमिट क्या था इसका, 50,000 से ज़्यादा होना चाहिए। तो चेक करो, इज इट 50,000 से ज़्यादा पर मंथ? यस, 60,000 पर मंथ है, तो 50,000 से ज़्यादा तो है ही। फिर इमूवेबल प्रॉपर्टी, सब चेक करना, धोखा हो जाता है बहुत बार। इमूवेबल प्रॉपर्टी होना चाहिए। तो ये किसका रेंट है, किस चीज का रेंट है, ये हाउस वाउस लिखा है ना यार, तो इमूवेबल प्रॉपर्टी ना। फिर रेट क्या है, 5%, तो 5% टीडीएस आएगा। लेकिन सी ये टीडीएस कब काटना पड़ेगा, अरे नॉर्मली टीडीएस कब काटना है? At the time of parties account credited actual payment which is earlier होता है। लेकिन 194 आईबी वाला जो टीडीएस होता है ना, ये वाला, ये कब होता है? रेंट महीने महीने भले देते होंगे लेकिन टीडीएस लास्ट मंथ में कट करना है। मैंने बोला ना रेंट भरो महीने महीने, लेकिन टीडीएस का कामकाज महीने महीने नहीं करना है, साल के लास्ट महीने में करना है। और लास्ट महीना मतलब मार्च होता है, लेकिन प्रॉपर्टी बीच में वेकेट कर दिया तो जब भी वेकेट किया वो लास्ट महीना, तो इधर प्रॉपर्टी क्वेश्चन में देखो वेकेट कर दिया था, तो जब भी वेकेट किया वो लास्ट महीना है, तो इधर लास्ट महीना कौन सा है? फेब। तो फेब के महीने में टीडीएस काटना पड़ेगा। मतलब फेब का जो रेंट है ना, सुनो फेब डे से, अभी सुनो फेब नहीं, गलती है एक्चुअली ऐसा बोलना चाहिए, फेब महीने का रेंट जब पे किया या फिर फेब महीने के रेंट का पार्टी को जब क्रेडिट किया, which is earlier, but Feb के रेंट से डिसीजन लेना है। ऐसे तो हमने साल में कई रेंट भरे होंगे, लेकिन we have to decide by last month. तो लास्ट मंथ फेब है तो we have to check Feb महीने का रेंट क्रेडिट कब किया पार्टी को। क्रेडिट क्यों बोलते हैं? क्यों अपने जिसको पे करते हैं उनको देना तो लाइबिलिटी है ना क्रेडिट, और actual payment which is earlier, तो वो सब तो कुछ दिया नहीं, तो we have to assume 29 Feb को ही पार्टी को क्रेडिट करिए, वही दिन पेमेंट कर दिया, तो उस दिन टीडीएस काटना पड़ेगा। ओके, और काटना भले लास्ट महीने में, लेकिन पूरे साल का इकट्ठा काटना है, और उसमें भी बंदे ने पैन नहीं दिया था। अरे हर टीडीएस के ट्रांजैक्शन में रूल क्या है, सामने वाला जो रिसीवर होता है उसको पैन देना पड़ता है। तो हम लोग श्रीकांत पेयर है, तो रिसीवर कौन था? अशोक, और अशोक ने पैन नहीं दिया था, पढ़। और अगर सामने वाला यानी कि रिसीवर, मैं पेयर हुआ, उसने अगर अपना पैन नहीं दिया तो 20% टीडीएस काटना पड़ता है। तो काटो अभी टीडीएस। टीडीएस काटना लास्ट महीने में, लेकिन पूरे साल का इकट्ठा काटना है, और इधर तो 20% के हिसाब से।
नाइन्टी सिक्सटी का हो जाएगा
पहले साल भर का रेंट तो निकालो कितना है।
four lakh
1 जुलाई से प्रॉपर्टी भाड़े पे ली है और फेब तक चला था, तो कितना हो गया? जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, कितने हो गए? 8 महीने हो गए ना। तो 8 महीने का रेंट कितना है? 60,000 पर मंथ है, तो मल्टीप्लाई बाय 8 मंथ्स, तो कितना हो गया है?
four lakh
4,80,000। ये तो रेंट आया है, और इस पर टीडीएस यूजुअली इस पे 5% होता है, लेकिन पैन नहीं दिया तो 20% टीडीएस हो जाएगा। तो कितना हो गया?
ninety six
96,000। तो ये 96,000 का टीडीएस कट करना है लास्ट महीने के रेंट में से।
और इधर लास्ट महीना फेब है तो फेब महीने का रेंट कितना है? साठ हजार। अब रेंट ही साठ हजार है तो उसमें से नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का टीडीएस कैसे काटेंगे? तो TDS will be restricted to the amount of rent of Feb sixty thousand. मतलब इस नाइन्टी सिक्स थाउजेंड को अपने को रेस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा, इसको सीमित करना पड़ेगा, क्योंकि काटना है रेंट में से। रेंट खुद ही साठ है तो साठ को काट काट के कितना काटे कोई साठ। तो इधर आंसर क्या लिखना चाहिए? TDS ninety six thousand but restricted to the rent of the last month which is sixty thousand in this case. तो ये हो गया। तो जो रेंट एक्सीडिंग फाइव थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड है, फाइव परसेंट नॉर्मली आता है, और पैन नहीं दिया तो ट्वेंटी परसेंट आना चाहिए ना। और प्रॉपर्टी कब वेकेट किया था? फेब में, तो टीडीएस कब काटना पड़ेगा? फेब में। और टीडीएस का अमाउंट ऐसे तो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड आया था बट रेस्ट्रिक्टेड टू फिफ्टी थाउजेंड, यही मैंने बताया था ना। फिर अगला देखो, AKL Limited third party administrator on behalf of an insurance company has settled medical bills of 5 lakhs on 31st October 2023 submitted by K Hospitals Limited from a patient under cashless scheme. मतलब पूछ क्या रहे ये ट्रांजैक्शन में टीडीएस एप्लीकेबल है कि नहीं है, तो आप बोल रहे हैं नहीं तो नहीं। सी हमेशा ना नॉन रेसिडेंट के साथ ट्रांजैक्शन होता है ना तो टीडीएस ऑलमोस्ट पॉजिटिवली हाई बोलना होता है अगर नॉन रेसिडेंट की इनकम है तो। मेन टेंशन कब होता है, अगर रेसिडेंट लोगों से पाला पड़ता है तो सिलेक्टेड चीज़ों का ही टीडीएस है, और इन लोग मेजोरिटी हम रेसिडेंट से रिलेटेड ही देते हैं। तो इधर अपने किसको पेमेंट किए, हॉस्पिटल्स को, हॉस्पिटल को पेमेंट किया, मतलब रेसिडेंट, मैं जनरल बात बोल रहा हूँ, इस सब में नॉन रेसिडेंट का नहीं है, ऐसे जनरल बोल रहा हूँ कि टीडीएस आएगा कि नहीं, ये दुविधा अक्सर के रेसिडेंट दुनिया में होता है। नॉन रेसिडेंट को तो हर इनकम का टीडीएस काट के देना है ना, if their income accrues in India, general बात है। अभी इधर देखो किसने किसको पे किया है, थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर ने मेडिकल बिल सेटल किया है के हॉस्पिटल्स के साथ। सी एक थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर मालूम है ना क्या होता है, तो सी एक एग्जांपल देखिए होता है, लुक here, यूजुअली क्या है अपने घर में कोई हॉस्पिटलाइज वगैरह होता है तो हॉस्पिटल में एडमिट हो जाता है, और अपने मेडिक्लेम इंश्योरेंस निकाले होते हैं ना कैशलेस, तो उसमें अपने को हॉस्पिटल वालों को कुछ पेमेंट ही नहीं करना है।
हॉस्पिटल वालों को ऑटोमेटिकली पेमेंट कहाँ से मिल जाता है? इंश्योरेंस कंपनी। लेकिन इंश्योरेंस कंपनी है ना, उसके लिए किसी को आउटसोर्स करती है काम, उसको बोलते हैं थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर। एक्चुअली तो हॉस्पिटल वालों को पेशेंट लोग बिल का पैसा देते हैं ना, लेकिन पेशेंट क्यों नहीं दे रहा है? क्योंकि उसका इंश्योरेंस है। तो इंश्योरेंस से तो हॉस्पिटल को बिल का पैसा कौन देगा? Insurance company. But insurance company इतनी बिजी होती है ना कि वो लोग हॉस्पिटल को पे करने के लिए, वो कामकाज के लिए वर्क किसी को आउटसोर्स करते हैं। क्योंकि सी इंश्योरेंस कंपनी को हॉस्पिटल को बिल का पैसा देना है, अंधाधुंध देना है कि चेक करके देना है? चेक करके देना है। अरे पेशेंट तो हॉस्पिटल में एडमिट हो गया, ठीक होके आ गया, लेकिन हॉस्पिटल का इतना लंबा चौड़ा बिल वेरीफाई भी तो करना पड़ता है। तो हॉस्पिटल वालों को जब इंश्योरेंस कंपनी पेमेंट करेगी तो उनको वेरीफाई करना है, लेकिन इंश्योरेंस कंपनी को उतना टाइम नहीं होता, तो वो सब काम किसको आउटसोर्स करते हैं? Third party administrator. And फिर क्या होता है, वो थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर का काम क्या है? हॉस्पिटल का बिल बराबर से चेक करो सही है कि नहीं, फिर जो बिल है वो हिसाब से थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर हॉस्पिटल को पेमेंट कर देगी on behalf of insurance company. Okay, तो सी एक्चुअली तो insurance company should have made payment to the hospital, but इन लोग किसके थ्रू रूट करते? टीपीएस, टीपीएस बोलते, थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर। तो इन लोग अभी क्या पूछ रहे हैं कि ये वाले ट्रांजैक्शन में टीडीएस आएगा कि नहीं? ड्राइंग देख के बताओ। मतलब टीपीए ने, थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर ने हॉस्पिटल को पेमेंट किया है। सी टीडीएस आएगा कि नहीं, that depends upon the nature of the transaction. This is, ये देखो इसका नेचर क्या है ट्रांजैक्शन का, hospital bills, and hospital bill is out of medical profession. Hospitals are into medical profession and medical profession is a professional service as per 194J. You know 194J में प्रोफेशनल सर्विसेज है और प्रोफेशनल सर्विसेज का डेफिनेशन क्या है? टीडीएस की दुनिया में प्रोफेशनल सर्विसेज का डेफिनेशन भूल गए? ये देखो बताता हूं, प्रोफेशनल सर्विस का डेफिनेशन क्या है, बहुत जल्दी बोल दे। Male fit company plus सू पेस, ऐसा अपना कीवर्ड था। ये देखो, male fit company plus sue pays, this is the definition of professional service under 194J। और मेल फिट कंपनी में एम क्या है? Medical profession. So medical profession का payment is a payment covered under 194J। तो कौन किसको पे किया था? टीपीए ने हॉस्पिटल को पे किया था, तो टीडीएस काटना पड़ेगा। और फिर भी ये चेक करो, जे है ना, कभी भी रांचीज वाले सेक्शन होते हैं ना, 194 R A C H I J, तो उसमें चेक करो अगर पेयर छोटा है तो टीडीएस नहीं काटेगा। लेकिन इधर तो पेयर कौन है? थर्ड पार्टी एडमिनिस्ट्रेटर, ये तो बड़ी बड़ी कंपनियां होती है, तो तो टीडीएस काटना ही है ना। अरे मैं खाली बता रहा हूँ, चेक करने की हैबिट रखो। जब जब सेक्शन 194 राचीज आता है। यू शुड चेक कि अगर पेयर स्मॉल इंडिविजुअल एचयूएफ है तो टीडीएस काटने की आवश्यकता नहीं है। खैर इधर तो टीपीए लोग ने पेमेंट किया है तो टीडीएस आएगा। तो कंक्लूजन क्या है? Payment made by third party administrator to hospital वाले, this is a payment for professional service which is medical profession. Hospitals are into medical profession, तो this is a payment for professional service, hence TDS is applicable under section 194J. और 194J में टीडीएस कब काटते हैं? At the time when parties account credited actual payment whichever is earlier. और अमाउंट ऑफ टीडीएस क्या है इसका? 10%। और उसमें थ्रेशोल्ड लिमिट क्या था? सिक्सटी थाउजेंड, सॉरी तीस हजार के प्रोफेशनल सर्विस में क्या तीस हजार के ऊपर हुआ तो, और ये तो तीस हजार से ज्यादा ही है तो टीडीएस आएगा।
Sir, this is not the term as a reimbursement claim, no? TPA को
सुनो इधर क्या है, किसी और रीइंबर्समेंट बोलेंगे, सी रीइंबर्समेंट नहीं है ये तो, इंश्योरेंस कंपनी पेमेंट ही कर रही है हॉस्पिटल को। इंश्योरेंस कंपनी को तो अपना प्रीमियम मिल, मिल गया ना, इंश्योरेंस कंपनी तो प्रीमियम चार्ज कर लेती है, तो बाद में ये खर्चा किसका हो गया? इंश्योरेंस कंपनी का हो गया। लेकिन इंश्योरेंस कंपनी डायरेक्ट पेमेंट कर रही है कि थ्रू टीपीए, थ्रू टीपीए। ओके, मतलब ये एक्चुअली एक्सपेंडिचर अभी इंश्योरेंस कंपनी का है। पेशेंट तो क्या प्रीमियम दिया, पेशेंट का खर्चा प्रीमियम है, पेशेंट का खर्चा प्रीमियम है, लेकिन hospital bill is whose expenditure? Insurance companies. अपने को लगता नहीं मरीजों का खर्चा, मरीज ने इंश्योरेंस ले लिया तो उसके लिए प्रीमियम इज एक खर्चा, और बिल का जो खर्चा होता है एक्चुअली इवेंचुअली किसका खर्चा बन जाता है? इंश्योरेंस कंपनीज का। अब वो इंश्योरेंस कंपनीज डायरेक्टली हॉस्पिटल को दे कि टीपीए के through they, it is a payment for medical services which is covered in 194J.
आपने बोला ना कि प्रोफेशन वाला है ये बिग इंडिविजुअल एचयूएफ किया वो थर्ड पार्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे या हॉस्पिटल के पॉइंट ऑफ व्यू से पेमेंट?
बराबर नहीं नहीं, वो मैंने बोला स्मॉल इंडिविजुअल एचयूएफ को टीडीएस नहीं काटना है, तो इधर स्मॉल इंडिविजुअल एचयूएफ मतलब पेयर के लिए देखना होता, पेयर। तो इधर पेयर कौन है? टीपीए। हॉस्पिटल तो रिसीवर है, तो टीपीए को देखना चाहिए। बाय चांस ये स्मॉल इंडिविजुअल एचयूएफ हुआ तो टीडीएस नहीं आएगा, ओके। लेकिन टीपीए लोग तो यूजुअली बड़ी-बड़ी कंपनीज होती है, ओके, इन लोग का बहुत बड़ा काम चलता है। और स्मॉल इंडिविजुअल एचयूएफ तो बताएँगे, और ये तो इधर तो लिखा भी एक ही लिमिटेड, तो ये स्मॉल इंडिविजुअल एचयूएफ है ही नहीं। सी स्मॉल इंडिविजुअल एचयूएफ कब चेक करते हैं? 194 राचीज में। और कौन स्मॉल? पेयर, पे करने वाला। और वो हर जगह नहीं, खाली 194 राचीज में चेक करते, 194 R A C H I J, और ये जे वाला सेक्शन है ना, इसलिए ये बात हो रही है।
तो इसका देखो सॉल्यूशन लिखा, इसके लिए सीबीडीटी ने एक बार सर्कुलर भी दिया था ये बोल के कि भाई ये मेडिकल सर्विसेज का ही तो पेमेंट है, तो टीडीएस तो आना ही पड़ेगा ना। सीबीडीटी बहुत बार सर्कुलर देते हैं क्लैरिटी निकालने, क्लैरिफिकेशन के लिए। तो तुम लोग भी याद कर लो ना, इसका टीपीए का सम आया तो सीबीडीटी सर्कुलर लिख के आ जाना एग्जाम में, एज पर सीबीडीटी सर्कुलर। अब ये ट्राई करो, nineteen lakh fifty thousand credited to the account of Digitech. See TDS के सम में ना मेंटली सुनो क्या प्रिपेयर रखना है, कौन पेयर है, कौन रिसीवर है, ट्रांजैक्शन क्या है, है ना। मतलब ये देखो पेयर रिसीवर, मतलब ये चीज बराबर से माइंड में विजुअलाइज करना चाहिए। ओके, पेयर कौन है, रिसीवर कौन है और ट्रांजैक्शन क्या है। तो देखो इधर क्या है, one nineteen lakh fifty thousand credited to the account of Digitech Studios a partnership firm on thirty first March twenty twenty four by Star TV a television channel. See credited मतलब पे नहीं किया है, पेएबल दिखा है। कभी भी क्रेडिटेड बोलते हैं मतलब क्या है, हमने सामने वाले को पे किया है कि पेएबल करके दिखाया है, पेएबल, क्योंकि पेएबल होता तो liability, liability are always credit. Okay, तो किसने पेएबल दिखाया है, nineteen lakh fifty thousand credited to the account of Digitech, और ये किसने क्रेडिट किया है, स्टार टीवी वालों ने। तो स्टार टीवी बिकम्स पेयर, क्योंकि उसने क्रेडिट किया मतलब उसने पेएबल दिखाया है, तो ये पार्टी पेयर है। और किसको क्रेडिट करके रखा है, डिजिटेक को, तो डिजिटेक रिसीवर होगा, उसको पैसे देने होंगे ना। फिर आगे बढ़ो, क्या लिखा है, ये किस बात के लिए, टुवर्ड, अभी ट्रांजैक्शन देखो, पेयर रिसीवर आइडेंटिफाई, अभी transaction towards part consideration for shooting of tele episode for ten weeks as per story line content specification of Star TV channel. See कभी भी है ना किसी को अपनी स्पेसिफिकेशन, अपनी रिक्वायरमेंट, अपने नक्शे कदम से काम करवा के लेते हैं ना, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट पहले ही याद आना चाहिए, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट। ओके, तो इधर ऐसा ही हो रहा है, हमने ये देखो स्टार टीवी वाला पेयर है और ये डिजिटेक रिसीवर, ये तो समझ गया ना। ओके, अब स्टार टीवी वाले ने किस बात के लिए पेमेंट किया है, डिजिटेक को बोला होगा कि तुम लोग के यहाँ पे जो एपिसोड का, अ, ये शूटिंग वूटिंग होगा वो हमारे नक्शे कदम से होगा, क्योंकि स्टार टीवी बोले कि चैनल तो हमारा है टीवी का, और हमारा टीवी चैनल में कैसे दिखना चाहिए, क्या होना चाहिए, ये हम नक्शे कदम बताएँगे। तो स्टार टीवी वाले नक्शे कदम बता रहे और उस नक्शे कदम से सीरियल की शूटिंग हो रही है किसी स्टूडियो में।
तो इधर क्लियर कट वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की फीलिंग आनी चाहिए। अरे वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में मैंने पढ़ा था, कितनी बार बोला था, जब कभी भी कोई काम करे as per my requirement specification it's a works contract. Okay, तो 194 सी में आएगा और कितना 19 लाख फिफ्टी थाउजेंड का कितना परसेंट आएगा? अरे 194 सी में टीडीएस का परसेंटेज नहीं याद है? अगर रिसीवर इंडिविजुअल एचयूएफ है तो 1%, इंडिविजुअल एचयूएफ नहीं तो 2%। इधर रिसीवर कौन था? डिजिटेक, और पार्टनरशिप फॉर्म लिखा था, पार्टनरशिप फॉर्म ना, तो 2% टीडीएस आएगा। तो 2% क्योंकि Digitech is a partnership firm. Answer में मेन क्या दिखाना है? सेक्शन का नॉलेज है ना, कि वो सेक्शन क्यों एप्लीकेबल हो रहा है, और टीडीएस का कैलकुलेशन करना है, और हो सके तो ये एक्स्ट्रा में लिख दो, ये टीडीएस कब काटना पड़ता है, at the time when parties account credited actual payment which is earlier. सब में ही ऐसा होता है, खाली टीडीएस की दुनिया में कुछ एक्सेप्शन थे पेमेंट बेसिस वाले, सैलरी का टीडीएस विनिंग्स हो गया, compulsory acquisition, cash withdrawal, life insurance claim, ये सब में जब एक्चुअल पेमेंट होती है तब टीडीएस कटता है, और 194 आईबी हुआ तो लास्ट महीने में टीडीएस कटता है। फिर आगे बढ़ो, X limited is a producer of natural gas. During the year it sold natural gas worth twenty lakh fifty thousand to Hawa company, a partnership firm. क्या क्या नाम लेते, गैस है इसलिए हवा बना दिया। <laughs> फिर it also incurred 2 lakhs as freight for transportation of gas. It raised the invoice and clearly bifurcated the value of gas and transportation charges. Transaction में क्या समझ है, कौन पेयर है, कौन रिसीवर है, और टाइप ऑफ ट्रांजैक्शन, कौन किसको पे कर रहा है और टाइप ऑफ ट्रांजैक्शन बताओ। एक्स लिमिटेड इज प्रोड्यूसर, उसने तो सोल्ड किया है, तो सोल्ड किया मतलब इससे तो पैसे मिलेंगे ना, बेचने वाले को तो पैसा मिलता है, रिसीवर हो गया ना। तो पेयर कौन है? हवा। तो ये देखो हवा पेयर है, किसको पे किया? एक्स लिमिटेड जो कि रिसीवर है। और ट्रांजैक्शन क्या है, हवा ने क्यों पेमेंट किया है? नहीं, सेल तो सेलर बोले, हवा क्या बोलेगा? परचेज किया, परचेज ऑफ गैस, गैस खरीदा है। ओके, कितने में खरीदा है? बीस लाख पचास हजार में दिया था ना, बीस लाख पचास हजार में गैस खरीदा है, बराबर ना। हवा ने गैस खरीदा है, हवा ने गैस खरीदा है। <laughs> और कितने में खरीदा गैस? बीस लाख पचास हजार। और उसके ट्रांसपोर्टेशन का चार्ज कितना लगा है? टू लैक्स। तो हवा बन के सोच, मैं हवा हूं। <laughs> मैंने गैस के लिए ट्वेंटी लाख फिफ्टी थाउजेंड दिया और फ्रेट ट्रांसपोर्टेशन का टू लैक्स दिया है। तो सी हवा ने क्या खरीदा है? गैस। गैस एक तरह का गुड्स है, और कभी भी हम लोग किसी से गुड्स खरीदते ना, गुड्स, तो उसमें टीडीएस है ही नहीं। अरे गुड्स खरीदने के ट्रांजैक्शन में टीडीएस का पता आता भी है तो मोर देन फिफ्टी लैक्स हुआ तो, मोर देन फिफ्टी लैक्स हुआ, वो भी बायर का गए साल का टर्नओवर टेन करोड़ से ज्यादा हुआ तो। ओके, तो ये परचेज ऑफ गुड्स ट्रांजैक्शन है, और परचेज ऑफ गुड्स का वैल्यू कितना है? पचास लाख से ज्यादा तो नहीं हुआ है, तो इधर आता तो भी वन नाइन्टी फोर क्यों आ सकता है? और इन लोग मालूम है क्या बोल रहे हैं? नहीं भाई इसमें वो ट्रांसपोर्टेशन वगैरह है। माना ट्रांसपोर्टेशन में वन नाइन्टी फोर सी आता है, माना ट्रांसपोर्टेशन में वन नाइन्टी फोर सी आता है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन में क्या होता है, कोई बंदा गुड्स ट्रांसपोर्ट कर रहा है मेरी रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन में, ट्रांसपोर्टेशन में था ना, मैंने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में बताया था, एबीसी जल कैरेज ऑफ गुड्स, ट्रांसपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट में टीडीएस होता है। हाँ एक्सेप्शन है कि ट्रांसपोर्टर के पास दस जितनी ट्रक है तो टीडीएस एप्लीकेबल नहीं है, है ना, उसका पैन लेना पड़ता है। बट यूजुअली ट्रांसपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट्स में टीडीएस आता है, लेकिन वो एक इंडिपेंडेंट ट्रांसपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट हो तो। आज मैं किसी से गुड्स खरीद रहा हूं और गुड्स के लिए मुझे वो एक्स्ट्रा ट्रांसपोर्ट चार्जेस मांग रहा है, तो वो तो गुड्स का पार्सल हो गया। The amount of transport becomes part and parcel of the purchase price of the goods. Yes, independently किसी को बोलूं ना भाई ये सामान ट्रांसपोर्ट कर देना किधर, तो वो ट्रांसपोर्ट का कॉन्ट्रैक्ट वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के दायरे में आता है। लेकिन किसी से गुड्स खरीदा है और गुड्स जिससे खरीदा सप्लायर मुझसे एक्स्ट्रा ट्रांसपोर्ट का पैसा ले रहा है, तो वो प्रिंसिपली वो गुड्स खरीदने का ट्रांजैक्शन है। इधर ट्रांसपोर्ट का वो महत्व खत्म हो जाता है। वो ट्रांसपोर्ट का वट कब रहता है? जब खास ट्रांसपोर्टेशन का काम करवाया। ये प्रिंसिपली ट्रांजैक्शन किसका है? गुड्स खरीदने का। वो तो ऑब्वियसली गुड्स जब खरीदे तो सप्लायर लोग क्या बोलते हैं, डिलीवरी चार्जेस लगेगा, ये तो यूजुअल है। अरे इसमें टीडीएस आने लगा तो, तो कभी भी गुड्स खरीदेंगे ना, डिलीवरी चार्जेस में टीडीएस आ जाएगा। अरे अपने जनरल में भी गुड्स खरीदे, जैसे मान लो मैंने कुछ बुक्स ऑर्डर की है, है ना, और बुक्स ऑर्डर की है तो बुक्स ऑर्डर जिससे की उससे डिलीवरी चार्जेस लगाए। अरे मैं तो बुक्स ही खरीदा, टीचर क्या खरीदता है बेचारा, बुक्स, तो बुक्स खरीदा उसमें डिलीवरी चार्जेस लगा है तो उसमें भी टीडीएस आ जाएगा, तो गलत है ना यार। Delivery charges is it's because of transport, but then you should not invoke 194C where usually for transport payments we deduct TDS, but that is independent transport contracts.
तो इधर क्या बोलना चाहिए भाई, प्रिंसिपल ये गुड्स परचेस का ट्रांजैक्शन है, अब उसमें डिलीवरी चार्जेस को बिल के अंदर अलग से दिखाया हो कि मिक्स कर दिया हो, वो भी मायने नहीं रखता। देखो इन लोग ने ये बात भी टेस्ट की है, देखो ना, it raise the invoice and clearly bifurcated goods की वैल्यू एंड ट्रांसपोर्ट की वैल्यू। वो तो मैं गुड्स खरीदता हूं तो सप्लायर मेरे को बिल में गुड्स का और डिलीवरी चार्जेस अलग-अलग लिखेगा तो उससे क्या फर्क पड़ेगा। मेरे लिए गुड्स खरीदने का ट्रांजैक्शन है, इधर डिलीवरी चार्जेस ट्रांसपोर्ट चार्जेस का मह-, महत्व नहीं रहता है। तो इधर आंसर क्या देना चाहिए, since it is a transaction of purchase of goods, okay, TDS under 194C will not be attracted even of, even if there is some transport element included in that. Yes, if it would have been an independent transport contract, then TDS is applicable, 194C वाला। और इंडिपेंडेंट ट्रांसपोर्ट कॉन्ट्रैक्ट में भी एक्सेप्शन था कि ट्रांसपोर्टर के 10 जितनी ट्रक होती है तो टीडीएस नहीं आता, मालूम है ना वो। हाँ, इधर ये बोल सकते हैं कि अगर ये 50 लाख के ऊपर हो गया तो गुड्स परचेस 50 लाख के ऊपर तो, तो टीडीएस आ जाता है, ओके। लेकिन ये जब एग्जाम में क्वेश्चन आया था ना, इन लोग ने वो 50 लाख का होता तो आता, ऐसा सब जिक्र नहीं किया था। तुमको चाहिए तो एग्जाम में लिख सकते हो, तुम लोग को चाहिए तो एग्जाम में लिख सकते हो कि we can consider this as at, at the most purchase of goods, but there also TDS is attracted only if the purchase value exceeds more than 50 lakhs and buyer's turnover in the preceding year is more than 10 crores. So this is a contract for sale of goods, it's not a works contract. TDS provision not applicable. Okay, फिर आगे बढ़ो फटाफट। ओके, देखो साथ में पढ़ते हैं। Sunivesh Investors is engaged in the business of share broking, depository, mobilization of deposits, marketing of public issue. Okay, फिर it is registered member of stock exchange. कौन? Sunivesh Investors, member of stock exchange. फिर क्या लिखा है? Every year it makes payment amounting to 10 lakhs to stock exchange by way of transaction charges in respect of fully automated online trading facility. This service is available to all the members of stock exchange in respect of every transaction that is entered into. मैंने क्या बोला, पेयर कौन है, रिसीवर कौन है, ट्रांजैक्शन क्या है, वो आइडेंटिफाई करो। तो कौन किसको पे कर रहा है। इधर every year it makes payment of 10 lakhs to stock exchange. तो ये देखो सुनिवेश, सुनिवेश, निवेश मतलब इन्वेस्टमेंट ही होता है, हाँ? ये कोई ब्रोकिंग कंपनी लिखा था, ब्रोकिंग वोकिंग वगैरह सब करते, ये कोई ब्रोकर जैसा है। चलो इससे पेमेंट किसको किया? स्टॉक एक्सचेंज। और पेमेंट का नेचर क्या है? ट्रांजैक्शन चार्जेस लिखा था, पढ़ो, दिखा था तुम लोग को, तुम लोग पढ़ो ना सेंटेंस पढ़ो ध्यान से क्या लिखा था वो, एवरी ईयर वाला सेंटेंस पढ़ो। Every year it makes a payment of 10 lakhs to stock exchange by way of transaction charges, है ना। और ये ट्रांजैक्शन चार्जेस का पेमेंट क्यों कर रहे हैं? In respect of fully automated online trading facility, है ना। Fully automated online trading facility का पेमेंट हो रहा है। तो सी, ऐसा पॉइंट मैंने केस लॉस के टाइम डिस्कस किया था। इसका एक केस लॉ था कोटक सिक्योरिटी। कोटक सिक्योरिटी सेम कहानी कोटक की लाइफ में हुई थी। कोटक लोगों ने स्टॉक एक्सचेंज को पेमेंट किया था, क्या नाम से? Transaction charges. अब इसमें क्या इश्यू उठा था मैं कि ट्रांजैक्शन चार्जेस हम क्यों पे कर रहे हैं? For what? For fully automated online trading facility. और ऑटोमेटेड ऑनलाइन ट्रेडिंग फैसिलिटी में टेक्निकल का फील आता है। मींस इधर एक सवाल उठा था कि हमने फुल्ली, ये वर्ड को फील करो ना, fully automated online trading facility means ये फैसिलिटी स्टॉक एक्सचेंज वाला दे रहा है और ब्रोकर उसके लिए पेमेंट कर रहा है। तो सवाल उठा तो भाई ये तो टेक्निकल सर्विस होना चाहिए, क्योंकि इधर टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व है। टेक्नोलॉजी कैसे इन्वॉल्व है? Fully automated online. अरे ब्रोकर लोग क्या होता ही है ना, ब्रोकर लोग क्या मालूम है ऐसा सॉफ्टवेयर होता है ना, टक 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 बटन दबाया, क्लाइंट के लिए खरीद बेच हो गया। तो वो इतना ठक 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 बटन दबाया, क्लाइंट के लिए खरीद बेच हो गया, वो क्या है? फुल्ली ऑटोमेटेड ऑनलाइन फैसिलिटी जो स्टॉक एक्सचेंज ने ब्रोकर को प्रोवाइड किया है। तो सवाल ये उठा था कि फिर ब्रोकर तो कोई टेक्नोलॉजी की तरफ पेमेंट कर रहा है, मीन्स ब्रोकर को एक मस्त टेक्नोलॉजी मिल गई ऑनलाइन ऑटोमेटेड वाली, जिससे वो फटफट काम कर सकता है। और टेक्नोलॉजी के लिए पेमेंट करते हैं तो टेक्निकल सर्विस होना चाहिए। अरे ऐसा केस हुआ था रियल लाइफ में, तो हाई कोर्ट ने तो जजमेंट क्या दिया था मालूम है? हाई कोर्ट बोला हाँ यार ये तो टेक्नोलॉजी की तरफा पेमेंट हो रहा है, ये तो टेक्निकल सर्विस है, और टेक्निकल सर्विस हो तो 194 जे आता है, ऐसा हाई कोर्ट ने बोला। लेकिन ये केस बाद में सुप्रीम कोर्ट में गया, सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट को बोला हाई कोर्ट तो खाली नाम की हाई कोर्ट है, तेरा दिमाग हाई नहीं है, किस बात का टेक्निकल सर्विस? माना कि टेक्नोलॉजी की तरफा पेमेंट हो रहा है, लेकिन टेक्निकल सर्विस कब होता है मालूम है? जब हम लोग किसी को अपनी रिक्वायरमेंट से कस्टमाइज करवा के लेते हैं।
सी 194 जे जिसमें टेक्निकल सर्विस का जिक्र किया ना, उधर भी एक अंडरलाइंग कंडीशन है, it can be a technical और professional service, someone is working as per my requirement. मैंने तुमको टीडीएस पढ़ा था, मैंने बोला था 194 सी और जे दोनों में कॉमन चीज क्या है, सामने वाला काम कर रहा है मेरी रिक्वायरमेंट से। लेकिन जे कब आता है, जब वो प्रोफेशनल टेक्निकल काम करे तो, और जनरल काम करेगा तो सी। बट जैसा सी में हम स्टैंड लेते हैं कि someone has to work as per my requirement, specification, मेरे कस्टमाइजेशन से काम करे, तो वैसा जो सी में रिक्वायरमेंट है वो चीज जे में भी है। लेकिन फर्क क्या है, जे में जो सामने वाला कोई काम कर रहा है वो प्रोफेशनल टेक्निकल जैसा काम कर रहा है, but he has to work as per my requirement. तो टेल मी, इधर क्या ब्रोकर ने अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से स्टॉक एक्सचेंज से टेक्नोलॉजी बनवा के लिए कि स्टॉक एक्सचेंज सबको ये दे रही है, सबको दे रही है, लिखा भी था इधर देखो, this service is available to all members, और एक जनरल फैसिलिटी बना ली है तो उस भीड़ में सब ब्रोकर लोग फायदा उठा रहे हैं, तो उस भीड़ में अगर हमने फायदा उठाया तो इससे अपने लिए कुछ कस्टमाइज नहीं हुआ था। हाँ, अगर मैं मेरी रिक्वायरमेंट से कस्टमाइज करवा के लूँ ना और उसमें कोई टेक्नोलॉजी का सुकून मिल रहा है मुझे, तो टेक्निकल सर्विस होता है। जैसे मैं अपनी कोचिंग क्लासेस के लिए किसी से कोई सॉफ्टवेयर बना के ले लूँ ताकि स्टूडेंट फीस दे रहा है नहीं दे रहा है सब मालूम पड़े, स्टूडेंट लेक्चर आ रहा है नहीं आ रहा है सब मालूम पड़े, मतलब मेरी रिक्वायरमेंट से ऐसा मैं सॉफ्टवेयर कस्टमाइज करवा के लूँ, देन वो टेक्नोलॉजी का सुकून मेरे लिए टेक्निकल सर्विस है क्योंकि मैंने कस्टमाइज करवा के लिया है। लेकिन ब्रोकर लोग को मस्त सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी मिला है, लेकिन वो तो स्टॉक एक्सचेंज सबको ही दे रही है, वो ब्रोकर ने अपने लिए कस्टमाइज करवा के नहीं लिया है। एक से तो उस कारण से क्या है, सुप्रीम कोर्ट क्या बोली, although there is some technology का benefit which brokers are enjoying, but this is not a technology जो हमने उनसे कस्टमाइज करवा के लिया है, वो बाय डिफॉल्ट हर ब्रोकर को मिल रहा है। तो on account of this it would not be a technical service, hence 194 J not applicable. And if someone says तो in what, nothing is applicable. जरूरी थोड़ी ना कि हर ट्रांजैक्शन में टीडीएस आएगा ही। हाँ, नॉन रेसिडेंट को पैसा देते हैं ना तो उसकी तो हर इनकम में टीडीएस काट लेते हैं हम लोग, लेकिन ये नॉन रेसिडेंट के साथ ट्रांजैक्शन हुआ कि रेसिडेंट, स्टॉक एक्सचेंज को पेमेंट किया है, तो रेसिडेंट दुनिया में जो ट्रांजैक्शन होते हैं ना उसमें सिलेक्टेड चीजों पे ही टीडीएस आता है, और अगर वो टीडीएस के किसी भी सेक्शन में फिट नहीं हुआ तो ना बोलना चाहिए। ये इधर किधर फिट होगा बताओ? टेक्नोलॉजी के लिए हमने पेमेंट किया, कहाँ फिट होगा?
देख लो टीडीएस का सेक्शन है 192 सैलरी का था, 193 इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी, ऐसे 194 बहुत सारे सेक्शन में किधर भी फिट नहीं हो रहा है। एट द मोस्ट 194 जे की झलक आ रही थी because of the technology involve, but वो भी हाई कोर्ट ने जो डिसीजन दिया था टेक्निकल सर्विस, उसको क्वॉश कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने बाय सेइंग भाई ये टेक्निकल सर्विस नहीं है क्योंकि ये अपने कस्टमाइजेशन के लिए स्पेशली, अ, रिक्वायरमेंट के हिसाब से नहीं हुआ है, तो इन शॉर्ट इस पर टीडीएस ही नहीं आएगा। ये सुप्रीम कोर्ट जजमेंट है, जजमेंट आया था ना इसलिए इन लोग ने क्वेश्चन बनाया था पास्ट पेपर में। एक सेकंड, किसी का डाउट है तो इन शॉर्ट इस पर टीडीएस नहीं है। हाँ?
सर मतलब अभी यहाँ पे क्या बोला है कि वो जो सॉफ्टवेयर नहीं रहेगा तो वो मतलब वर्क ही नहीं करेगा, तो बाय डिफॉल्ट सबको लेना ही पड़ेगा, ऐसा ही है ना? मतलब वो कि मतलब वो सॉफ्टवेयर नहीं रहेगा तो वर्क ही नहीं करेगा, तो बाय डिफॉल्ट लेना ही पड़ेगा, ऐसा ही है ना उसका मीनिंग?
हम्म, हम्म,
तो वैसे वो उस उसमें मेंशन किया है उस केस में वैसा कि सिर्फ इतना ही लिखा है कि रिक्वायरमेंट के बारे से, रिक्वायरमेंट एज पर है, मतलब जैसे 194 सी एंड जे में एज पर रिक्वायरमेंट वो होना चाहिए, कस्टमाइज नहीं करना।
हम्म, बराबर
तो ये बाय डिफॉल्ट है, तो वैसे वहाँ पे मतलब केस में मेंशन किया है कि बाय डिफॉल्ट है करके, मतलब वो तो सब, हाँ
फैसिलिटी
समझा।
रीजन पूछ रहे थे, हाँ, रीजन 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 क्यों लगा?
सबको वो फैसिलिटी दी गई है ऐसा मेंशन किया है, इसलिए इसको इन जनरल ट्रीट किया गया है।
नहीं नहीं, ये तो इधर लिखा है ना, सी इधर तो बच्चों के लिए लिखा है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने तो फाइंड आउट किया। सुप्रीम कोर्ट तो केस में घुसी तो क्या बोला, सी ये डाउट किसी का क्या आ रहा है कि ये टेक्नोलॉजी वाला फैसिलिटी सबको मिल रहा है, कैसे मालूम पड़ता है? तो सी पहले तो स्टूडेंट के लिए तो सब में क्या लिखा है, this service is available to all members of stock exchange in respect every transaction they enter into. मतलब ये हर स्टॉक ब्रोकर को स्टॉक एक्सचेंज फैसिलिटी देती है, मतलब ये हमारे सुनिवेश जैसे बंदे के लिए कस्टमाइज करके नहीं हुआ है, ये तो सब में बोला है। लेकिन रियल लाइफ में जब कोटक सिक्योरिटी का केस हुआ था ना, तब सुप्रीम कोर्ट ने खोद खोद के फाइंड आउट किया कि ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी का पेमेंट किया जा रहा है, तब उनको मालूम पड़ा अरे ये तो वो है, स्टॉक एक्सचेंज एक सॉफ्टवेयर बनाती है, उसको बोल्ट जैसा बोलते हैं, बोल्ट, बोल्ट वर्ड सुना है कभी ऑनलाइन ट्रेडिंग के लिए, है ना? तो ऑनलाइन ट्रेडिंग के लिए स्टॉक एक्सचेंज सबको ही देता है। अरे आज ब्रोकर लोग ट्रांजेक्शन ही कैसे करते हैं? आज मैं शेयर ब्रोकर हूँ, क्लाइंट के लिए खरीद बेच कैसे करता हूँ? एक सॉफ्टवेयर के, ये वही सॉफ्टवेयर है। तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट बोले ये उस सॉफ्टवेयर के लिए ट्रांजेक्शन चार्जेस है। अरे ये तो स्टॉक एक्सचेंज ने सॉफ्टवेयर ऐसा बनाया है कि हर ब्रोकर बाय डिफॉल्ट यूज करता है, तो ये थोड़ी हमने कस्टमाइज करके करवाया। हाँ ब्रोकर अगर बोले स्टॉक एक्सचेंज का सॉफ्टवेयर तो ठीक है, मुझे एक ऐसा अलग से सॉफ्टवेयर बनाना है जो इसमें मुझे कुछ मेरी कुछ स्पेशल रिक्वायरमेंट है, तब अलग बात होती है ना। तो ये तो एक जनरल सॉफ्टवेयर है। सी इधर आर्ग्यूमेंट क्यों उठा, टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व है।
क्योंकि ये देखो ये पूरा स्टॉक एक्सचेंज का सॉफ्टवेयर है ना, टेक्नोलॉजी से चलता है, सॉफ्टवेयर के थ्रू, ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर हो गया ना। तो जब भी टेक्नोलॉजी आता है ना तो वो बोलते हैं ना, एक अनजान आदमी, नादान आदमी क्या बोलता है, ये टेक्निकल टेक्निकल। लेकिन होशियार आदमी क्या बोलता है, खाली टेक्नोलॉजी होने से टेक्निकल सर्विस नहीं होता है, वो टेक्नोलॉजी तू तेरे लिए कस्टमाइज करवा के ले तो होता है। ओके,
मतलब ये फीस टर्म में जाएगा, कमीशन नहीं आएगा, ये कमीशन कॉमन
नहीं नहीं, ये सी एक्चुअली स्टॉक एक्सचेंज वाले चार्ज कैसे करते हैं, ट्रांजैक्शन चार्जेस के नाम से। लेकिन नाम मत देखो, नेचर देखो, किस चीज के लिए चार्ज कर रहे हैं, in respect of fully automated online. See तुम लोग ये ट्रांजैक्शन चार्जेस वर्ड को देखोगे तो बोले इस पे तो कोई टीडीएस ही नहीं है। ट्रांजैक्शन चार्जेस तो ऐसा नॉमेनक्लेचर यूज किया है स्टॉक एक्सचेंज वालों ने, वो मतलब स्टॉक एक्सचेंज नाम रख दिया, ट्रांजैक्शन चार्जेस दे दो, तो वो नाम मत देखो, लेकिन किस चीज के लिए। Don't see the name of the payment, see the nature of the payment. Nature is what, ये चार्जेस किस बात का है, तो वो फुल्ली ऑटोमेटेड ऑनलाइन। तो सी पहले हाई कोर्ट में केस है, हाई कोर्ट में ही हुआ। हाई कोर्ट क्या बोली, ट्रांजैक्शन चार्जेस वार्जेस नहीं बोलने का, ये काई के लिए पेमेंट हुआ है। तो बाद में बोला वो फुल्ली ऑटोमेटेड ऑनलाइन, तो हाई कोर्ट ने बुद्धि ले टेक्नोलॉजी है, लेकिन उसने कम बुद्धि लगाई, उसने टेक्नोलॉजी देख के बोल दिया टेक्निकल सर्विस टीडीएस आएगा। फिर सुप्रीम कोर्ट ने बोला वही टेक्नोलॉजी है लेकिन कस्टमाइज नहीं हुआ अपने हिसाब से। तो सी एकदम स्टार्टिंग में तो ट्रांजैक्शन चार्जेस वर्ड देख के लोग क्या बोले, ए इसमें थोड़ी टीडीएस आता है, तभी केस हुआ। तब हाई कोर्ट ने बोला नहीं ट्रांजैक्शन चार्जेस तो टेक्नोलॉजी के लिए, तो टेक्नोलॉजी बोल के टेक्निकल सर्विस कर दिया। फिर वो केस भी आगे सुप्रीम कोर्ट में गया, वो टेक्निकल सर्विस भी कैंसिल कर दिया क्योंकि वो कस्टमाइज नहीं अपने हिसाब से। तो कंक्लूजन के इसमें टीडीएस आएगा कि नहीं आएगा? नहीं आएगा। और अपने को रेफरेंस दे देना चाहिए, this was decided by Supreme Court in the case of Kotak Securities. See मैंने अपने आंसर में रेफरेंस देना रह गया है, तुम लोग दे देना। ये देखो under section 196, sorry 194 J, TDS is for technical services. और टेक्निकल सर्विसेज का मीनिंग क्या है? They are specialized services as per the requirement and specification of customer to cater the special needs. जैसे कोचिंग क्लास वाले की नीड्स हो सकती है तो सॉफ्टवेयर बना के लेंगे तो होता है। फिर इधर क्या लिखा है, इस केस में तो it is a facility which is a common facility available to all member, तो it can not become a specialised service, hence TDS is not attracted under section 194 J. This was decided by Supreme Court in the case of Kotak Securities. अगला वाला देखो, ये Indian company pays gross salary including allowances perquisites amounting to seven lakh thirty thousand to its general manager. ये सैलरी का ट्रांजैक्शन है। Besides the company provides non monetary perquisites to him whose value is estimated one lakh twenty thousand. General manager is opting out of the 115 BAC provisions. अरे मतलब पूछा क्या समय, ये, ये इधर मत देखो रे, वो तो मैंने स्टार्टिंग में बता दिया, स्टार्टिंग में बोल दिया था हर पॉइंट में क्या डिसाइड करना है, टीडीएस आएगा नहीं आएगा, कितना आएगा, तो आएगा नहीं आएगा कितना आएगा, तो पहले क्या देखो ट्रांजैक्शन कौन क्या है, पेयर रिसीवर क्या है। ये तो सिंपल ट्रांजैक्शन है सैलरी का, तो सैलरी में तो टीडीएस आता ही है 192 में। Provider salary exceeds the slab rates, और इधर सैलरी कितना है seven lakh thirty thousand plus non monetary perquisites भी है इसमें अलग से। सी ये तो मॉनेटरी परक्यूजिट्स अलाउंसेस मिला के सात लाख तीस था, फिर अलग से नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट्स को जोड़ोगे तो और भी उसकी सैलरी बढ़ जाएगी। तो उसकी सैलरी कितनी आ रही है, सात तीस प्लस एक बीस, आठ पचास। स्टैंडर्ड डिडक्शन भी कट करना चाहिए फिफ्टी थाउजेंड। तो आठ लाख की जिसकी सैलरी है तो उस पर टीडीएस आएगा कि नहीं आएगा? बेसिक एग्जेम्पशन क्रॉस होना चाहिए। और जिसने वन वन फाइव बीएससी से ऑप्ट आउट किया है उसके लिए बेसिक एग्जेम्पशन पुराने स्लैब रेट से दो लाख पचास, और दो लाख पचास से तो ये आठ लाख ज़्यादा ही है, तो टीडीएस आएगा। अब कितना आएगा, स्लैब रेट से ही आता है। अरे मैंने टीडीएस के चैप्टर में बताया था ना, सैलरी का TDS is as per the slab rates only if it exceeds the basic exemption, तो जो भी आएगा। लेकिन सुनो, ऐसे क्वेश्चन में ना अपने को एक्स्ट्रा नॉलेज देके बताना पड़ता है कि अगर ये नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट्स का जो टैक्स बनता है वो कंपनी उसके बिहाफ पे पे करेगी तो टीडीएस कितना होगा। सी नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट्स कौन एंजॉय कर रहा है, एम्प्लॉय। तो मजा एम्प्लॉय ले रहा है तो सजा तो एम्प्लॉय पे आएगा। मतलब ये जो एक लाख बीस का जो नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट है ना, इस पे टैक्स एम्प्लॉय को ही भरना है। अरे परक्यूजिट के मजे ही वो ले रहा है तो जो मजा लेगा सजा उसी पे, तो टैक्स तो एम्प्लॉय का ही है। लेकिन बड़ी बड़ी कंपनियों में आजकल रिवाज है, बहुत सी कंपनीज लोग क्या करते हैं, एम्प्लॉय को जो नॉन मॉनेटरी पर्क्स दिया, मतलब गाड़ी, बंगला, फ्लैट वगैरह, उसके लिए कंपनी वाले क्या बोलते हैं, तू ये परक्यूजिट्स के मजे लूट, लेकिन इसका टैक्स हम बेयर करेंगे। और ये कस्टम है मार्केट में। तो अगर ऐसा हुआ तो टीडीएस क्या आएगा?
ये सब में बोला नहीं, लेकिन अपने को लिखना चाहिए। कल को सब में ऐसा पूछ भी दिया, क्या पूछेंगे कि नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट जो था इसका टैक्स कंपनी मतलब एम्प्लॉयर बेयर करने को तैयार है। एक्चुअली तो एक से, ये दो, एक्चुअली तो किसकी टैक्स लायबिलिटी में आता है? एम्प्लॉय। एम्प्लॉय ने इतनी सैलरी कमाई, नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट एम्प्लॉय ने लिया है, तो एम्प्लॉय के कंप्यूटेशन में डाल के एम्प्लॉय को इसका टैक्स भुगतना है। Okay, but what if company वाले बोलते हैं क्या कि इसका ये खास करके नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट्स का टैक्स हम बेयर कर लेंगे।
So does that mean the value of non-monetary will increase?
सोचो, ये नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट्स का टैक्स, सिर्फ परक्यूजिट्स तो कंपनी दे रही है उसको, लेकिन उसके ऊपर जो टैक्स है वो एम्प्लॉयर भर रहा है। लेकिन सी इसके ऊपर टैक्स कितना है कैसे मालूम पड़ता है? सी कंपनी ने क्या बोला है, तेरे नॉन मॉनेटरी पर्क का टैक्स हम भरेंगे, लेकिन टैक्स कोई इंडिविजुअल चीज का नहीं होता है, टैक्स हमेशा ओवरऑल इनकम का होता है। लेकिन इधर कंपनी ने क्या बोला है, तू चिंता मत कर, तेरे नॉन मॉनेटरी पर्क का टैक्स हम भरेंगे। लेकिन नॉन मॉनेटरी पर्क का कोई अकेला टैक्स थोड़ी होता है। अरे सैलरीड एम्प्लॉय को हजारों चीजें मिलती है, टैक्स तो इकट्ठा आता है ना ओवरऑल, चीज वाइज थोड़ी टैक्स होता है, इसका टैक्स उसका टैक्स इसका टैक्स। लेकिन अपने को इधर तो चीज वाइज चाहिए, क्यों कंपनी ने हर चीज का बेयर करने का वादा नहीं किया है। किस चीज का? नॉन मॉनेटरी। अब इस चीज पे टैक्स कितना होता है, तो कभी भी कोई पर्टिकुलर चीज का टैक्स निकालना है ना तो एवरेज रेट यूज करना पड़ता है। अपने डबल टैक्सेशन में भी तो करते हैं ना, डबल टैक्सेशन में भी सी मेरी इनकम में सब घुस गया है, लेकिन डबली वाली चीज का कितना तो एवरेज रेट किया था। See tax is on overall income, correct, but whenever you want to know overall income में कोई पर्टिकुलर चीज का कितना है तो आइटमाइज टैक्स चाहिए तो एवरेज रेट यूज करो। और इधर मुझे आइटमाइज क्यों चाहिए, क्योंकि कंपनी ने उसका सारा टैक्स भरने का जिम्मेदारी नहीं लिया है। अरे ऐसा होता तो टीडीएस ही नहीं काटते वो लोग कि जा मजा कर, लेकिन कंपनी ने ऐसा, कंपनी ने क्या बोला, तेरा वो चीज का हम भरेंगे। किस चीज का? नॉन मॉनेटरी का। अब इस चीज का निकालने के लिए एवरेज रेट का इस्तेमाल होता है, तो एवरेज रेट निकालो। अरे एवरेज रेट मतलब जो भी अपना टैक्स आया अपन जो भी अपनी इनकम है उसको डिवाइड करके परसेंटेज में कन्वर्ट करो।
और इसमें अपने वन लाख ट्वेंटी को शामिल करना है, शामिल करके, क्योंकि एक्चुअल टैक्स तो 120 इंक्लूड करके आएगा ना, तो कितना रेट आया?
Nine
9.425। तो सी पहले अपने को आंसर क्या लिखना है, ये देखो, ये पढ़ो ना इतना जो दिखा है, company is liable to deduct. हाँ, ये नॉर्मल केस में तो इतना टीडीएस कट करना चाहिए, लेकिन कंपनी बोलेगी नहीं उसमें वो चीज का हम बेयर कर लेंगे, तो हम बेयर करेंगे तो टीडीएस कितना नहीं काटेंगे। तो वो कितना कंपनी बेयर कर रही है, वन लाख ट्वेंटी का कितना परसेंट आया,
Nine point four
9.425% जो भी है, तो वो परसेंटेज निकाल के कितना आया?
eleven three one zero.
हाँ, तो इतना अगर कंपनी बेयर कर लेगी तो उतना टीडीएस कम काटेंगे हम। हम तो 75,400 टीडीएस काटने का मूड बना चुके थे, लेकिन अगर हम आपको ऐसा बोले कि चिंता मत कर, तेरी ये चीज का हम बेयर कर लेंगे, तो हम बेयर करेंगे तो टीडीएस की तरह नहीं काटेंगे ना, फिर तो टीडीएस कम हो जाएगा। तो इतना जो टीडीएस काटना था 75,400, उसमें से 11,310 से टीडीएस थोड़ा कम काटेंगे, and accordingly TDS amount will change. अरे ये तुम लोग बोले ऐसा कहाँ बोला है सब में, लेकिन सी इन लोग ने आईसीएआई में ऐसा क्वेश्चन आया था ना, तो इन लोग ने एक्स्ट्रा ये भी लिख दिया। सी इधर कोई भी एंगल से पूरे सब में कहीं लिखा है कि वो चीज का टैक्स कंपनी भरने को तैयार हुई है, लिखा नहीं है, लेकिन इन लोग ने सॉल्यूशन में दे दिया था। ठीक है ना, अगर एग्जाम में कभी-कभी तो अलग से दे भी सकते हैं व्हाट कि वो नॉन मॉनेटरी परक्विजिट वाली चीज का टैक्स कंपनी बेयर करने को तैयार है, तो क्या करना चाहिए। तो सी एक रूल बना लो, पहले तो अपने को पूरा कंप्यूटेशन एज यूजुअल करना है, पूरा एज यूजुअल कंप्यूटेशन करना है, ओके। फिर जो भी टैक्स आया उससे अपने को एवरेज रेट निकालना है। और एवरेज रेट क्यों निकाल रहे, क्योंकि अपने को एक आइटम, एक पर्टिकुलर आइटम का अलग से टैक्स चाहिए, तो एवरेज रेट से ही आता है। और उस आइटम को जो टैक्स आया उतना अगर कंपनी बेयर कर रही है तो टीडीएस के फॉर्म में नहीं कटेगा, तो अपना जो यूजुअल, यूजुअल टीडीएस है it will get reduced, okay.
पर सर ऐसा क्यों करेगी कंपनी? मैं वो कंपनी के
सी अभी डाउट क्या रहा है, कंपनी वो चीज का टैक्स क्यों बेयर कर रही है, ये कंपनी के एम्प्लॉय को खुशी र-, खुश रखने के साधन है। सी आज बड़े मेरे को बताओ, कंपनी लोग अपने स्टाफ को गाड़ी बंगला वो सब दे रहे क्यों? क्योंकि वो स्टाफ प्रेशियस है ना। आलतू फालतू एम्प्लॉय को तो नहीं देते, लेकिन कोई खास एम्प्लॉय है तो उसको कंपनी की तरफ से गाड़ी मिलता है, फ्लैट मिलता है, वो मिलता है। तो ये सुख में एक और सुख कि क्योंकि सी एम्प्लॉय लोग को क्या खटकता है, गाड़ी बंगला मिला मजा है, लेकिन पैसा तो नहीं मिला ना।
इसलिए नॉन मॉनेटरी परक्यूजिट्स का टैक्स एम्प्लॉय लोग को चुभता है, तो वो चुभन भी कंपनी दूर कर देती बहुत बार। चल एक काम करते, तू गाड़ी बंगला का मजा ले, लेकिन उस पर जो सजा आता है ना वो तू मत बेर कर, वो हम सहन कर लेंगे, बस एम्प्लॉय को खुश रखने के लिए। और ये बातें क्योंकि ये कस्टम है, बड़ी बड़ी कंपनियों भी तुम लोग ने जॉब चालू नहीं किया है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों में कस्टम है, जब कंपनी अपने स्टाफ को गाड़ी बंगला देती है तो खुशी के मारे एक और चीज बोलती है, तू गाड़ी बंगले के मजे ले और हमारा इनकम टैक्स वाला तो इस पे भी टैक्स मारता है, लेकिन तू चिंता मत कर, वो हम बेयर कर लेंगे। तो हम अगर बेयर करेंगे तो टीडीएस फिर कम काटेंगे। ऑब्वियसली अगर मैं भी तुमको बोल दूं मैं बेयर करूंगा तो फिर एम्प्लॉय क्या एक्सपेक्ट, फिर टीडीएस कम काटो तो टीडीएस कम हो जाएगा ना, सेवेंटी फाइव फोर हंड्रेड से अपना जो टीडीएस था it will become sixty four thousand ninety. See इस सम में तो एक्स्ट्रा में ही लिखा है, एक्चुअली इस सम का तो तुम इतना भी लिख दो ना तो भी चलता जाता, लेकिन बी प्रिपेयर्ड, इन लोग सब में ऐसा पॉइंट डाल सकते हैं, company has agreed to pay tax on the non monetary perks of the employee, then what will be the amount of TDS?
डायरेक्ट सैलरी मत मार्क्स ना, सेक्शन कहीं मेंशन नहीं करना।
हम्म? हाँ, सेक्शन इधर लिखना चाहिए, मैंने लिखा नहीं है, लिख देना चाहिए। एज पर सेक्शन 192 टीडीएस आता है, मैंने लिखा नहीं है लेकिन लिख दो कि इसका 192 में सेक्शन लिख ही दिया करो टीडीएस का जो भी एप्लीकेबल है। फिर ये वाला ट्राई करना, notified infrastructure debt fund eligible for exemption under section 1047 of Income Tax Act 1961 pays interest of 5 lakhs to company incorporated in USA. The US company incurs expenditure of 12,000 for earning such interest. Fund also pays interest of 3 lakhs to Mr. X, who is a resident of notified jurisdictional area. एक सेकंड, fund also pays, also pays मतलब दो दो पेमेंट है, दो pays, also pays, pays, also pays, feel करो इसको, pays, also pays. ये pays क्या था पढ़ इंटरेस्ट, ये also pays क्या है इंटरेस्ट। लेकिन पहला वाला पे किसको किया था? अरे पहला वाला पे किसको किया था? कोई यूएस कंपनी को पे किया था। दूसरा वाला पे किसको किया था? मिस्टर एक्स को किया था। अरे मतलब दो ट्रांजैक्शन है। मैं बोलता हूँ ना पहले टीडीएस के सब में ट्रांजैक्शन समझो, ट्रांजैक्शन क्या है, पेयर कौन है, रिसीवर कौन है। तो सी इधर मैं ड्राइंग करके बताऊंगा ना कौन किसको पे किया बताओ। एक समय एक काम करता हूँ, इसको सर्कल कर देता हूँ, पेस इंटरेस्ट। फिर वापस देखो क्या लिखा, ऑल्सो पेज इंटरेस्ट। ये किसको दिया है? पहला वाला to company incorporated in USA और ये किसको दिया? To mister X. ओके, तो सी ड्राइंग के हिसाब से बताओ तो आईडीएफ ने पहले यूएस की कंपनी को पे किया है, क्या पे किया है? इंटरेस्ट। फिर आईडीएफ ने मिस्टर एक्स को पे किया है और मिस्टर एक्स भी नॉन रेसिडेंट लिखा है, नॉन रेसिडेंट वो भी कहाँ का है? नोटिफाइड जुरिस्डिक्शन एरिया का। अरे नोटिफाइड जुरिस्डिक्शन एरिया मतलब ब्लैक लिस्टेड कंट्रीज होती है। मैंने बता there are some black listed country जिसके साथ इंडियन गवर्नमेंट ने रिश्ता तोड़ने का सोचा है। क्यों? क्योंकि वो हम लोग के साथ इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करते। और नॉन रेसिडेंट कैसे? अरे नोटिफाइड जुरिस्डिक्शन एरिया मतलब कोई फॉरेन कंट्री है और फॉरेन कंट्री में रहने वाला तो इंडिया के लिए तो एनआर हो गया ना। तो सी ये फॉरेन कंपनी है और ये नॉन रेसिडेंट है। तो you know F C N R I D F याद कर, one one five B A में था, one one five A sorry one one five A में क्या पढ़ाया था कि अगर आईडीएफ वाले, नहीं याद आ रहा तुम लोग को, आईडीएफ वाले, ये देख आईडीएफ है ना, ये फॉरेन कंपनी नॉन रेसिडेंट्स को पेमेंट करते, वो भी इंटरेस्ट ही था। यही चेंज सीन सेम चीज में संबंध है। क्वेश्चन में इंटरेस्ट है, आईडीएफ भी है और एक फॉरेन कंपनी भी लिया है, नॉन रेसिडेंट भी दिया है। यूएस की कंपनी फॉरेन की कंपनी और नॉन रेसिडेंट के नाम पे मिस्टर एक्स दिया था। अरे तो इधर रूल क्या था, जब आईडीएफ इंडिया से इनको पेमेंट करेगा तो 194 एलबी में टीडीएस कितना काटता है? 5%। इसमें रेट ही 5% है ना, और नॉन रेसिडेंट की दुनिया में तो जिस रेट से टैक्स मारते वही रेट से टीडीएस काटते, तो 5% टीडीएस काट। हाथ में ये भी तो रूल है कि कभी भी नोटिफाइड जुरिस्डिक्शनल एरिया वालों को पेमेंट करते हैं ना तो मिनिमम 30% टीडीएस काटना पड़ता है, मिनिमम 30%। ओके, तो 30% तो टीडीएस काटना ही पड़ेगा, बट ऐसे तो 5% है। ओके, तो अपने 30% तो काटना ही पड़ेगा। एक्चुअली 30 और जो रेट है विच इज हायर, इधर टीडीएस की रेट 5% बन रही है, लेकिन कम से कम 30 काटना है तो 30 तो काटना ही है। अगर कोई रेगुलर इनकम होती है ना तो उसमें कभी-कभी 40% टीडीएस भी आ सकता है, फॉरेन कंपनी के लिए खास करके रेगुलर इनकम का तो 40 काटो, बट रेगुलर इनकम का। ये तो कौन सी इनकम है? आईडीएफ वाली, जिसपे तो टैक्स ही 5% है, तो टीडीएस 5%, बट 5% नहीं, मिनिमम 30% आएगा। बट वो अगर नोटिफाइड जुरिस्डिक्शन एरिया में पेमेंट हुआ है तो। लेकिन सी इधर जो यूएस की कंपनी को पेमेंट किया है वो तो यूएस है, US is not a black listed country, US से अपना अच्छा संबंध है, तो वहां के लोगों को पेमेंट किया तो नॉर्मल 5 टका टीडीएस कटेगा।
लेकिन ये मिस्टर एक्स पता नहीं कौन से देश में है, जो भी है नोटिफाइड है, मतलब वो ब्लैक लिस्टेड कंट्री है, और ब्लैक लिस्टेड कंट्री के बंदों को पेमेंट किया तो कम से कम थर्टी परसेंट टीडीएस कटेगा। बाद में भले ही ना आईडीएफ के केस में rate is five percent, but minimum thirty मतलब मिनिमम थर्टी होना ही चाहिए। तो इन शॉर्ट दो ट्रांजेक्शन था इधर, जो फॉरेन कंपनी के साथ ट्रांजेक्शन हुआ है ना, एक सेकंड इधर जो फॉरेन कंपनी के साथ ट्रांजेक्शन है उसमें तो फाइव परसेंट आ जाएगा, लेकिन बाद में क्या लिखना चाहिए कि नोटिफाइड जुरिस्डिक्शन एरिया में ओके पेमेंट, एक सेकंड मैंने अमाउंट भी निकाला, देखो पांच लाख समझा कैसे किया है, फाइव पॉइंट टू क्यों किया? कभी भी है ना नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी का टीडीएस होता है ना, उसमें सरचार्ज सेस भी मिलाना चाहिए। सी रेसिडेंट्स को पे करते हैं ना प्लेन रेट से टीडीएस काटो, लेकिन फॉरेन कंपनीज नॉन रेसिडेंट को पेमेंट करते तो प्लेन रेट में सरचार्ज सेस भी मिलाओ। तो इधर पांच लाख का पेमेंट है तो पहले सरचार्ज का भी सोचना चाहिए, प्लेन रेट तो फाइव परसेंट है लेकिन सरचार्ज भी सोच। और सरचार्ज क्यों नहीं आएगा? क्योंकि पेमेंट एक करोड़ से कम है। अरे एक करोड़ क्यों बोला? फॉरेन कंपनीज को एक करोड़ के ऊपर सरचार्ज आता है ना, और हमने तो उसको पांच लाख का ही पेमेंट किया है, ये यूएस कंपनी वाला है, और पांच लाख का पेमेंट किया मतलब एक करोड़ से ज्यादा तो नहीं किया ना, तो सरचार्ज का सवाल नहीं उठेगा। लेकिन हेल्थ एंड एजुकेशन सेस तो फोर परसेंट आएगा ही ना, तो फोर परसेंट मिला के फाइव पॉइंट टू परसेंट हो गया है। ओके, और नोटिफाइड जुरिस्डिक्शन एरिया वालों के तो मिनिमम थर्टी है, लेकिन वो भी तो कोई एनआर है ना, और एनआर में हमेशा याद रखना टीडीएस की रेट में सरचार्ज और सेस को घुसेड़ना ही घुसेड़ना। लेकिन इधर भी सरचार्ज तो नहीं आएगा क्योंकि मिस्टर एक्स इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल का सरचार्ज पचास लाख के ऊपर आता है, और ये तो तीन लाख का ही पेमेंट किया तो सरचार्ज नहीं आएगा, लेकिन हेल्थ एंड एजुकेशन सेस आएगा। तो अपना जो रेट थर्टी परसेंट बना था उसमें हेल्थ एंड एजुकेशन सेस मिलाना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा रेट इफेक्टिवली thirty one point two percent हो जाएगा, जो कि थर्टी था लेकिन plus four percent health and education cess. Okay, तो ये क्वेश्चन किसके लिए था मेन, ये समझने के लिए कि नोटिफाइड जुरिस्डिक्शन एरिया में पेमेंट हुआ तो मिनिमम थर्टी परसेंट टीडीएस। अगला वाला ट्राई करो, try next one. ABC Limited took a sublease of a building from Jeet, an individual, with effect from 1st September 23 on a rent of 25,000 per month.
It also took on hire machinery from Jeet with effect from 1 October 23 on hire charges of 15,000 per month. Okay, दो दो चीज रेंट पे लिए, पहले बिल्डिंग रेंट पे लिए, फिर मशीनरी रेंट पे लिए। रेंट का अमाउंट मैंने हाईलाइट किया है, बिल्डिंग का रेंट पच्चीस हजार पर मंथ, मशीन का रेंट पंद्रह हजार पर मंथ। फिर क्या लिखा है, A B limited entered into two separate agreements with Jeet for building and for machinery. मतलब बिल्डिंग का अलग एग्रीमेंट बनाया, सेपरेट एग्रीमेंट, और मशीनरी के रेंट का सेपरेट एग्रीमेंट बनाया था। टीडीएस का सम है ना, तो मैंने क्या बोला, टीडीएस के सम में पहले ट्रांजैक्शन को आइडेंटिफाई कर लो बराबर से। तो ये ट्रांजैक्शन में क्या है बताओ, एबीसी लिमिटेड ने रेंट पे किया है किसको, जीत को। देख लो, तुमको पढ़ के लग रहा है सही बोल रहा हूं ना मैं, जीत को पे किया है, किसने किसको, एबीसी लिमिटेड ने जीत को दिया है, और ये रेंट है, और दो रेंट है, एक बिल्डिंग का है और एक मशीनरी का है। अब रेंट को लेके टीडीएस का क्वेश्चन उठता है ना, हमेशा डबल चेकिंग करना चाहिए। मैंने, मेरे को बताओ डबल चेकिंग का सिस्टम किसमें किसमें है, देखो रेंट में हमेशा डबल चेक करो। डबल चेक मतलब ये देखो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, आई भी ट्राई मारो, आई बी भी ट्राई मारो, दोनों चेक करना चाहिए। और डबल चेकिंग किधर किधर होता है बताओ, works contract, professional service, other commission में भी डबल चेक करना चाहिए। या ये भी हो सकता है, एम भी हो सकता है ना। एनीवेज अभी तो रेंट का है ना। और मालूम कैसे पड़ता है कि आई में डालू कि आई बी में डालू? सिंपल है, अगर पेयर बिग है, पेयर, हाँ payer, be careful, payer big individual partnership firm company है तो आई, और payer small individual H F तो आई बी। पेयर को देखना है, तो पेयर कौन है इधर, एबीसी लिमिटेड रेंट दे रही है किसको, जीत को, जो कि इंडिविजुअल है। तो बताओ रेंट का पेयर कौन है? Yes, payer is ABC limited. तो that means वो स्मॉल इंडिविजुअल एचयूएफ है कि कंपनी है? कंपनी। अरे एलटीडी लिखा है मतलब कंपनी, और कंपनी मतलब बड़े ही होते, वो तो छोटे इंडिविजुअल एचयूएफ होते तो बोलते स्मॉल। और लोग क्या करते, जीत को देखना है, जीत जीत, अरे जीत को क्यों देख रहा है, पेयर को देख।
जीत तो रिसीवर है। और अपने ये डिसीजन के लिए पेयर को चेक करते हैं, तो अपने क्वेश्चन में पेयर दे कंपनी है, है ना, तो 194 आई का झंडा गाड़ेंगे और उसमें थ्रेशोल्ड क्या है, 2,40,000 पर एनम होना चाहिए। और रेट क्या जल्दी बोल, लैंड बिल्डिंग फर्नीचर का 10%, प्लांट मशीनरी इक्विपमेंट का 2%, और इधर लैंड बिल्डिंग फर्नीचर में से बिल्डिंग है, प्लांट मशीन इक्विपमेंट से मशीन है। अरे अपने सब में बिल्डिंग भी है मशीन भी है, बिल्डिंग का 10%, मशीन का 2%, लेकिन कब आएगा, 2,40,000 के ऊपर गया तो। लेकिन मेरे को बताओ ये 2,40,000 के लिए सारे रेंट को इकट्ठा करके करना है कि ये 10% किसके लिए था, लैंड बिल्डिंग फर्नीचर का अलग टोटलिंग करो, प्लांट मशीन इक्विपमेंट का अलग करो। अरे हमने बहुत सारे रेंट दिए होते हैं ना, तो अपने को रेंट कैसे चेक करना चाहिए, सब चीजों का इकट्ठा करके कि आइटम वाइज रेंट देखना है। अरे मुझे देखना है 2,40,000 हो रहा है कि नहीं। अरे तो मेरे पास दो ऑप्शन क्या है, बिल्डिंग का अकेला रखूं, मशीन का अलग अलग रखूं कि कंबाइंड करूं। एक बार दोनों ट्राई मारते, चलो बिल्डिंग का अलग से रेंट कितना आ रहा है, और बाय द वे एक से ना पर एनम देखना है, per annum per annum per annum, तो पूरे साल का कितना है, पूरे साल का कर, ये फर्स्ट सितंबर से चालू हुआ था, तो साल का कितना हो गया भाई, गिनना, सितंबर गिन लो, 7 महीने होते हैं, सितंबर से मार्च 7 महीना ना,
One lakh seventy five
हाँ तो जो भी है 7 महीने का बोलो ना, तो बिल्डिंग का रेंट कितना आ रहा है,
one lakh seventy
1,70,000 पूरे साल का आ गया है ना, इंटू 7 मंथ्स करके किया क्योंकि 7 महीने के लिए भाड़े पे लिया है। फिर मशीनरी का अलग से निकालो एक बार, मशीनरी का रेंट कितना, 15,000 पर मंथ, और मशीनरी का डेट देखो क्या था, फर्स्ट अक्टूबर से, तो अक्टूबर से तो 6 महीने होते, तो 15,000 इंटू 6 महीना कितना है, 15,000 इंटू 6 महीना कितना आया, 90,000। ये मशीन का पर एनम रेंट है। अब सुनो, बिल्डिंग पे रेट ऑफ टीडीएस 10% है, मशीन का 2% है। अरे था ना land building furniture 10%, plant machine equipment 2%, तो इधर रेट अलग है, तो दोनों का रेंट अलग रख के चेक करना है कि कंबाइंड करके? क्योंकि सी अलग रख के चेक करूंगा ना तो दोनों अमाउंट अपने आप में 2,40,000 से कम है, बिल्डिंग का भी 240 से कम है, मशीन का भी 240 से कम है, और 240 से कम है तो मेरा डिसीजन हो जाएगा मत काटो मत काटो मत काटो टीडीएस। लेकिन कंबाइंड करूंगा तो 240 से ज्यादा हो रहा है, कंबाइंड करके देखो दोनों का टोटल कितना आ रहा है? टू लाख सिक्सटी फाइव, तो दो चालीस से ज्यादा हो रहा है, तो क्या करना चाहिए? कंबाइंड, क्योंकि सेक्शन एक ही है ना। ये पूरा वन माना के बिल्डिंग वगैरह का टीडीएस दस टका होता है, मशीन का दो टका होता है, रेट दो दिए, but both the rates are provided by a common section, and when the common is section is common we have to see overall for the section. तो ये सेक्शन तो एक ही है ना, 194 आई, तो एक सेक्शन में कंबाइंड में देखना पड़ता है। तो चाहे वो बिल्डिंग का रेंट हो कि मशीनरी का रेंट हो, एप्लीकेबल सेक्शन चार पांच हो रहे कि एक, एक, तो एक बन के सोचो, और एक बनाओ मतलब कंबाइंड, और कंबाइंड किया तो दो लाख सेवेंटी सिक्सटी फाइव आ रहा है, तो टीडीएस आएगा। हाँ एक्सेप्शन है इधर, अभी मैं क्या स्टैंड लिया, एक सेक्शन है तो एक बन के सोचो, लेकिन 194 जे में ऐसा नहीं है। ये देख 194 जे में तो एक्ट में स्पेसिफिकली लिखा है ना, तुम लोग समझे नहीं, ये देखो क्या बोल रहा हूँ, ये देखो 194 जे में तो है ना एक सेक्शन है, लेकिन उसका जो 30,000 है ना ईच है, वो प्रोफेशनल का 30 अलग, टेक्निकल का अलग, नॉन कंपीट का अलग था ना, लेकिन वो तो सेक्शन खुद लिख के दिया है ना एक्ट में। जैसे 194 जे में भी ये 30,000 ईच नहीं लिखा होता ना, तो उधर भी हम लोग क्या करते हैं, प्रोफेशनल टेक्निकल सब मिला के कंबाइंड 30,000 देखते हैं। ऐसा है नहीं ना, बट क्योंकि लॉ में लिखा है कि प्रोफेशनल सर्विस का 30,000 अलग रखो, टेक्निकल का अलग, सबका अलग अलग रख के डिसाइड करो, और सब 30 30 अलग अलग देख के डिसीजन लेना चाहिए। लेकिन वो 194 जे में ऐसा बोला है, अदरवाइज जनरल प्रोटोकॉल क्या है, एक सेक्शन है तो एक बन के सोचो, ओके, बट 194 जे को प्लीज अलग रखना क्योंकि उधर लॉ में स्पेसिफिक प्रोविजंस है। लेकिन अभी तो 194 आई है, ये तो एक सेक्शन है, तो एक बन के सोच, एक बन के मतलब इकट्ठा कर, जितने भी रेंट हो, लैंड, बिल्डिंग, फर्नीचर वगैरह वगैरह सब इकट्ठा करो। तो इकट्ठा करके अपना डिसीजन क्या आया था, एक one lakh seventy five thousand rent था बिल्डिंग का और मशीनरी का 90 था, तो इकट्ठा करके कितना आ गया था two lakh sixty five, which is about two lakh forty, तो hence TDS will be applicable, but इस पे 10% आएगा, इस पे 2%, रेट तो रिस्पेक्टिव एप्लीकेबल होगा ना। तो ये क्वेश्चन इसके लिए था, ऐसा दो बार एग्जाम में आ चुका है।
सर इसमें एक स्टेटमेंट और भी है ना कि टू सेपरेट एग्रीमेंट्स पर
हाँ यही तो इन लोग बोल रहे हैं, इधर सेपरेट एग्रीमेंट बना है, तो इन लोग इसका भी मुंह तोड़ जवाब बना रहे हैं। सेपरेट एग्रीमेंट बनाने वाले तुम लोग हो, तुम लोग की नहीं चलती, कानून की चलती है। और कानून का उसूल क्या है, एक सेक्शन एक अमाउंट, सेपरेट सेपरेट मत करो, एक होके करो। अब तुम सेपरेट एग्रीमेंट बना लिए उससे क्या होगा? ये तो इन्होंने जानबूझ के दिया ताकि बच्चों को बोले सेपरेट एग्रीमेंट और बच्चा गुमराह हो जाए, अरे हाँ ये तो एग्रीमेंट ही अलग है, तो अलग करके देखो, और अलग करके देखता तो मेरा तो डिसीजन टीडीएस आएगा ही नहीं। लेकिन इसकी बातों में मत आ। Even though you make a separate agreement, we have to see combined amount for one section. तो इधर देखो शॉर्ट में देखो, इधर पढ़ो क्या, limit is for aggregate rent of all assets. Okay, फिर आगे देखो जल्दी, come on next. Mister X resident is due to receive चार लाख पचास हजार on thirty first March towards maturity proceeds of LIC policy taken on 1st April 21. Sum assured 4 lakhs, annual premium 125. तो ट्रांजैक्शन क्या है? मैंने क्या बोला, टीडीएस के सम में पेयर रिसीवर ट्रांजैक्शन आइडेंटिफाई करो। ये ट्रांजैक्शन है मैच्योरिटी प्रोसीड्स ऑफ एलआईसी का। एलआईसी का मैच्योरिटी प्रोसीड्स मिलता तो रूल क्या था? तुम लोग को मेरे साथ बिताया हुआ वक्त याद नहीं है ना, तो मैं याद दिलाता हूँ। ये देखो, ये रहा लाइफ इंश्योरेंस से जब क्लेम मिलता है ना, डेथ में मिलता है तो एग्जेम्प्ट है, मैच्योरिटी में मिलता है तो देखो स्मॉल प्रीमियम पॉलिसी होगा तो एग्जेम्प्ट, बिग प्रीमियम पॉलिसी होगा तो टैक्सेबल। तो अपने क्वेश्चन में डेथ वाला है कि मैच्योरिटी वाला है? मैच्योरिटी तो लिखा ही है ना, मैच्योरिटी। तो अपने ये वाला नॉलेज लगाएँगे मैच्योरिटी वाला। अब मुझे क्या चेक करना है, is it a small premium policy के बिग प्रीमियम पॉलिसी? अपने क्वेश्चन में कैसी वाली पॉलिसी है तो वो कैसे डिसाइड करते हैं? उसके लिए ये रूल था, अपना एनुअल प्रीमियम अगर ये लिमिट से ज्यादा है तो बिग प्रीमियम पॉलिसी हो गया। तो बताओ इधर कौन सा लिमिट एप्लीकेबल होगा? तो उसके लिए पॉलिसी का डेट देखना पड़ता है। तो पॉलिसी का डेट क्या है देख ना, लिखा है पॉलिसी टेकन ऑन फर्स्ट अप्रैल 21। तो ये देख, जल्दी देख, जल्दी देख, इधर फर्स्ट अप्रैल 21 मतलब यहां पर आ रहा है ना, बोल नहीं, इस बीच में आ रहा है नहीं, इस बीच में आ रहा है हाँ। अरे तीन स्लैब है, 12 के पहले का पॉलिसी हो तो ये रूल है 20% सम अश्योर्ड, और 12 13 के बीच में तो नॉर्मल लोग का 10, हैंडीकैप का भी 10, और 13 के बाद है तो 10 और 5, और 23 के बाद पॉलिसी निकाला है तो, तो 10% से ज्यादा हुआ तो भी बिग, 5 लाख से ज्यादा हुआ तो भी बिग।
अरे मतलब इस बीच में जिसने पॉलिसी निकाली होती है ना, उसमें एक ही रूल है, प्रीमियम टेन परसेंट और सम अश्योर्ड से ज्यादा हुआ तो बिग, बस। और ट्वेंटी थ्री के बाद पॉलिसी निकालते तो क्या रूल है, आइदर प्रीमियम एक्सीड्स टेन परसेंट और फाइव लैक्स, वॉट एवर। फाइव लैक्स से क्रॉस हुआ तो भी बिग मानते, टेन परसेंट से क्रॉस हुआ तो भी बिग मानते। लेकिन अपनी पॉलिसी ट्वेंटी थ्री के बाद वाली के पहले वाली है, मतलब इस बीच वाली है ना, तो इस बीच में रूल क्या था, टेन परसेंट। हाँ, बट हैंडीकैप्ड होता है तो फिफ्टीन परसेंट है। अपना आदमी हैंडीकैप हैंडीकैप है कि नॉर्मल है? नॉर्मल। अरे तो टेन परसेंट का करना क्या है बताओ? सम अश्योर्ड जो होता है ना चार लाख, उसका टेन परसेंट निकालो, कितना है? चालीस हजार। ये लिमिट है। अब एक्चुअल प्रीमियम देखो एनुअल वाला, एनुअल प्रीमियम कितना है? वन लाख ट्वेंटी फाइव, और, और ये ग्रेटर देन आ रहा है, ग्रेटर देन। अरे ये लिमिट थी ना, और हम लिमिट से ज्यादा प्रीमियम दे रहे हैं, मतलब बिग प्रीमियम हो गया है। इसको बोलेंगे बिग प्रीमियम पॉलिसी है, because we are paying premium of one lakh twenty five which is greater than ten percent of sum assured. Anyone paying premium of greater than ten percent sum assured becomes a big premium policy. और बिग प्रीमियम पॉलिसी में क्या होता है, टीडीएस काटना पड़ता है, लेकिन उसमें भी है ना एलआईसी वाले से एक लाख या ज्यादा आ रहा होगा तो चेक कर, एलआईसी वाले से कितना आ रहा है, एक लाख से तो ज्यादा ही आ रहा है ना। अरे इसमें भी टीडीएस कब आता है बिग प्रीमियम में? If amount paid by LIC is one lakh और मोर, तो चेक कर is it one lakh और more, yes it is one lakh और मोर, तो टीडीएस तो आएगा। सेक्शन क्या है इसका, वन नाइनटी फोर डीए में आएगा, है ना, और ये इनकम एलिमेंट पे आता है, ये वाला टीडीएस इनकम एलिमेंट पे आता है। इनकम एलिमेंट मतलब एलआईसी वालों से जो पैसा मिला माइनस प्रीमियम काट दो, क्योंकि हमने प्रीमियम भरा था तब जाके मिला था, तो जो मिला वो पूरी थोड़ी मेरी इनकम है, उसमें से प्रीमियम काट के जो डिफरेंस है, डिफरेंस का फाइव परसेंट टीडीएस होता है। ये मैंने पढ़ाते टाइम बोला था, ये वाला five percent TDS is on full amount के difference amount, difference amount, difference मतलब इनकम एलिमेंट। तो टेल मी, इधर अपने पॉलिसी से मिला कितना और इसके सामने प्रीमियम कितना दिया था मैंने, प्रीमियम कितना दिया है, एक साल में वन लाख ट्वेंटी फाइव दिया है, और ऐसे मैंने तीन साल प्रीमियम भरा है। बताओ हिम्मत है तो बता कैसे निकाला।
ट्वेंटी वन
ट्वेंटी वन से पॉलिसी निकाली थी, फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी वन, तो गिनो twenty one twenty two, twenty two twenty three, sorry twenty one twenty two, twenty two twenty three, twenty three twenty four, और ये ट्वेंटी फोर के एंड में मिला है, अरे तो अपने तीन साल प्रीमियम चुका है, तो सी एल आई सी भले मुझे चार लाख पचास हजार दे रही है, लेकिन मैंने तीन साल तक प्रीमियम कितना दिया, three lakhs seventy five thousand, तीन साल का प्रीमियम है, तो मेरा उसमें प्रॉफिट कितना हो रहा है, डिफरेंस कितना है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड। और टीडीएस प्रॉफिट एलिमेंट के ऊपर काटते हैं लोग, एलआईसी वाले काट के देंगे, लेकिन एलआईसी वाले पूरे साढ़े चार लाख का टीडीएस नहीं काटते, प्रॉफिट एलिमेंट का। और प्रॉफिट एलिमेंट क्या होता है, जो एलआईसी से मिल रहा है माइनस हमने जो प्रीमियम दिया है टोटल, तो फाइव परसेंट इस पे आएगा। सी जिस चीज सम में कुछ अच्छा अच्छा है ना वैसा सम मैंने लिया है, तो ये वन नाइन्टी फोर डी ए था। तो सी पहले तो बोलना चाहिए इधर एनुअल प्रीमियम टेन परसेंट से ज़्यादा है तो it's a big premium policy, okay, तो फाइव परसेंट टीडीएस आएगा, but it will be on the income comprised. Income comprised मतलब डिफरेंस हो प्रॉफिट एलिमेंट पे आएगा। और वो देखो मैंने कैसे निकाला, ऐसे ही किया था ना हमने। फिर अगला वाला देखो, चलो कम ऑन, खत्म ही हो रहे हैं, लास्ट है ना मेरे ख्याल से, बस लास्ट है। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव, एक सेकंड साथ में पढ़ता रुको। Miss Tara, resident individual, age thirty two years, is a social media influencer. She makes videos reviewing various electronic items and post those video on social media. समझा ना, सोशल मीडिया की इन्फ्लुएंसर है, बहुत सारे फॉलोअर होंगे इंस्टाग्राम में, और उसका काम क्या है, जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स होते हैं ना उसका रिव्यू देती है कि अच्छा है बुरा है। और क्या है, बड़े-बड़े इन्फ्लुएंसर लोग रिव्यू देते हैं तो पब्लिक भी इन्फ्लुएंस हो जाती है, और रिव्यू देने के बाद उसका वीडियोस पोस्ट करती है इंस्टाग्राम वगैरह में, है ना। फिर क्या लिखा है, on first December twenty three X limited, sorry X Y Z limited, Indian company manufacturer of electric cars, gave her a brand new car having fair market value छह lakh to promote on her social media page. मतलब कंपनी ने उसको एक गाड़ी दी, कैसी गाड़ी थी, इलेक्ट्रिक कार, और उसको क्या बोला, तेरे इंस्टाग्राम में इसको प्रमोट कर, मतलब इस गाड़ी की थोड़ी तारीफ वारीफ कर, प्रमोट कर। फिर बाद में क्या लिखा है, she use that car for seven months for her personal purpose and recorded a video reviewing the car and then return the car to the company. समझा है क्या? एक्चुअली सी तारा कौन है, तारा ऐसी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, उसके मान लो इंस्टाग्राम में पाँच छः मिलियन फॉलोअर्स होंगे, ऐसे फील करो, मेरा ध्यान से सुनना क्या बोल रहा हूँ, इतने सारे फॉलोअर है तो एक कंपनी है गाड़ी बनाने वाली कंपनी इलेक्ट्रिक कार्स बनाती है, तो वो कंपनी ने इसको क्या बोला, तू ये गाड़ी रख, तू उसको यूज़ कर ले पहले, तेरे को अगर सच में लगे ना मस्त गाड़ी है मस्त गाड़ी है, तो उसका वीडियो बना के पोस्ट कर।
हम लोग भी ऐसा फॉल्स मार्केटिंग नहीं करना चाहते। उसको देखो सात महीना गाड़ी यूज करने दी है, मीन्स वो तारा ने भी क्या बोला था, मैं अपनी इमेज नहीं बिगाड़ सकती है, गंदे प्रोडक्ट का रिव्यू दे दूँगी तो मैं भी गंदी बन जाऊँगी। तो तारा ने ऐसा शायद कंडीशन रखा होगा कि मैं आपकी गाड़ी पहले सात महीना खुद यूज करूँगी, मेरे को अगर सच में लगा ना मस्त गाड़ी में दम है दोस्त, फिर मैं उसकी दिल खोल के मार्केटिंग कर पाऊँगी। ओके, जैसे मेरा बच्चा मुझे कोई बोले शिरीष सर आपका वीडियो लेक्चर दे दो, हमको वीडियो लेक्चर आपका अच्छा लगा ना, फिर हम उसकी प्रमोशन करेंगे। ऐसे ही बोले शिरीष सर अच्छे, शिरीष सर अच्छे, क्यों करेगा वो, बराबर ना, स्टूडेंट भी बोलेगा मेरा नाम खराब हो रहा है, तो वैसा ही कुछ हुआ होगा ना। तो इधर उसने सात महीना गाड़ी यूज की और बाद में रिटर्न भी कर दी। अरे मतलब कंपनी ने गाड़ी रखने को नहीं दी, कंपनी ने बोला तो गाड़ी यूज कर, अच्छी लगे तो वीडियो बना के डाल, तो उसको अच्छी लगी होगी तो उसने वीडियो भी रिकॉर्ड किया, देख recorded video reviewing the car. तो क्या करना क्या इस सब में, ये तो स्टोरी दे दी है। अब कितने लोग बोले ये क्या अच्छी स्टोरी है, मेरे भी इन्फ्लुएंस हो रहे, फॉलोअर्स होने चाहिए, क्या करूँ बस। अरे वो सब मत सोच, टीडीएस आएगा कि नहीं सोच। टेल मी तारा को इसमें पैसे क्या मिलेंगे? अरे तारा को ट्रांजैक्शन में कौन किसको पे कर रहा है, इधर देख जल्दी,
वन नाइन्टी फोर आर आएगा।
ये देखो एक्स वाई जेड लिमिटेड, देखो जल्दी इधर देखो, एक्स वाई जेड लिमिटेड ने तारा को हायर किया है, क्या बोलने के लिए, क्या बोलने के लिए कि मेरी हम लोग की गाड़ी मस्त है मस्त है बोल बोल दे तू, ऐसा धमकाया भी नहीं है बेचारे को, उसको बोला गाड़ी यूज कर अच्छी लगे तो वीडियो डाल उसका। तो सी तारा को है ना कुछ फीस तो मिली होगी, कुछ पैसे मिली होगी, कुछ चार्जेस मिले होंगे, प्लस उसको गाड़ी यूज करने दी। तो टेल मी, पहले तो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को हम लोग जो पेमेंट करते हैं उसका कोई टीडीएस में सेक्शन नहीं है। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को कोई पेमेंट करते हैं तो उसका कोई टीडीएस में सेक्शन ही नहीं है। लेकिन उसको जो गाड़ी दी है ना, गाड़ी उसको एक्स्ट्रा मिली है, अगर उसको गाड़ी रखने को दे दी होती ना तो उसको एक्स्ट्रा पर्क्स मिला है। और कभी भी कोई किसी को एक्स्ट्रा पर्क्स देता है तो 194 आर आता है। याद है 194 आर मैंने याद कैसे करा था? 194 आर मतलब पर क्यूजेट, पर र में र का साउंड आता है, आर पर क्यूजेट्स। तुमको है ना ये पहले मेरे को बताना पड़ेगा, तुम लोगों को शायद मेरे साथ बिताए हुए वक्त याद नहीं होंगे ना, तो ये देखो कभी भी हम किसी बिजनेस पर्सन को पर्क्स देते हैं तो उसमें टीडीएस 194 आर में आता है। तो सी इधर बिजनेस पर्सन कौन है? तारा। तारा का भी धंधा हो गया है, सोशल मीडिया इंस्टाग्राम में पोस्ट डाल डाल के इतनी फेमस हो गई है, इतने मिलियन फॉलोअर्स हो गए, तो अभी उसका तो धंधा ही हो गया, उसको अलग अलग लोग अप्रोच करते हैं मार्केटिंग के लिए। तो Tara is like a business person, जो भी नौकरी तो नहीं कर रही ना तारा, इंडिपेंडेंट है, तो Tara becomes a business person. Okay, अब इधर any person except individual HUF, तो अपने क्वेश्चन में कौन था, नाम क्या था? एक्स वाई जेड लिमिटेड कुछ था, तो वो एक्सक्लूडिंग इंडिविजुअल एचयूएफ है, और परक्यूजिट हुआ तो टीडीएस आएगा। सी तारा को जो बेसिक फीस मिली होगी ना वो परक्यूजिट है। परक्यूजिट का मतलब क्या है? तुम्हारी बेसिक फीस के ऊपर एक्स्ट्रा दिया, तो ये मैंने पढ़ा था, स्ट्रेस करके बोला था। परक्यूजिट का मतलब ही क्या है कि तुम्हारा जो बेसिक चार्जेस है उसके ऊपर एक्स्ट्रा जो दिया। तो तारा के जो बेसिक चार्जेस की बात नहीं हो रही है, उसको ऊपर एक्स्ट्रा में गाड़ी मिली थी, लेकिन गाड़ी को मैं परक्यूजिट नहीं बोल सकता क्योंकि गाड़ी रखने को नहीं मिली थी। रिव्यू करना है तो यूज करके देख, लेकिन कंपनी ने भी शाणी है, गाड़ी वापस ले ली ना। अगर कंपनी दिलदार होके बोलती अरे तारा तू ये गाड़ी रख लेना जा मजा कर, तो वो परक्यूजिट्स हो जाता, एंड फिर उसकी वैल्यू ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर है तो टीडीएस आता, और वैल्यू तो ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर है, छह लाख की गाड़ी है, लेकिन वो गाड़ी उसको रखने को दी कि वापस ले ली, वापस ले ली, तो it doesn't have the character of a perquisite. It would have become a perquisite if company would have given away the car to her, दिल खोल के, और वो given away the car, it would have been some extra thing over and about the fees. Okay, तो इन शॉर्ट इधर क्या बोलना चाहिए, 194 आर का माहौल बनता हुआ लगा, लेकिन ड्रॉप हो गया आइडिया। और पता है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर लोग का ऐसा बहुत बार होता है। चलो ये तो गाड़ी जैसी चीज़ है तो कंपनी ने क्या है, हिम-, दिल नहीं हुआ देने का, लेकिन छोटी मोटी चीज़ें होती है ना यार, जैसे कोई मोबाइल का रिव्यू करना है, कितने सेलिब्रिटी लोग अभी दिशा पटनी, टाइगर श्रॉफ वगैरह ये लोग सब बड़े-बड़े इन्फ्लुएंसर होके बैठे इंस्टाग्राम में, तो उन लोगों को मोबाइल कंपनी वाले क्या बोलते हैं, तुम हमारे मोबाइल का वीडियो बना के प्रमोट करो उसको, मोबाइल उनको ऐसे ही दे देते, रख ले, तो वो परक्यूजिट हो जाता है। लेकिन इधर क्या कंपनी का दिल गाड़ी देने का नहीं होगा, क्योंकि गाड़ी तो बहुत महंगी चीज़ होती है ना यार। तो ये क्वेश्चन बनाने का रीज़न ही क्या था, क्योंकि मार्केट में आजकल बहुत कॉमन है, बड़ी-बड़ी कंपनियां इंस्टाग्राम के जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है उनको फीस देने के अलावा जो उनका प्रोडक्ट है वो ऐसे ही फ्री में दे देते हैं, तो वो जो प्रोडक्ट फ्री में दे दिया वो परक्यूजिट बन जाता है, लेकिन रखने को दे दिया तो, लेकिन इधर वापस ले ली तो परक्यूजिट का आइडिया ड्रॉप, तो 194 आर नहीं आएगा।
सर बट ये ओवर एंड अबाउट जो उसको कमीशन मतलब इसमें होता है ना वो मिला है कैसे पता चला?
यस,
क्योंकि आपने दिया नहीं बोला नहीं कि
सी इधर क्या डाउट है, ये कैसे मालूम पड़े? परक्यूजिट तो सर आप क्या बोलते हैं, उसकी बेसिक फीस के ऊपर ओवर एंड अबव होता है, ओवर एंड अबव होता है। तो सी खैर इधर तो गाड़ी उसको दी ही नहीं है ना, तो फीस तो दी होगी ना, पर चलो गाड़ी रखने को भी दे दी होती ना तो इन लोग बोलेंगे कि उसको उसकी जो फीस वीस मिली थी प्लस उसको एक्स्ट्रा ये गाड़ी भी मिल गई, तो ऐसा बताएँगे। और सिर्फ ना भी बताओ ना तो मार्केट में ट्रेंड है, मार्केट में ट्रेंड है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर वाले होते हैं ना, वो अपनी फीस रखते हैं ना, उनके चार्जेस होते हैं। अरे मैं खुद भी अपना कोई, अ, वीडियो प्रमोट करने के लिए किसी को देता हूँ तो पैसा लेते वो लोग, तो पैसा लेना तो बेसिक है, ऊपर से कोई चीज़ दी थी तो उसको हमेशा एक्स्ट्रा ही मानो। मतलब इन शॉर्ट तुमको ऐसा क्वेश्चन में क्लैरिटी भी नहीं लगे ना तो you can write a note कि वो इन्फ्लुएंसर को जो बेसिक फीस दी है वो तो दी होगी, प्लस ऊपर जो आईफोन वाईफोन दे दिया वो एक्स्ट्रा होगा, बट वो आईफोन आईफोन उसको रखने को दे दिया, तो इधर गाड़ी की बात हुई थी लेकिन उसको रखने को नहीं दी ना, इसलिए परक्यूजिट नहीं बन पाएगा। इन शॉर्ट किसी का डाउट था ये एक्स्ट्रा में मिला कैसे, तो वो यूजुअली ऐसा ही होता है, तो वैसा नोट लिख के कर सकते हैं।
तो ये किसमें से है क्वेश्चन, ये RTP वाला है?
ये सीए इंटर में से उठा है RTP, ये सीए इंटर की RTP में से उठा है, और ये क्वेश्चन ICAI का ही है, लेकिन CA FINAL में तुमको नहीं मिल पाएगा। लेकिन मुझे अच्छा लगा क्योंकि मेरा ये जो सेशन हो रहा है इंटर में भी हुआ था, तो उधर अच्छा लगा, तो तभी मैं सोचा फाइनल के बच्चों को भी कराऊँगा। ये क्वेश्चन थोड़ा इंटरेस्टिंग लगा था मुझे।
ये माहौल बन
और 194 आर भी सेक्शन थोड़ा नए में ही है ना, एकदम पुराना सेक्शन तो नहीं इन दिनों में ही आया हुआ है।
सर तो उनको जो चार्जेस हम देते हैं मतलब फीस जैसा जो देते हैं वो फीस के
सी जो उनको जो बेसिक चार्जेस देते हैं उसका टीडीएस का सेक्शन नहीं है ना, कहाँ डालोगे बताओ? अपना टीडीएस का कोडवर्ड था सीडी वक्रफ सीपी, कहाँ फिट हो रहा है? सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को वो लोग प्रोफेशनल्स के डेफिनेशन में भी नहीं आते। प्रोफेशनल में कौन है? मेल फिट कंपनी सुपेस। हाँ, कल को फ्यूचर में अमेंडमेंट आ सकता है कि सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर को प्रोफेशनल ट्रीट कर लो, तो 194 जे में हो सकता है। और ऐसा आ भी गया ना बजट में फ्यूचर में अमेंडमेंट, तो चौंकना मत, क्योंकि गवर्नमेंट की नज़र है ही कि आजकल सब सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर लोग अच्छा वैसा पैसा दबा रहे हैं, तो उन लोगों को प्रोफेशनल सर्विसेज के डेफिनेशन में डाल सकते हैं। फिलहाल तो नहीं है, तो फिलहाल तो नहीं है तो फिलहाल तो उनको जो बेसिक चार्जेस दिए उसका टीडीएस नहीं है। हाँ, ऊपर से कुछ एक्स्ट्रा पकड़ा दिया तो उसका आएगा, लेकिन वो रखने को दे देवे तो।
मैंने भी स्टार्टिंग में वैसा ही सोचा कि वो प्रोफेशन में आएगा, बाद में सोचे कि हाँ मतलब ऐसा ही फील हुआ है स्टार्टिंग में।
नहीं, प्रोफेशनल्स नहीं हो, social media influencer can not become a professionals. हाँ, ये तो क्या है, कोई छोटे मोटे कोई भी लोग हो सकते हैं ना, कौन है मालूम थोड़ी अपने को। हाँ चलो, फिल्म आर्टिस्ट बोला तो समझ भी जा सकते हैं, फिल्म आर्टिस्ट प्रोफेशनल के डेफिनेशन में था। अभी तारा कौन है क्या मालूम, अरे तारा कौन है मालूम, तारा अगर फिल्म आर्टिस्ट ऐसे बोला होगा तो मेल फिट कंपनी प्रोफेशनल है, फिल्म आर्टिस्ट लोग थे मालूम है, तो उसका फिल्म आर्टिस्ट के कैरेक्टर के कारण प्रोफेशनल सर्विस बोल सकते हैं। अरे प्रोफेशनल फिल्म आर्टिस्ट था मालूम है कि नहीं? हाँ, लेकिन ये तारा कैसी पता नहीं। तो ऐसे तो कोई भी, ऐसे तो कितने लोग आजकल कोई गांव के लोग भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बन के बैठ गए, तो प्रोफेशनल सर्विस में नहीं लेना चाहिए उसको। बट ये तो मैं बेसिक फीस की बात कर रहा हूँ। यस, फिल्म आर्टिस्ट हो तो ले सकते हैं, क्योंकि film artist are professional in the list of professionals under 194 J. Okay, sports person वो लोग भी प्रोफेशनल्स है तो अलग बात है। खत्म, टीडीएस समाप्त हो गया है, इसके बाद वाले तो हमने पहले ही कर लिए थे ना, खत्म। आगे बढ़ते without wasting the time. EQUALIZATION LEVY, लेकिन EQUALIZATION LEVY की शुरुआत करने के पहले एक सेकंड, तुमको उसका एक वो देना पड़ेगा ना रिकैप, क्या था उसमें। ये देखो, ये अपना EQUALIZATION LEVY का टॉपिक चालू हुआ था। इसमें मैंने सबसे पहले सबसे बड़ी हैमर चीज क्या की थी, ये ऑनलाइन धंधे के लिए, और वो भी किसको टारगेट करने के लिए, एनआर विदाउट पी, क्योंकि जिस नॉन रेसिडेंट का इंडिया में पी नहीं है तो उसको हम लोग सीधी तरीके से इनकम टैक्स की गोली नहीं मार सकते ना, इसलिए EQUALIZATION LEVY, क्योंकि एनआर को इनकम टैक्स मारने के लिए कंडीशन क्या है, उसका इंडिया में पी होना चाहिए, लेकिन पी नहीं होता तो हम लोग इनकम टैक्स नहीं मार पाते, इसलिए EQUALIZATION LEVY। तो it is only for NR without P, और वो भी ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स के लिए, ऑनलाइन, प्योर ऑनलाइन। ओके, अब इसमें ना पढ़ाते टाइम मैंने दो टाइप के EQUALIZATION LEVY बताया था, एक था 6% वाला, एक था 2% वाला। दो EQUALIZATION LEVY होते हैं, 6% वाला, 2% वाला। तो अभी मैं क्या करता हूँ, 6% वाले के लिए क्या कंडीशन है वो रिकैप करवाता हूँ, 2% वाले की कंडीशन, वो कंडीशन फिट होगी ना, ट्रस्ट में तुमको हर सम अपने आप कर सको वैसा लगेगा। तो पहले 6% वाले की कंडीशंस क्या थी बताओ। एक 6% EQUALIZATION LEVY था, उसमें कंडीशन क्या था नहीं देखो मैं जो बताऊं देखो, ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट का ट्रांजैक्शन होना चाहिए, और ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट करवाने वाला जो पेयर है, पे करने वाला, वो कौन होना चाहिए, रेसिडेंट पर्सन कैरिंग बिजनेस और एनआर विथ पी।
मीन्स या तो मेरे ऐसा कोई कोचिंग क्लास चलाने वाला रेसिडेंट होना चाहिए, देसी बंदा, या फिर कोई एनआर भी है ना तो इंडिया में धंधा लेके बैठा वैसा होना चाहिए। ये कौन है? ऐड करवाने वाला पेयर। पेयर क्यों? क्योंकि एडवर्टीजमेंट के पेमेंट करते हैं ना। और रिसीवर कौन होना चाहिए? जिसका वेबसाइट वगैरह जिधर ऑनलाइन ऐड होती है, जैसे गूगल हो सकता है, इंस्टाग्राम, फेसबुक वगैरह कुछ भी हो सकता है। तो receiver should be NR without P. तीन कंडीशन बोले। पहली कंडीशन ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट, दूसरी condition payer resident with a business in India और NR with P in India, third condition receiver पे बोल रिसीवर, रिसीवर कौन होना चाहिए? एनआर विदाउट पी, जैसे गूगल जैसे कोई हो गया। और चौथी कंडीशन अमाउंट वन लाख से ज्यादा होना चाहिए। ओके, वन लाख से ज्यादा है पर person aggregate of the year, पूरे साल में between the payer and receiver one lakh से ज्यादा हुआ होगा। ओके, और परसेंटेज क्या याद रखना है? Six percent and it operates like TDS. तो ये फर्स्ट वाला EQUALIZATION LEVY है, दो EQUALIZATION LEVY है, ये फर्स्ट वाला है। ओके, तो ये कंडीशन याद होगी ना बराबर से। और कभी भी सम में सुन, ऐसी कंडीशनों का माहौल बने ना, सीधा आंसर देना चाहिए EQUALIZATION LEVY shall be attracted at what rate? Six percent. और बाय द वे इसका वन लाख कैसे चेक करते हैं मैं? जैसे गूगल में मैंने ऐड दिए, देखो ये मैं हुआ, तो मेरे और गूगल के बीच का देखना है पूरे साल का। ऐसे गूगल में तो कोई और भी ऐड दिया होगा, किसी और ने भी दिया होगा, तो किसी और का नहीं देखना है। Person to person between me and Google transaction पूरे साल में एक लाख हुआ है कि नहीं वो देखना है। क्योंकि सिर्फ गूगल में ऐड देने वाला तो हजारों लोग हैं, हजारों का टोटल नहीं करना है। It is between one advertiser and one Google. Okay, तो टेल मी, मैंने गूगल में भी ऐड दी है, फेसबुक में भी ऐड दी है, इंस्टाग्राम में भी दी है, तो तीन अलग पर्सन हो गए, तो तीन अलग अलग होता है फिर वो। मतलब इट इज बिटवीन पर पर्सन है, पर पार्टी, पर एडवर्टाइजर, पर पार्टी, वैसा देखना चाहिए। ओके, और वो और पूरे साल का मतलब नहीं पर ट्रांजेक्शन नहीं, तो साल में तो मैंने चार बार ऐड दी होगी, मैंने साल में गूगल में चार बार ऐड दी होगी, तो पर ट्रांजेक्शन नहीं है, तो चारों साल चारों total aggregate of the financial year है। This is aggregate of the financial year है पूरे साल का, लेकिन between one person and another person, person to person one lakh, between one person and another one person पूरे साल का वन लाख से ज्यादा होना चाहिए। Okay,
But sir, suppose for example, he's, Instagram, Facebook, and whatever third you said, all belongs to Google suppose.
हाँ हाँ तो ठीक है। सी जैसे गूगल का यूट्यूब भी है, सी गूगल का यूट्यूब भी है, गूगल का दूसरा, सी प्लेटफॉर्म जाने दो, कंपनी वाइज देखना चाहिए, between me and that one company. अब उस कंपनी के छह सात प्लेटफॉर्म है तो उससे क्या फर्क है, कंपनी तो एक ही है ना। जैसे मैंने गूगल से मेरा संपर्क हुआ, अब गूगल के छह प्लेटफॉर्म होंगे, लेकिन छह होने दो ना, गूगल तो एक ही है। तो बिटवीन एक गूगल एंड बिटवीन एक Shirish Vyas, between one person and another person, और पर्सन मतलब एंटिटी से बनता है, प्लेटफॉर्म से नहीं। गूगल के तो छह प्लेटफॉर्म हो सकते हैं, लेकिन कंपनी तो एक ही है ना। तो between one advertiser and one company if the aggregate of the year exceeds one lakh तो आता है। लेकिन सी इधर ये क्लियर है ना, क्योंकि हर सम में तुमको लगे यही काम आ रहा है घूम फिर के, तो ये छाप लो दिमाग में, छप गया। दूसरा वाला EQUALIZATION LEVY में देखो कंडीशन क्या है, ये तो देखो दूसरे वाले EQUALIZATION LEVY, सी इधर ये पहले वाले में ट्रांजैक्शन ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट था ना, दूसरे वाले में ना कोई भी ट्रांजैक्शन हो सकता है, online advertisement, online not advertisement, online goods woods कुछ भी, एनीथिंग ऑनलाइन। एक्चुअली लॉ में लिखा है एनी ई कॉमर्स सप्लाई और सर्विसेज, और सप्लाई वर्ड गुड्स के लिए यूज करते हैं, सर्विस वर्ड सर्विस के लिए। मतलब कुछ भी ऑनलाइन बेचा ना, चाहे वो एडवर्टीजमेंट सर्विस हो के कुछ भी हो, मतलब इवन एडवर्टीजमेंट सर्विस भी सेकंड में आ जाता है, लेकिन एडवर्टीजमेंट को फर्स्ट प्रायोरिटी इधर देने का। लेकिन बाय चांस कोई एडवर्टीजमेंट सर्विस ये पहले वाले EQUALIZATION LEVY में सेट नहीं हो रहा है तो दूसरे में घुसेड़ दो, क्यों दूसरा वाला जो EQUALIZATION LEVY ना टू परसेंट वाला, वो जनरल है, it is for any type of goods and service online sold, but because online advertisement का एक स्पेसिफिक सिक्स परसेंट लेवी है तो फर्स्ट प्रायोरिटी इसको देना चाहिए। लेकिन तुम लोगों को एक सम कराऊँगा जिसमें कई बार ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट में ना यहाँ कोई कंडीशन सेटिस्फाई न होने के कारण इधर फिट नहीं हो पा रहा है, तो इधर फिट नहीं हुआ तो सेकंड वाले में डाल दो, क्योंकि सेकंड वाला EQUALIZATION LEVY is for any type of product, any type of service which is sold online. लेकिन अब उसमें शर्तें देखो क्या है, ट्रांजैक्शन किसका है, क्या बोला, any good service online, online is must, okay. अब उसमें ऑनलाइन सेल करने वाला जो प्लेटफॉर्म ओनर है ना, वो एनआर विदाउट पीई होना चाहिए। जैसे अमेज़न है, Amazon is just an example, तो प्लेटफॉर्म किसका होना चाहिए, वेबसाइट किसकी होनी चाहिए, एनआर विदाउट पीई की, ओके। एंड फिर उस वेबसाइट से जो प्रोडक्ट बिक रहे वो किसके होने चाहिए, वो भी एनआर विदाउट पीई के।
और जिन कस्टमर को माल बेचा जा रहा है वो देसी कस्टमर होना चाहिए। एक बार ड्राइंग को डिटेल में देना, ऊपर ऊपर सुनो मैंने क्या बोला, जिसकी वेबसाइट है उसको एक्चुअली बोलते हैं ई कॉमर्स ऑपरेटर। हाँ, जिसकी वेबसाइट है या फिर जिसका ऐप है वो एनआर विदाउट पी, और उसकी वेबसाइट पे जिसका माल बिक रहा है वो भी एनआर विदाउट पी, और जो कस्टमर है वो देसी कस्टमर होने चाहिए। तो ही तो ये देश की सरकार कुछ ले सकती है ना EQUALIZATION LEVY। और देसी कस्टमर का मतलब क्या है? ऐसा कस्टमर जो इंडिया का रेसिडेंट है या फिर इंडिया का रेसिडेंट नहीं है तो इंडिया का आईपी एड्रेस यूज करता है। आईपी एड्रेस मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल, मतलब इंडिया का वाईफाई यूज करता है। सिंपल, इंडिया में बैठे बैठे वाईफाई यूज किया ना तो इंडिया का आईपी एड्रेस यूज हो गया। लंदन में बैठ के वाईफाई यूज किया तो लंदन का आईपी एड्रेस यूज हुआ। तो तीन कंडीशन क्या थी बताओ? एक्चुअली कंडीशन तीन में पहला कंडीशन क्या था? प्लेटफॉर्म वेबसाइट किसका? एनआर विदाउट पी, और उस पर जो प्रोडक्ट बिक रहा है वो भी एनआर विदाउट पी का होना चाहिए, और प्रोडक्ट खरीदने वाला कस्टमर वो इंडियन कस्टमर, मतलब या तो रेसिडेंट ऑफ इंडिया, और वो रेसिडेंट नहीं है तो इंडिया का वाईफाई यूज कर रहा है, इंडिया का इंटरनेट यूज कर रहा है, ऐसा होना चाहिए। ये तीन कंडीशन सब गई। एक से ना ड्राइंग अभी मत देखना। मैंने कहा प्लेटफॉर्म किसका होना चाहिए? एनआर विदाउट पी, कि उसी के लिए EQUALIZATION LEVY बना है। अ, वो प्लेटफॉर्म में जो गुड्स बिक रहे वो भी एनआर विदाउट पी के क्यों होने चाहिए? क्योंकि अगर रेसिडेंट लोग का माल बिकता है तो रेसिडेंट लोग इंडियन कस्टमर तो इनकम टैक्स ही आ जाता है। सी EQUALIZATION LEVY का जन्म कब होता है? जब इनकम टैक्स फेल जाता है। तो सोचो किसी की वेबसाइट पे रेसिडेंट लोग, जैसे शिरीष व्यास रेसिडेंट ही है, मैं अपनी, अ, वीडियो लेक्चर्स बेच रहा हूँ तो मैं तो इंडिया में ऐसे ही टैक्स भर रहा हूँ ना। तो वेबसाइट पे जिसका माल बिक रहा है ना वो बंदा रेसिडेंट है तो EQUALIZATION LEVY में नहीं आता, या फिर एनआर है but with a P in India तो भी EQUALIZATION LEVY में नहीं आता है। इससे जिसका माल बिक रहा है ना वेबसाइट पे वो भी एनआर विदाउट पी होना चाहिए। तो सी ये वाला ट्राई करो, एक एक करके देखना। मान लो अमेज़न की वेबसाइट है, वो एनआर विदाउट पी है और प्रोडक्ट ये अमेज़न का ही है, तो अमेज़न तो एनआर, मैंने क्या बोला प्रोडक्ट किसका होना है? एनआर विदाउट पी, तो कंडीशन फुलफिल हो गया तो EQUALIZATION LEVY आएगा। फिर प्रोडक्ट भी किसका है? वो अमेज़न का नहीं है, कोई थर्ड पार्टी प्रोडक्ट है, बट वो एनआर विदाउट पी है तो EQUALIZATION LEVY आएगा। अपने को वही चीज जिसका प्रोडक्ट बिक रहा है ना वेबसाइट वो एनआर विदाउट पी चाहिए। लेकिन ये देखो ये प्रोडक्ट किसका है? कोई रेसिडेंट, मतलब शिरीष व्यास सोच लो, मैं शिरीष व्यास रेसिडेंट है ना, ये मेरा वीडियो लेक्चर है, देखो मेरा वीडियो लेक्चर बिक रहा है अमेज़न की वेबसाइट पे, पॉसिबल है ना? अरे तो क्या ढूँढने मत जाओ, नहीं है, मैं अपने वीडियो लेक्चर मेरी वेबसाइट से बेच रहा हूँ।
लेकिन अगर अमेज़न की वेबसाइट से मेरे वीडियो लेक्चर बिक रहे तो मैं तो इंडिया में ऐसे ही इनकम टैक्स भर रहा हूँ, तो EQUALIZATION LEVY में कवर नहीं होगा। उल्टे का ये ट्रांजैक्शन 194 ओ में आ जाता है। कैसे? अमेज़न वाले मेरा वीडियो लेक्चर बेच बेच के देते हैं ना, तो अमेज़न मेरे को टीडीएस काट के देगा 194 ओ में। कि 194 ओ में क्या था, वेबसाइट वाला रेसिडेंट को टीडीएस काट के देता है। तो ये देखो वेबसाइट वाला अमेज़न और ये रेसिडेंट, तो इसी के लिए तो 194 ओ बना था। लेकिन 194 ओ तो इनकम टैक्स की दुनिया है, और इनकम टैक्स की दुनिया मतलब EQUALIZATION की दुनिया से बाहर। इस तभी तो देखो मैंने क्रॉस किया, चौकड़ी मारा है। अब ये अगला प्रोडक्ट देखो, ये प्रोडक्ट किसका है?
एनआर
एनआर विद पी। अरे एनआर विद पी मतलब सोचो कोई सिंगापुर की कोचिंग क्लास है, वो हैदराबाद में ब्रांच खोल के बैठी है, सिंगापुर फॉरेन फॉरेन हैदराबाद में ब्रांच खोल के बैठा है, और हैदराबाद में ब्रांच खोला मतलब they have a P in India, तो वो लोग तो वैसे ही अपने इंडिया में टैक्स भर रहे हैं ना, तो उनका माल भी वेबसाइट में बिका तो EQUALIZATION LEVY नहीं आएगा। अरे ऑब्वियसली जिसका वैसे इनकम टैक्स आ रहा है तो उसका माल वेबसाइट वाला बेच के क्या उखाड़ लेगा, फिर उसमें EQUALIZATION LEVY डबल हो जाएगा ना। तो मैंने पढ़ा था टाइम में ना, इधर मेरा एग्जाम्पल लिया था और इधर बोला था सिंगापुर वाली कोचिंग क्लास है, उन लोग की इंडिया में हैदराबाद में ब्रांचेस वगैरह है, तो they have a P in India, तो उनकी पेन ड्राइव वगैरह बिकेगी तो नहीं आएगा क्योंकि इनकम टैक्स में आते वो लोग। अब ये देखना, ये प्रोडक्ट ही देखो किसका है, ये एनआर विद पी का ही है, बट प्रोडक्ट अनरिलेटेड है। जैसे मान लो सिंगापुरियन कोचिंग क्लास वालों का है ना, हैदराबाद में कोचिंग क्लास के नाम की ब्रांच है, कोचिंग क्लास के नाम पे, लेकिन वो सिंगापुरियन कंपनी के लैपटॉप्स बिक रहे हैं अमेज़न की वेबसाइट पे, तो laptop is a coaching class product के अनरिलेटेड प्रोडक्ट, अनरिलेटेड, तो उसमें EQUALIZATION LEVY आता है। सी एनआर विदाउट विद पी वाला जो है ना, उसके प्रोडक्ट की EQUALIZATION LEVY नहीं कब होती है, जब उसका पी भी उसी प्रोडक्ट का है। जैसे ये वाले में मना क्यों किया, ये वाले में, क्योंकि ये तो इधर ये कोचिंग क्लास का ही प्रोडक्ट है, product D, pen drive, video lectures. तो सिंगापुरियन कोचिंग क्लास हैदराबाद में ब्रांच खोल के बैठी है, तो कोचिंग क्लास का धंधा है, और कोचिंग क्लास धंधे से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट बिक रहा है ना, तो EQUALIZATION LEVY से बाहर है। लेकिन वो कोचिंग क्लास जो हैदराबाद में खोल के बैठे हैं, वो प्रोडक्ट कोई अलग ही टाइप का बेच रहे हैं जिसके लिए भारत में पी नहीं है, तो, तो विदाउट पी जैसा हो गया ना। हाँ टेक्निकली लोग बोले हाँ उनका इंडिया में क्लास है, क्लास है, पी है, पी है, लेकिन प्रोडक्ट जो वेबसाइट पे बिक रहा है वो तो अलग ही है, तो वो प्रोडक्ट के लिए तो उनका पी नहीं है ना, तो एक तरह से एनआर विदाउट पी हो गया। तो इसमें भी आता है।
तुमको पता नहीं ये ऐसा जोरदार चीज है ना, तुम लोग जितने भी क्वेश्चन करोगे इससे आंसर आएगा ही आएगा। इससे तो मैंने इसको एक बार पूरा रिकैप ही नहीं तो माना कि सम सॉल्व कर रहा हूं, लेकिन सम में यही नहीं याद नहीं सम क्या कराऊंगा मैं। तो ये क्लियर है। तो इन शॉर्ट मैक्सिमम कितने केस में EQUALIZATION LEVY, देखो मैंने मैक्सिमम रखा है, या तो वो वेबसाइट वाले का प्रोडक्ट है या फिर कोई थर्ड पार्टी प्रोडक्ट है बट वो एनआर विदाउट पी है, और एनआर विद पी हुआ ना तो वो प्रोडक्ट अनरिलेटेड होना चाहिए। मतलब अनरिलेटेड हो मतलब वो उस प्रोडक्ट के लिए तो एनआर विदाउट पी हो गया ना। जैसे कोचिंग क्लास उनका प्रोडक्ट है लेकिन लैपटॉप उनका प्रोडक्ट नहीं है, तो लैपटॉप के लिए तो they become NR without P in India. और इधर लिमिट क्या था, 2 करोड़ से या ज्यादा या इक्वल हुआ तो। और इधर ऐसा नहीं है कि पर्सन टू पर्सन देखते हैं, ओके, मतलब अमेज़न भले एक पर्सन है लेकिन कस्टमर लाखों का मिला के। जैसे फर्स्ट EQUALIZATION LEVY में क्या है, between one person and that other person 1 lakh से ज्यादा होना चाहिए फॉर द होल ईयर। लेकिन इधर क्या है, बिटवीन लाखों person and one Amazon, 1 to 1 के लाखों टू 1, लाखों टू 1, क्या बोला फर्स्ट वाले में क्या था 1 टू 1, और इधर 1 टू 1 के लाखों टू 1। लाखों में किसको बोल रहा, लाखों इंडिया के कस्टमर लोग अमेज़न से खरीदते हैं, और लाखों टू 1 अमेज़न, वो 2 करोड़ और मोर हुआ तो आता है। और ये टीडीएस की तरह ऑपरेट होता है कि अमेज़न खुद भरेगी, अमेज़न खुद भरेगी, ओके। अब इसके बेसिस पे फटफट ट्राई करते हैं। ये हाँ सॉरी एक और चीज नहीं बताई ना, एक और EQUALIZATION LEVY है 2% के अंदर, वो 2% के अंदर है लेकिन मैंने उसको इस ड्राइंग में डाला नहीं है। वो क्या था मालूम है, ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट के लिए ये 2% वाला भी आता है, लेकिन कैसा ये देखो लुक, अगर ऐसा वाला ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट हुआ ना जिसमें रेसिडेंट लोग ऐड करवा रहे हैं यार एनआर विद पी विद पी तो 6% था, लेकिन कभी कभी पता है क्या बताया था, एक एनआर विदाउट पी दूसरा एनआर विदाउट पी, दोनों विदाउट पी, ऐसे में ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट होती है विच इज टारगेटिंग देसी कस्टमर, इंडिया के कस्टमर, तो उसका 2% वाले EQUALIZATION LEVY में आता है। तो फर्क क्या है, अरे ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट का दो जगह असर है, वो ओरिजिनल फर्स्ट वाले EQUALIZATION LEVY में ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट का बात है बताओ, कब बताया था ना मैंने ये ड्राइंग जिसमें जिसके प्लेटफॉर्म पे ऐड दिया वो भले एनआर विदाउट पी है, लेकिन ऐड का जो पेयर है वो रेसिडेंट और एनआर विथ पी है, तो 6% वाले में आ जाता है। लेकिन अगर इसकी जगह ये एनआर विदाउट पीई है, मतलब ये भी एनआर विदाउट पी, ये भी एनआर विदाउट पी, पेयर और रिसीवर दोनों विदाउट पी और ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट है, but that advertisement targets Indian customer, तो भी EQUALIZATION LEVY आता है। अरे मैंने पढ़ा, मैंने क्या एग्जांपल दिया था मालूम है? फेसबुक एनआर विदाउट पी है और फेसबुक के प्लेटफॉर्म पे यूएस के टीचर ने अपनी ऐड दी थी और यूएस का टीचर ऐसा है उसका इंडिया में पीई नहीं है, तो यूएस का professor is a non resident having no coaching class in India और उससे फेसबुक में ऐड दी थी, क्या बोल के इंडिया के स्टूडेंट्स वो ऐड देखने चाहिए, टारगेटिंग इंडियन कस्टमर, तो वो भी EQUALIZATION LEVY में आता है, लेकिन वो फर्स्ट वाले में नहीं आएगा, सेकंड वाले में। ओके, और सेकंड वाले में जब वो 2 करोड़ का लिमिट चेक करते हैं ना, तो 2 करोड़ में ये वाला भी डाल देना ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट वाला। अरे 2 करोड़ के अंदर सब लेना पड़ता है। अभी जो ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट बताया ना, between 2 NR without PEs, वो वाला भी 2 करोड़ में मिला के चेक करना पड़ता है। इन शॉर्ट सी, मैं स्टूडेंट को है ना 3 चीज रटा दो। लुक here, look short में सुन जल्दी। ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट, सादा goods and service, online advertisement. Okay, एक ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट में payer resident NR with PE है और रिसीवर एनआर विदाउट पीई। दूसरे ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट में पेयर भी एनआर विदाउट पीई, रिसीवर भी एनआर विदाउट पीई, दोनों एनआर विदाउट पीई, लेकिन टारगेट इंडियन कस्टमर। और जो जनरल गुड्स एंड सर्विस बेचते हैं ना, उसमें कैसे याद रखना चाहिए? प्लेटफॉर्म एनआर विदाउट पीई का, प्रोडक्ट भी एनआर विदाउट पीई का, कस्टमर देसी। मतलब स्टूडेंट के माइंड में ना ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट में 2 कंडीशन की तरह याद रखो और जनरल गुड्स एंड सर्विस में 3 कंडीशन। कैसे बताओ? ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट, पहले ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट 2 चीज देखना, payer resident NR with P, receiver NR without P, दो ही चीज, पेयर रिसीवर देखो। और दूसरे ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट में पेयर रिसीवर देखो, payer NR without P, receiver भी NR without P, but target Indian customer. और जनरल गुड्स एंड सर्विस हुआ तो, तो 3 कंडीशन है, वेबसाइट भी एनआर विदाउट पी का, उस पर जो प्रोडक्ट है वो भी एनआर विदाउट पी का, और कस्टमर इंडियन होने चाहिए। ओके, ये आ गया तो EQUALIZATION LEVY के सब में कुछ है ही नहीं खास। ये देखो टू स्टार्ट विद ये बेसिक वाला क्वेश्चन देख लो, ये फर्स्ट, ये देखो क्या लिखा है, MNO incorporation a country based, sorry country A based company. ऐसे कंट्री एबीसीडी लिखते मतलब फॉरेन कंपनी हो जाता, फॉरेन कंट्री, फॉरेन कंट्री। तो ये फॉरेन कंट्री में बेस्ड कंपनी है, carrying on business of manufacture and sale of furniture under the brand name Pure Wood. Furniture बेचता है कौन? कौन? MNO incorporation. फिर in order to increase its share in Indian market it launched massive advertisement campaign. Advertisement आ गया ना तो सुन जल्दी, दो एडवर्टीजमेंट का बताओ क्या है। अरे एडवर्टीजमेंट की दो दो EQUALIZATION LEVY है। एक में क्या है, payer resident NR with P, receiver NR without P. और दूसरे में तो पेयर भी एनआर विदाउट पी, रिसीवर भी NR with P, without P, but target Indian customer. और दूसरा वाला है तो 2%, पहला वाला है तो 6%। याद रखना। ये क्यों रिकैप किया, क्योंकि ये क्वेश्चन एडवर्टीजमेंट कैंपेन पे। तो क्या लिखा, it launch massive advertisement campaign of its product for the purpose of online advertisement. It utilize the services of PQR incorporation, a country Y based company. Country Y मतलब फॉरेन कंट्री होगी, ये भी फॉरेन कंट्री की है, which also owns and operates digital platform. इसका प्लेटफॉर्म है, मतलब प्लेटफॉर्म वाले ऑपरेटर्स है, ई कॉमर्स ऑपरेटर, इन लोग के प्लेटफॉर्म में अपने ऐड देंगे। जैसे मैं गूगल में ऐड देता हूँ ना, तो वैसे इन लोग ने पीक्यूआर में ऐड दिया, पीक्यूआर के प्लेटफॉर्म पे। फिर क्या लिखा, gross receipts of PQR from provision of such service during the year 23-24 is 3 crores. Okay, ये पूरे साल का टर्नओवर दिया है। During previous year 23-24 MNO paid 5 lakhs to PQR. MNO paid 5 lakhs to PQR. Discuss the tax implication of such payment and receipt in the hands of MNO and PQR. If, अब देखो तीन पॉइंट क्या दिया है, क्या लिखा है, MNO and PQR दोनों का P इंडिया में नहीं है। फिर दूसरा क्या है, MNO has P in India, PQR has no P in India. फिर एक में क्या है, PQR has P in India and advertisement services are connected with such P. एक एक का आंसर देते। ओके, क्वेश्चन में देखो दो पार्टी है, MNO और PQR।
मैं पेयर रिसीवर लिख देता हूँ। एमएनओ कौन है? पेयर है। कैसे मालूम पड़ा? अरे उस पे एडवर्टीजमेंट का पेमेंट कौन कर रहा है? ये लिखा है ना पेड, तो पेयर है ना। इधर क्या लिखूं? पी क्यू आर के यहाँ पे रिसीवर, और एडवर्टीजमेंट के सम में पेयर रिसीवर से डिसाइड करो। सी अगर पेयर और रिसीवर दोनों ही एनआर विदाउट पी है तो सेकेंड वाले EQUALIZATION LEVY में आएगा 2%, लेकिन कंडीशन क्या है? That advertisement should target Indian customer. और इंडियन कस्टमर बोलते हैं मतलब या रेसिडेंट या using IP address of India, और पेयर रेसिडेंट है, रिसीवर एनआर विदाउट पी है, मतलब तो फर्स्ट वाला, मतलब पेयर रेसिडेंट और एनआर विद पी, तो फर्स्ट वाला। तो वही देखो ना, तो इधर देखो पेयर रिसीवर तो अपना क्लियर है, और फर्स्ट वाले में क्या लिखा है? दोनों का पी नहीं है, ले दोनों विदाउट पी हो गए, और दोनों विदाउट पी है तो अपना रूल क्या था? सेकेंड वाला EQUALIZATION LEVY आएगा, लेकिन उसमें शर्त क्या है? The advertisement should target Indian customer. और ऐसा हम लोग अज्यूम कर सकते हैं क्योंकि क्या लिखा है इधर? To increase its share in Indian market. तो ऑब्वियसली एड हम ऐसे ही करेंगे ना, टारगेटिंग इंडियन कस्टमर। लेकिन वो सेकेंड वाला EQUALIZATION LEVY होता है ना, तो उसमें थ्रेशोल्ड लिमिट क्या था? 1 लाख था कि 2 करोड़? 2 करोड़। 2 करोड़ भी कैसा? 1 टू 1 के सब जन टू 1, सब जन टू 1। तो सब जन टू 1 मतलब ये देखो, सब जन पी क्यू आर को दे रहे, लेकिन सब जन टू पी क्यू आर मतलब खाली 1 टू 1 मत देखना। सी फर्स्ट वाला होता है तो M N O to P Q R, M N O to P Q R, वो 1 लाख देखना है। लेकिन ये सेकेंड वाला EQUALIZATION LEVY में मैंने क्या बोला था? 1 टू 1 के सब जन टू 1, सब जन मतलब एम एन ओ जैसे ऐसे कितने सारे जन होंगे? 2 पी क्यू आर, ये 2 करोड़ और मोर होना चाहिए। और वो लिखा था सब में, दिखाऊं ये देखो क्या लिखा था, gross receipt from provision of such services, मतलब ऐसी टाइप की सर्विसेज का टोटल दिया है। जैसे एमएनओ जैसे कितने लोग होंगे ना, तो सबका टोटल 3 करोड़ है, मतलब 2 करोड़ और मोर है। तो सेकेंड वाला EQUALIZATION मस्त फिट हो गया है ना, तो इसमें 2% वाला EQUALIZATION LEVY आएगा। अगला ट्राई करो, एमएनओ का पी इंडिया में है लेकिन पीक्यूआर का पी नहीं है। मतलब ये देखो, ये विद पी है और ये विदाउट पी है। और फर्स्ट वाले में था ही क्या कि पेयर, फर्स्ट वाले में बताओ एडवर्टीजमेंट, फर्स्ट वाले एडवर्टीजमेंट में क्या था, पेयर रेसिडेंट और विथ पी। तो देखो इधर रेसिडेंट तो नहीं है बट विथ पी है। रेसिडेंट क्यों नहीं है, ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, ये सब दूसरी कंट्री के लोग हैं और अभी इन लोग क्या कर रहे हैं, इसको विद पी बना रहे, सॉरी गलती से लिखा एनआर विद पी बना रहे, और एनआर विद पी ने अगर ऐड करवाया ना और सामने receiver is NR without P, तो फर्स्ट वाले फिट हो रहा है। मैं बता ना बेस्ट है ना पेयर रिसीवर करके याद कर, टेक्निक याद रखो मेरे। तो पहले ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट में payer resident NR with P, receiver NR without P, वो 6% 1 टू 1 1 लाख। दूसरे वाले ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट में क्या है, पेयर भी एनआर विदाउट पी, रिसीवर भी NR without P, online advertisement 1 to 1 1 lakh के सब जन टू 1 वन, सब जन टू 1 जन 2 करोड़ और मोर, टारगेटिंग इंडियन कस्टमर। तो सी ये वाले में, सेकंड वाले में तो अपना कौन सा बैठ रहा है, 6% वाला बैठ रहा है, तो इधर 6% लिख देता हूं। अब ट्राई करना थर्ड वाला, PQR as a P in India, मतलब ये जो कमाने वाला है ना, कमाने वाला उसका पी है विथ पी।
इसका भी फ्री होना चाहिए विदाउट ना ये आएगा।
अरे अपने सब में क्या था,
विदाउट NR.
Receiver non Without.
अपने हर EQUALIZATION LEVY में कमाने वाला विदाउट पी चाहिए। सब जगह दिखा दो, तुम लोगों को भरोसा नहीं तो देखो सब जगह चेक कर लेना, हर एक में देख लेना। इधर भी देखो कमाने वाला विदाउट पी है, ओके। फिर ये देख लो अमेज़न के प्लेटफॉर्म में भी कमाने वाला विदाउट पी है, और वो जो दूसरा ऑनलाइन उधर भी कमाने वाला विदाउट पी है। तो सी पूरी EQUALIZATION LEVY की बुनियादी क्या है, ये देख चैप्टर का हेडिंग में ऐसा लिखता हूं, बिजनेस कमाने वाला विदाउट पी होना चाहिए। लेकिन इधर, इधर तो उधर ही लफड़ा हो गया है। देखो क्या कर दिया इन लोग ने, कमाने वाला, कमाने वाला पीक्यूआर है ना, वो अगर विथ पी हो गया तो, तो बोलना चाहिए भाई इसके लिए तो EQUALIZATION LEVY है ही नहीं, ये रेगुलर इनकम टैक्स में आएगा, it will come in regular income tax. तो ना तो 2% ना 6%, क्या बोलना चाहिए, रेगुलर इनकम टैक्स।
बिकॉज उनका इंडिया में पी है तो इंडिया में सादा इनकम टैक्स ही भर देंगे। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन था। सी EQUALIZATION LEVY का है ना, तुमको आंसर का ढांचा बता देता हूँ। पहले ना प्रोविजन लिखो, फिर अपना जजमेंट दो। Provision and then give your judgement with reasoning. तो सी मैंने तुमको प्रोविजन लिखने का स्टैंडर्ड स्टाइल बता दिया है। जितने भी क्वेश्चन है ना मैंने उसमें प्रोविजन ऐसे ही लिखे हैं, मैंने आंसर को यूनिफॉर्म रखा है। कोई भी EQUALIZATION LEVY का क्वेश्चन आओ ना, पहले प्रोविजन लिखो। तो सी दो EQUALIZATION LEVY है तो दोनों के प्रोविजन एग्जाम में कैसे लिखोगे? मैंने भी बहुत सिंपल सिंप्लीफाई कर दिया लैंग्वेज। ये देखो, वो जो 6% वाला पहला EQUALIZATION LEVY है ना, उसको सेक्शन 165 बोलते हैं, और जो 2% वाला दूसरा EQUALIZATION LEVY है ना, उसको 165 ए बोलते हैं। तो सी फर्स्ट वाले के लिए लिखने का स्टाइल क्या होना चाहिए? This is attracted if following conditions are satisfied. Conditions क्या है? Transaction should be of online advertisement और अदर स्पेसिफाइड सर्विस। एक्चुअली लॉ में online advertisement and other specified service भी लिखा है, जो अभी तक स्पेसिफाई नहीं किया है। फिर पेयर कौन होना चाहिए? रेसिडेंट और एनआर विथ पी। रिसीवर कौन होना चाहिए? एनआर विदाउट पी। ये 6% वाले के लिए। और अमाउंट 1 लाख और सॉरी मोर देन 1 लाख। अरे बराबर है, पहला वाला एकदम फर्स्ट वाला EQUALIZATION LEVY। सी जिस तरह से मैं बोल रहा हूँ वैसे लिखा है इधर देखो, पेयर रिसीवर अमाउंट और ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट। फिर दूसरे EQUALIZATION LEVY के लिए कैसा लिखना चाहिए? अरे मैंने अपने ओन लैंग्वेज में ड्राफ्ट किया था कि सिंपल वे में तुम लोग याद कर सको, क्योंकि एग्जाम में प्रोविजन लिखे भी का डायरेक्ट कंक्लूजन दोगे मार्क्स नहीं मिलेगा। मैंने आईसीएआई के सब पास्ट पेपर देखे, इन लोग पहले EQUALIZATION LEVY का पूरा प्रोविजन लिखते हैं, और इन लोग तो जिस तरह से लिखते हैं ना, ये आंसर का साइज बहुत बड़ा हो जाता। मैंने उसको एकदम ऐसा रखा है विदाउट डिफीटिंग द प्रोविजंस। तो पहले प्रोविजन लिखना है। तो इसका सेकेंड वाले का लिखने का स्टाइल क्या होगा, देखो, this is attracted if following condition are satisfied. ये देखो, e commerce operator NR without P, वो अमेज़न का याद रखो। प्रोडक्ट भी किसका होना चाहिए? एनआर विदाउट पी। देखो, ऑपरेटर भी एनआर विदाउट पी, प्रोडक्ट भी एनआर विदाउट पी का, कस्टमर इंडियन होने चाहिए। और अमेज़न की ड्राइंग की तरफ मेरा इशारा है ना, ये वाला।
बराबर। तो वो हिसाब से लिखा है मैंने। लेकिन बाद में total consideration of such e commerce supply service, मतलब ये वन टू वन है कि सब जन टू वन, सब जन टू वन, वो टू करोड़ और मोर होना चाहिए। ये एग्जाम में लिख दो। फिर बाद में ना ये टू परसेंट वाले में एक और EQUALIZATION LEVY वाले में दो N R without P online, तो उसके लिए मैंने देखो इधर एस्ट्रिक मार्क करके लिखा है, पढ़ो क्या लिखा है, EQUALIZATION LEVY अंडर 165 ए मतलब सेकंड वाला is also applicable on sale of advertisement targeting Indian customer और sale of data collected from Indian customer where the receiver as well as payer both are NR without P. अरे मतलब इतने में मैंने पूरा EQUALIZATION LEVY का समरी लिख दिया है। एक्चुअली एग्जाम में अपने वो सब लिख के आ जाने का, लेकिन हाँ अगर तुमको लगा ना क्वेश्चन में इसका कुछ डाला ही नहीं है तो ये मत लिख के आना। अपने सम में तो ये देख दो परसेंट का भी नॉलेज बताना पड़ रहा है, सिक्स परसेंट का भी नॉलेज बताना पड़ रहा है, तो अपने दोनों के प्रोविजन लिख के आएँगे। लेकिन अगर मान लो क्वेश्चन खाली सिक्स परसेंट EQUALIZATION LEVY पे है ना, तो अपने खाली इतना ही लिखेंगे, फिर जबरदस्ती एक्स्ट्रा मत लिखना, फिर इसकी जरूरत नहीं है। तो ये हर क्वेश्चन की शुरुआत में छाप दो पहले, फिर जो अपनी भाषा में लिखना लिखो अच्छी तरह से। आंसर तो क्या बच्चों का आता ही होता है आधे टाइम, लेकिन फ्रेम कैसे करना है तो उसका फ्रेमिंग हमेशा ऐसे करोगे, ओके। और सी इधर इंडियन कस्टमर का डेफिनेशन भी देना पड़ेगा। इंडियन कस्टमर का मतलब ये है, तो ये जो स्टार्टिंग का पार्ट है ना, ये स्टैंडर्ड टेम्पलेट बना दो, हर सब में छाप के आ जाना। फिर बाद में मैं ये सब रीड नहीं करा रहा हूँ, ये तो आपने डिस्कस कर लिया ना। केस वन में अपना आंसर क्या निकला था, two percent six percent regular income tax, याद रखना टू सिक्स रेगुलर, टू बराबर चेक करो राइट किया है, सिक्स केस टू में, और लास्ट वाले में तो EQUALIZATION LEVY अट्रैक्ट ही नहीं होता। खत्म हो गया एक सम। फिर डायरेक्टली मैं इस सम पे आ रहा हूँ, ये देखो ये वाला ट्राई करते हैं, मजा आएगा। Question four, question four try करना। सुनो मैंने क्या किया, सुनो ना, ये पास्ट पेपर के क्वेश्चन को बेच लिया है और इसमें मैंने कुछ एक्स्ट्रा एडिशंस कर दिए ताकि ये मास्टर प्रॉब्लम बन जावे। करो, बेस आईसीएआई का क्वेश्चन नहीं है, बट इसके अंदर एक्स्ट्रा चीजें दूसरे एग्जाम्स की डाल के एक एग्जॉस्टिव सम बना दिया। पढ़ो, Olio incorporation e commerce operator incorporated in China has no physical presence in India, मतलब it has no permanent establishment in India. तो चाइना की कंपनी एनआर विदाउट पी लिखा है, ओके। तो ये देखो इधर मैंने क्या लिखा है, पढ़, ओलियो जो ई कॉमर्स ऑपरेटर है ये एनआर विदाउट पी, ओके। फिर बाद में क्या लिखा है, details of e commerce supply और सर्विस। सी कभी भी ऐसा sale of goods, sale of goods वो सब ट्राई करते हैं ना, तो वो जनरल वाला EQUALIZATION LEVY, एडवर्टीजमेंट वाला नहीं है। सी एडवर्टीजमेंट में तो मैंने कैसे सिखाया, पेयर रिसीवर देख, पेयर रिसीवर, और जनरल गुड्स एंड सर्विस बेचते तो क्या बोला था बताओ, देखना मत पहले, जिसका वेबसाइट है वो एनआर विदाउट पी, जो अमेज़न का ड्राइंग, और जिस पे उस पे जो माल बिक रहा है वो भी एनआर विदाउट पी, कस्टमर देसी होने चाहिए। तो NR without P, NR without P, customer desi, okay, याद रखना। तो इधर ई कॉमर्स ऑपरेटर तो एनआर विदाउट पी है। अब देखो गुड्स किसके किसके बिक रहे हैं, sale of goods owned by Olio incorporation to person using IP address of India. तो सी वेबसाइट किसका है, एनआर विदाउट पी, माल किसका बिक रहा है, उसी का बिक रहा है, और वो तो एनआर विदाउट पी है ना। तो देखो माल भी, ये देखो गुड्स ओन्ड बाय ओलियो, ओलियो मतलब वो भी एनआर विदाउट पी। तीसरी कंडीशन क्या थी, कस्टमर देसी होने चाहिए। तो कस्टमर कौन है, person using IP address of India. ले ये तो इंडिया के कस्टमर है, तो पूरा फिट हो गया, ओके। तो इसमें आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। मैं तुमको पहले ही बता दूं, सब में क्या पूछा है, EQUALIZATION LEVY कंप्यूट कर, कंप्यूटेशन का सम है। अगला वाला ट्राई करो, sale of goods owned by Olio incorporation to non resident. तीन कंडीशन बोल, रिपीट करूंगा चलेगा, रट जाएगा। वेबसाइट वाला एनआर विदाउट पी, जिसका माल बिक रहा है वो भी एनआर विदाउट पी, कस्टमर देसी होना चाहिए। तो सी वेबसाइट वाला एनआर विदाउट पी, जिसका माल बिक रहा है वो ओलियो का ही है, वो भी एनआर विदाउट पी, लेकिन कस्टमर देसी नहीं है ना, नॉन रेसिडेंट है। और देसी कस्टमर मतलब या तो रेसिडेंट हो या रेसिडेंट नहीं तो इंडिया का आईपी एड्रेस तो यूज करे, लेकिन ये तो आईपी एड्रेस भी इंडिया का यूज नहीं कर रहा है, तो देसी कस्टमर नहीं है, तो EQUALIZATION LEVY क्रॉस नहीं आएगा। क्रॉस किए बराबर किए। फिर Sale of goods owned by Ziplo, Japanese company having P in India, 1 crore. वापस रिपीट करो कंडीशन, जिसका वेबसाइट है एनआर विदाउट पी, जिसका माल बिक रहा है वो भी एनआर विदाउट पी, कस्टमर देसी। तो सी इधर वेबसाइट तो ओलियो का ही पूरे सब में है ना, और माल किसका बिक रहा है? जिप्लो का। लेकिन जिप्लो का पी है इंडिया में, तो अटक गए ना। मैंने क्या ना, जिसका प्रोडक्ट बिक रहा है ना वेबसाइट पे वो भी एनआर विदाउट पी चाहिए, लेकिन इधर जिप्लो जापानीज कंपनी है and having a P in India, तो प्रोडक्ट के मामले में फेल हो गया। फिर कोई बोला कस्टमर, कस्टमर का क्या करना है, वो कंडीशन सेटिस्फाई हुई तो भी क्या हो जाएगा, वेबसाइट पे तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, तीन कंडीशन है, तो दूसरी कंडीशन में अटक गए ना, जिसका माल बिक रहा है वो एनआर विदाउट पी नहीं है, तो कस्टमर देसी होके भी क्या कर लेंगे, तो ये बाहर हो गया। एक सेकंड, अरे क्या हो गया, क्रॉस किया देखो मैंने बाजू में। फिर अगला वाला ट्राई करो, सेल टू इंडियन रेसिडेंट्स, देसी कस्टमर को बेचा है, क्या बेचा है? Cosmetics owned by KT limited, a Swedish company having P in India for sale of footwear. Condition क्या था बोलना पड़ेगा, प्रोटोकॉल है। वेबसाइट किसका? एनआर विदाउट पी, जिसका माल बिक रहा है वो भी एनआर विदाउट पी चाहिए ना, और कस्टमर देसी। तो इधर माल किसका बिक रहा है? ये दो केटी का। क्या माल बिक रहा है? कॉस्मेटिक्स। कॉस्मेटिक्स के लिए उसका इंडिया में पी है क्या? ये दो पी तो है इंडिया में, लेकिन फॉर फुटवेयर, फुटवेयर का पी है, लेकिन वेबसाइट पे फुटवेयर बिक रहा है कि लिपस्टिक? कॉस्मेटिक मतलब <laughs> वेबसाइट पे तो कॉस्मेटिक बिक रहा है ना, तो वेबसाइट पे जो माल बिक रहा है उसका कोई भारत में पी है क्या? नहीं ना। कोई बोले सर लिखा ना पी, अरे बट फुटवेयर का है, फुटवेयर छोड़ अपने को कॉस्मेटिक लोग, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट के लिए केटी का इंडिया में पी है क्या? नहीं, तो विदाउट पी हो गया, मतलब product is NR without P वाला। तो सेकेंड कंडीशन सेट हुआ, कस्टमर देसी होना चाहिए, कस्टमर हाँ देसी लिखा है, इंडियन रेसिडेंट, फिट हो गया यार। टेल मी, अगर ये कॉस्मेटिक जो वेबसाइट से बिक रहा है उसी का इंडिया में पी होता तो, अरे कॉस्मेटिक बिक रहा है और कॉस्मेटिक का इंडिया में पी होता तो, तो प्रोडक्ट लफड़े वाला हो गया ना, एनआर विद पी वाला प्रोडक्ट हो जाए, तो कंडीशन फुलफिल नहीं होती है, तो ये वाला आएगा। फिर सी ये सब है ना गुड्स ट्रांजेक्शन थे, हाँ, goods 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 goods, cosmetic था ना, गुड्स था ऐसा। अब है ना दो सर्विस ट्रांजेक्शन है, दोनों में है ना मैं तुम लोग की कन्वीनियंस के लिए कुछ कर रहा हूँ, सिंपल हिंट दे दिया है। ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट, ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट, पहले देखना मत, देखे बगैर बताना। ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट का रूल क्या है, अगर पेयर रिसीवर दोनों एनआर विदाउट पी है तो 2% वाला आएगा, टारगेटिंग इंडियन कस्टमर और सब जन टू एक जन 2 करोड़ और मोर। ओके, तुम लोग को सर्विस मिलती है तो पैसा देते हो ना, क्या यूट्यूब के लेक्चर का नहीं दे रहे हो? <laughs> सुना नहीं रहा हूँ। <laughs> एक बात है, जिसको सर्विस मिलती है वो पैसा देता है ना, तो इधर सर्विस किसको मिली है, किसको मिली है? अरे निकलो बाहर हो एग्जाम्पल से। <laughs> सर्विस किसको मिली है? पर्सन रेसिडेंट, तो ये पेयर हो गया, तो रेसिडेंट पेयर है। और पैसा किसको दिया होगा? ओलियो को, वो एनआर विदाउट पी। तो मैंने क्या होता, अगर पेयर रेसिडेंट है और एनआर विद पी और सामने वाला एनआर विदाउट पी, तो फर्स्ट वाला 6% वाले में आएगा। ये 6% का माहौल बन गया है। एक सेकंड मैं इधर लिख देता हूं पेयर, तो माहौल 6% का बना है, लेकिन 6% में क्या है, 1 लाख से ज्यादा होना चाहिए। देखो क्या लिखा है, व्हेन अमाउंट ऑफ बिल और aggregate amount of bill, aggregate मतलब पूरे साल का, to a recipient of to a, अ मतलब एक जन, to a recipient, a bill कौन बना रहा है? ओलियो, ओलियो एक है, और सर्विस जिसको मिली वो भी अ लिखा, अ, अरे समझ रहे कि नहीं क्या बोल रहा हूँ, अ रिसिपिएंट मतलब सब जन का बोला है कि एक जन का, एक जन का, तो एक जन को जो पैसा बिल किया है वो कितना है, it does not exceed 1 lakh पर रिसिपिएंट। तो मतलब 1 लाख नहीं हुआ, अपने को 6% में क्या चाहिए, 1 जन टू अनदर जन, जन टू जन 1 लाख से ज्यादा होना चाहिए, लेकिन इधर 1 जन टू अनदर जन 1 लाख से ज्यादा नहीं हो रहा है। इधर क्या लिखा है, डज नॉट एक्सीड 1 लाख, तो यार अपना 6% नहीं बन पा रहा है। लेकिन अगर 6% नहीं बन पाया ना तो जनरल 2% में ट्राई मार सकते हैं। वो 2% वो एनआर विदाउट पी, एनआर विदाउट पी वाला ऑनलाइन ऐड नहीं, अमेज़न वाली ड्राइंग में भी डाल सकते हैं इसको।
इसके अंदर जनरल वाला कैसे लगेगा बताओ? वो जनरल EQUALIZATION LEVY जो 2% उसमें कंडीशन क्या था बताओ, गिनो ना तीन condition, website NR without P, product NR without P, customer desi. तो सी वेबसाइट ओलियो का NR without P, product online advertisement का है, वो ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट ओलियो वाले ही कर रहे हैं ऐड, वो भी NR without P. See the product is advertisement, in fact product नहीं सर्विस है ना। एनआर विदाउट पी वेबसाइट वाला है ओलियो, और ओलियो का प्रोडक्ट एडवर्टीजमेंट है, वो भी तो ओलियो का ही प्रोडक्ट है, वो भी एनआर विदाउट पी। और वो प्रोडक्ट के मजे कौन ले रहा है? देसी कस्टमर। ये देख मजे कौन ले रहा है? देसी कस्टमर। अरे मतलब वो जनरल EQUALIZATION LEVY में भी तो फिट हो रहा है ना। कोई बोले नहीं सर एडवर्टीजमेंट है। सी वो जो अमेज़न की मैंने ड्राइंग बताई थी ना, अमेज़न की ड्राइंग में ना, अमेज़न के प्लेटफॉर्म पे कोई भी गुड्स और सर्विस हो सकता है, तो शायद अमेज़न वाले एडवर्टीजमेंट सर्विसेज भी बेच रहे होंगे, आओ एडवर्टीजमेंट सर्विसेज ले लो हमसे, तो सर्विस भी तो हो सकता है ना, लेकिन एडवर्टीजमेंट सर्विस दूसरे कहीं फिट नहीं होना चाहिए। ओके, तो सी ये एग्जाम का ही पॉइंट है, तुम लोग को जो लोग पास्ट पेपर पहले देखे आइडिया होगा। इनफैक्ट मैंने रिवीजन लेक्चर में तुम लोगों को करवाया भी था, रिवीजन के सेशन में था रैपिड रिवीजन, उसमें सम दिखाया था ऐसा मैं, ठीक है। तुम लोग को कहाँ याद रखता है मेरे साथ बिताया हुआ वक्त। तो इधर ये 2% वाला EQUALIZATION LEVY बैठ रहा है, 2% वाला।
बट ये sale of goods and services.
हाँ, ये sale of goods and service में आ गया। जो टिपिकल ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट का मैं जो बता दूं वो नहीं, जनरल गुड्स एंड सर्विस के दायरे में आ गया, और वो जनरल वाले का 2% देता वो। ओके, और कंडीशन भी जो जनरल वाले में तीन कंडीशन तीनों सेटिस्फाई हुए, वेबसाइट एनआर विदाउट पी का प्रोडक्ट भी एडवर्टीजमेंट उसी का है एनआर विदाउट पी, और प्रोडक्ट का जो कस्टमर है वो इंडियन कस्टमर है, ये दो पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया जिसके लिए एडवर्टीजमेंट कर रहे हो कस्टमर हो गया ना वो।
वो टू सी आर वाला
हाँ, टू सी आर वाला देखना पड़ेगा ना, वो तो देखेंगे ना, वो तो, वो तो ओलियो का ओवरऑल देखना पड़ेगा।
हाँ।
अरे तो 2% वाले तो बहुत है, ये देखो, ये देखो एक से ना,
हाँ, वो सेक्शन
ये देखो 2% वाला कौन सा कौन सा है, जल्दी देख, मैं देखो क्या कर रहा हूँ, जल्दी देख।
अभी क्या है? Point seven
2% वाले कितने जमा हो गए, कितने जमा हो गए 2% वाले? अरे वो 2% वाले सब एग्रीगेट करना पड़ता है। मैंने कहा एक जन टू दूसरा जन के सब जन टू एक जन,
पॉइंट थ्री
सब जन टू एक जन, ऐसे सब ट्रांजेक्शन। बड़ा ओलियो को एक सिंगल एंटिटी मान के देखना है, लेकिन ओलियो को ऐसे जितने भी अमाउंट्स मिले सब 2 करोड़ और मोर होना चाहिए। खत्म नहीं हुआ है सम, क्या टोटलिंग कर रहे हो, सम तो खत्म होने दो।
चल रहा है अभी समय, एक और पॉइंट बचा है। ये देखो ये क्या है, service provided to non resident by way of sale of online advertisement targeting resident Indian customer. See वो जो दूसरा वाला ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट क्या बोला था, पेयर भी एनआर विदाउट पी, रिसीवर भी एनआर विदाउट पी। तो मालूम है मैंने अभी अभी डायलॉग मारा था, जिसको सर्विस मिलती है वो पेयर होता है ना। सर्विस किसको मिल रही है? नॉन रेसिडेंट को मिल रही है, तो इसको सर्विस मिली है तो इन लोग ने पे किया होगा, तो ये पेयर है। हाँ, इसका पी का कुछ स्टेटस नहीं दिया है। कभी भी क्वेश्चन में सिर्फ एनआर दिया, ऑलवेज विदाउट पी होता है। कि एनआर बाहर के लोग हैं तो बाहर के लोग तो बाहर ही बसे हुए होते हैं, बाय डिफॉल्ट अज्यूम करने का विदाउट पी। तो ये देखो payer non resident without P, without P लिखा नहीं लिखा अज्यूम। और ये पैसा किसको मिल रहा है? ओलियो को, ओलियो ऐड कर रहा है, वो भी एनआर विदाउट पी। और दो एनआर विदाउट पी मिल जावे और ऑनलाइन ऐड होवे जिसमें टारगेट इंडियन कस्टमर है तो टू परसेंट वाले में आएगा। और टू परसेंट वाला का ना एग्रीगेशन में देखते हैं, वो पर ट्रांजेक्शन पर पार्टी नहीं ऐसा, तो ये टू परसेंट वाले में आएगा। तो टू परसेंट वाले कितने जमा हो गए? पॉइंट सत्तर करोड़, हम्म, पॉइंट पचास करोड़, हम्म, फिर
सेवेंटी लैक्स आएगा ना सर इसमें? सर मैंने वन लाख, मैंने वन लाख पहले किया था।
ये सेवेंटी लैक्स है। सी वन लाख तो क्या बोल रहे हो, हर जन एक लाख से कम की ऐड करवा रहा था वो।
इंडिविजुअली
हाँ सी ये वन लाख तो क्या बोल रहे थे इन लोग, वन लाख वो सिक्स परसेंट वाले में नहीं फिट हो रहा है ऐसा बोलना चाह रहे थे। अरे मतलब ये ओलियो में सुनो एक्चुअली क्या होगा, सुनो ना इधर, ये वाला था ना जो रेसिडेंट लोग ऐड करवाई, ऐसे हजारों रेसिडेंट होंगे, सबने ओलियो से ऐड कराई छोटी छोटी, लाख से कम, लाख से कम, लाख से कम। ओलियो में सुन हजारों लोगों ने ऐड दी और हर जन लाख से कम की दी, हर जन लाख से कम, हर जन लाख से कम, तो हर जन सिक्स परसेंट से छूट गया। और ऐसे हर जन लाख से कम, हर जन, हर जन, हर जन, ऐसे कितने जन, सत्तर लाख टोटल आ रहा है। अरे सत्तर लाख कळलं की नाही? कळलं?
कळलं.
हाँ
आज समजलं मला आज
हाँ हाँ हो हो सांगायचं हो। <laughs> तो सेवेंटी लैक्स ऐसा है।
हो.
तो एक्चुअली ये डज नॉट एक्सीड वन लाख तो क्या बोल रहे हैं, ओलियो को जितने भी जन ने ऐड किया ना सब एक लाख से कम, एक लाख से कम, लेकिन ऐसे कितने जन हुए तो सबका टोटल सत्तर लाख। और अपने टू परसेंट में लेते हो तो एग्रीगेशन पूरा कर दे पूरे साल का, तो मार ले टोटल होता है तो उससे ये
टू पॉइंट वन
ये था, ये ये था, ये ये था, ये ये था, ऐड करो कितना होता, दो करोड़ या ज्यादा आ रहा है ना, तो EQUALIZATION LEVY आएगा। सी कंडीशन भले फुलफिल हो रही थी, टू करोड़ भी तो होना चाहिए ना, तो इसका
नहीं होता ना तो वो वाला जो सेकंड लास्ट वाला पॉइंट था उसमें फिर हम नहीं लगा नहीं लगा।
किसी में भी नहीं आता। सी टू परसेंट अट्रैक्ट करने के लिए टू करोड़ होना चाहिए। दो ही EQUALIZATION LEVY, छह वाला टू वाला, छह को अट्रैक्ट करना है तो वन लाख क्रॉस होना चाहिए पर पर्सन टू जन टू जन, है ना। टू परसेंट को अट्रैक्ट करना है तो टू करोड़ होना चाहिए, सिंपल एज दैट। और ये सारे टू परसेंट वाले तो बने ना, तो सारों का टू करोड़ होवे तो मतलब है। तो सी इधर है ना, मैंने क्या बोला, आंसर कैसे लिखते पहले प्रोविजन लिखो, और प्रोविजन देखो मैंने सिक्स परसेंट वाला भी लिखा है, जबकि पूरे सम में टू परसेंट टू परसेंट ही बना, लेकिन एक जन है ना, एक जगह है ना, सिक्स परसेंट से बचते बचते रह गया ना, मतलब सिक्स परसेंट में आते आते रह गया ना, इसलिए मुझे सिक्स परसेंट की भी थियरी लिखनी पड़ी। नहीं तो मैंने क्या सिखाया है, सिक्स परसेंट की थियरी कब लिखो, जब नॉलेज सिक्स परसेंट का लग रहा हो, और टू परसेंट जब टू परसेंट का नॉलेज लग रहा हो। बट ये तुम लोग देखना, मैंने हर सम में ना स्टैंडर्ड फॉर्मेट रखा है, इतना तुम लोग रट ही लेना, हर एग्जाम में छाप के आ जाओ ऐसा, हर सम में EQUALIZATION LEVY के। फिर कंप्यूटेशन पूछा तो स्टेटमेंट बनाया है, ये तो अपन कर लिए थे ना, आ भी गया था, खत्म हो गया सम, हो गया ना ये। अभी पढ़ा नहीं रहा हूँ ये सब यार, यही सब तो है, सबको टोटल करके अपने कैलसी पे निकाले थे मेरे साथ तुम लोग, टू करोड़ टेन लैक्स और टू परसेंट उस पर EQUALIZATION LEVY आएगा।
सर हम फाइनल रेट पे मतलब आपका आना अपना टू परसेंट नहीं आवे सेस वगैरह नहीं।
हाँ सी कितने लोग को डाउट है सर इस पे सरचार्ज सेस नहीं, सरचार्ज और सेस रेगुलर इनकम टैक्स में होता है, ये EQUALIZATION LEVY एक स्पेशल दुनिया है और इसमें सरचार्ज सेस वगैरह नहीं होता। ओके, लेकिन अच्छा है पूछते हैं, ये मिस्टेक होती है, हाँ? है ना। हाँ टीडीएस वीडीएस होता है अलग चीज़ है ना, टीडीएस इनकम टैक्स की दुनिया में आता है वो सब, ये EQUALIZATION LEVY इनकम टैक्स की दुनिया से अलग है। फिर जल्दी देखो जल्दी, ये हो गया। फिर लुक हियर, दो जोरदार सम लिए सब आईसीएआई के यहाँ। क्वेश्चन सिक्स देखना, मैं फर्स्ट के बाद डायरेक्टली फोर्थ पे आ गया था, देखा था, फर्स्ट के बाद सीधा फोर्थ पे आ गया, अभी सिक्स्थ पे जा रहा हूँ, सिक्स्थ और सेवेंथ करूंगा, सिक्स्थ करो फटाफट।
एक बात बताओ, मैं लिख के देता हूँ, EQUALIZATION LEVY में मैंने जो पढ़ा उसके बाहर से कुछ डालना पॉसिबल ही नहीं है, फिक्स्ड है। मैं बोला लिटरली रट लेना चाहिए। ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट में दो ट्रांजेक्शन रट लो, एक में पेयर रेसिडेंट और एनआर विद पी और रिसीवर एनआर विदाउट पी, दूसरे में तो दोनों NR without P but target Indian customer. और जनरल वाले में तीन कंडीशन बोली थी, प्लेटफॉर्म एनआर विदाउट पी का जिसका माल भी है वो भी एनआर विदाउट पी, कस्टमर देश से। इसके बाहर से इन लोग के कुछ है ही नहीं बनाने के लिए। ये ट्राई करना, सो, सम देखो दिखने में डरावना लगेगा, लेकिन यू विल फील कुछ नहीं है, यही प्रोविजन यूज करना है। शांति से पढ़ो क्या लिखा है। Kiwi incorporation, a company based in USA, engaged in manufacturing and selling mobile phones globally. It sells each mobile phone for 2000 US dollars. मतलब ये यूएस की कंपनी है। पहले मैं बता दूं तुम लोगों को तीन कंपनियों के बारे में कुछ बोला गया है। कीवी यूएसए की कंपनी है, फिर अल्फा का क्या बोला है, another company based in USA, ये भी यूएसए वाला है, लेकिन ये क्या करता है, owns and manages a website, ये वेबसाइट वाला है, ई कॉमर्स ऑपरेटर बोलते हैं इसको। नहीं, वेबसाइट देखती 2% नहीं बोलना चाहिए, वो 6% में भी ऐड तो ऑनलाइन ही हो रही है ना, तो उधर भी वेबसाइट होता है। 6% वाले में अपने देसी लोग जो ऐड करवाते हैं वो भी ई कॉमर्स ऑपरेटर्स ही करवाते हैं ना। आज मैं शिरीष व्यास इंडिया वाला रेसिडेंट गूगल में ऐड करवा तो गूगल का भी तो वेबसाइट है ना, तो वेबसाइट से 2% जज नहीं करना चाहिए। वो तो पूरे EQUALIZATION LEVY में जो टारगेट हो रहा है वो वेबसाइट वाले लोग ही है, ऑनलाइन वाले। फिर क्या लिखा है, it manages a website which acts as a market place for buying and selling goods. मतलब उसकी वेबसाइट में माल बिकता है एंड ऑल्सो एडवर्टीजमेंट होस्ट होती है। अरे मतलब जोरदार वेबसाइट है, इसकी वेबसाइट पे माल भी बिकते हैं, गुड्स भी बिकते हैं, एडवर्टीजमेंट्स भी होती है। ओके, फिर Gamma incorporating UK, it is engage in manufacturing printers. तो देखो क्या क्या पढ़ा, कीवी यूएसए की कंपनी, अल्फा यूएसए की कंपनी, गामा यूके कंपनी। ये देखो यूएसए, यूएसए, यूके है ना, और उसमें मैं इसको भी अंडरलाइन कर देता हूँ, ये वेबसाइट वाला है, ई कॉमर्स ऑपरेटर। एक काम कर दो, सम का है ना, डायरेक्ट लास्ट लाइन एक बार पढ़ लो ना।
क्या लिखा है?
दस
Kiwi Alpha Gamma does not have, do not have any P in India, मतलब किसी का भी इंडिया में पी नहीं है। मतलब ये जो कीवी अल्फा गामा तीनों का इंडिया में पी नहीं है और तीनों फॉरेन के मतलब एनआर है, तो इसको क्या बोलते हैं? एनआर विदाउट पी। ये देखो मैंने क्या लिखा है, ये सब करके रखा है तुम्हारे लिए। देखो दिखा NR without P, NR without P, NR without P, तीन बार क्यों लिखा है? कीवी अल्फा गामा के लिए। ये क्लियर है? अब देखते क्या हो रहा है। EQUALIZATION LEVY की बात तो कब बनेगी? जब कुछ माल बेचो या ऐड करो। वैसा अभी तो कुछ आया नहीं, आएगा। पढ़ो क्या लिखा है। During the previous year 23-24 Kiwi incorporation sold, देखो माल बेचने का बात आया, 80,000 मोबाइल फोन कीवी ने बेचा, क्योंकि देखो तुम लोगों को याद दिला देता हूँ, कीवी का मोबाइल का ही धंधा है, गामा का किसका धंधा है? प्रिंटर का। अल्फा क्या करती है? वो तो वेबसाइट बना के रखी है। अल-, वेब, अल्फा वाले तो क्या है, फैसिलिटेटर है, वेबसाइट बना के रखा है उन लोग ने खाली। और प्रोडक्ट मोबाइल फोन किसका है? कीवी का। प्रिंटर किसका प्रोडक्ट है? गामा का। लेकिन अपने को जो टेबल दिया है ना, वो मोबाइल फोन का ही दिया है, लिखा है ना। और याद रखना मोबाइल फोन कीवी का ही प्रोडक्ट है। पढ़ो क्या लिखा है। Platform through which mobile phones are sold, customer to whom mobile phones are sold, number of mobile phone sold. तो टेल मी, पहले तो ये चेक करो कि एडवर्टीजमेंट का बात हो रहा है कि जनरल गुड्स है। अरे मैंने बताया ना, एडवर्टीजमेंट होता तो पेयर रिसीवर से चेक करते और जनरल गुड्स है तो तीन कंडीशन चेक करते। कौन सी तीन condition? Website NR without P, जिसका माल बिक रहा है वो भी NR without P, customer Indian होना चाहिए। ये जनरल गुड्स एंड सर्विस हुआ तो, और एडवर्टीजमेंट हुआ तो पेयर रिसीवर करके देखना चाहिए। ओके, ऐसा दो क्यों कर रहा हूँ? दो ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट के पॉइंट्स। तो ये तो जनरल है, तो चेक करते हो एक एक करके, करो स्टार्ट। जनरल में तीन कंडीशन क्या थी? वेबसाइट,
वेबसाइट प्रोडक्ट और
प्रोडक्ट और कस्टमर। वेबसाइट किसका होना चाहिए? एनआर विदाउट पी। तो ये तो प्लेटफॉर्म वाला वेबसाइट, ये किसकी है? अल्फा की, वो तो एनआर विदाउट पी है, बोला ही है। और माल किसका बिक रहा है?
माल की
अरे वेबसाइट देखते फिर माल किसका, कीवी का बिक रहा है मोबाइल, वो भी एनआर विदाउट पी है।
विदाउट
अरे अपने सभी तो एनआर विदाउट पी है ना इधर। तो ये देखो वेबसाइट अल्फा का एनआर विदाउट पी, माल किसका बिक रहा है, एक सेकंड थोड़ा नीचे करना, माल किसका बिक रहा है? कीवी का, वो भी एनआर विदाउट पी। कस्टमर देसी होना चाहिए। कस्टमर कौन है? ये दो कस्टमर का रेसिडेंट इन इंडिया, ये सब सेट हो गया, मजा आ गया, हो रहा है सेट। किसमें सेट हो रहा है?
सेकंड वाला जनरल
वो 2% वाले जनरल में।
बराबर। लेकिन सी टू परसेंट वाला है ना, टू करोड़ और मोर होना चाहिए, देखना पड़ेगा। लेकिन वो पर एक जन टू एक जन के सब जन टू एक जन, सब जन टू एक जन। फिर अब देखो दूसरे में क्या है, वेबसाइट किसका है, प्लेटफॉर्म मतलब वेबसाइट किसका है, एनआर विदाउट पी, ओके।
है ना विदाउट
माल किसका बिक रहा है, कीवी का। ये पूरा टेबल ही मोबाइल फोन का है, एनआर विदाउट पी। कस्टमर कौन है,
एक्सीडेंट
नॉन रेसिडेंट जो यूके में बैठ के शॉपिंग कर रहे हैं। तो यूके में बैठा है तो वाईफाई भी यूके का यूज हुआ होगा, आईपी एड्रेस ऑफ इंडिया के आईपी एड्रेस ऑफ यूके, तो इंडियन कस्टमर नहीं बन पाएगा। सी सिटिंग एट यूके से क्या बोलना चाह रहे हैं, वाईफाई भी वहाँ का यूज कर, वहाँ बैठा था तो आईपी एड्रेस इंडिया का नहीं है, तो कस्टमर इंडिया का नहीं है, तो इसने लफड़ा कर दिया ना। तो ये देखो मैं क्या कर रहा हूँ, ये देखो कुछ है ना, मैं मार्किंग्स कर रहा हूँ, इधर मजा आया था, इधर मजा आया, इधर मजा, इसमें इधर और इधर इसने अटका डाला है ना। पहले वाले में तो सब सेट हो गया था यार, लेकिन इधर ये सेट हुआ, ये सेट हुआ, इसने फंसा डाला ना। थर्ड एक्चुअली तीन कंडीशन की तरह याद कर लो ना, website NR without P, product NR without P, customer Indian, simple है।
सर एक सेकंड ऊपर
सी ये वाले में तो ज्यादा डेटा नहीं दिया, सब एनआर विदाउट पी बता दिया था। ये वाले में तो खाली कीवी का मोबाइल का धंधा है, गामा का प्रिंटर का धंधा है, और अल्फा वेबसाइट वाला है, है ना। अब ट्राई करो next transaction through Kiwi's own website.
है ना विदाउट
Website किसकी है, कंडीशन क्या था, वेबसाइट एनआर विदाउट पी का होना चाहिए, और कीवी भी तो एनआर विदाउट पी है ना, तो और माल किसका होना चाहिए, एनआर विदाउट पी, वो तो कीवी का ही माल बिक रहा है सब, वो भी NR without P. Customer Indian होना चाहिए, वो है, हाँ देखो रेसिडेंट कस्टमर, मस्त सेट हो गया यार, ये तो मजा आ गया। ये देखो ये भी टेक, ये तो है ही, और ये भी सब टेक, सब ठीक हो रहा है, तो आएगा टू परसेंट वाला आ जाएगा।
टेल मी टू परसेंट वाले अपने सब एग्रीगेट करते मालूम है? मैंने कहा टू परसेंट में कैसा है, एक जन टू एक जन के सब जन टू एक जन, सब जन टू एक जन। तो ये अलग जन है, ये अलग जन है। मोबाइल फोन खरीदने वाले बहुत जन होंगे, लेकिन अल्फा का और कीवी का एग्रीगेशन मत कर देना।
हाँ।
सब जन टू एक जन, तो जब अल्फा है तो अल्फा जन अलग, कीवी है तो कीवी जन अलग। तो इधर सब का इंपॉर्टेंस क्या है? सब कस्टमर, सब कस्टमर टू अल्फा, वो टू क्रोर्स अलग होता है। फिर सब कस्टमर टू कीवी, वो टू क्रोर्स अलग होता है। अरे वेबसाइट, ये टू परसेंट वाला वेबसाइट वाले को भरना पड़ता है। तो जो अल्फा अपनी वेबसाइट का भरेगा तो अल्फा का अलग रखने का, कीवी का अलग। See that two percent is पर वेबसाइट वाला,
तो यहाँ पे दोनों का वेबसाइट अलग अलग है इसलिए
दोनों का वेबसाइट अलग है तो अलग एंटिटी है ना। नहीं तो लोग क्या करें, टू परसेंट टू परसेंट मर्ज कर दो। सी मैंने टू परसेंट के लिए सब जन टू एक जन बोला, वो एक जन क्यों बोल रहे हो? सब टू एक, सब मतलब जो है देसी कस्टमर है वो सब हो गए, टू एक जन, वो एक जन वेबसाइट वाला है, तो अल्फा एक जन वेबसाइट वाला है तो वो अलग, फिर दूसरा कीवी एक अलग वेबसाइट वाला हो गया ना, तो वो दूसरा जन हो गया, तो वो दोनों का अलग रखना पड़ेगा। तो मेरे को बता, ये अल्फा का टू परसेंट वाला, कीवी का टू परसेंट वाला साथ करना है कि अलग रखना है? अलग रखना है, because that two crore is पर वेबसाइट वाला। माना कि सब जन बोलो, सब जन किसके लिए बोला था? सब इंडियन कस्टमर्स का इकट्ठा, बट पर वेबसाइट वाला। फिर ये दो, ये वापस वेबसाइट कीवी का ही है, तो वेबसाइट कंडीशन, वेबसाइट किसका होना चाहिए? एनआर विदाउट पी, तो वो कंडीशन सेटिस्फाई हो गया, ओके। और माल किसका बिकना चाहिए? एनआर विदाउट, वो कीवी का ही बिकना है सब। कस्टमर देसी चाहिए, कस्टमर कौन है? ये जो customer persons who are not resident in India using UK का इंटरनेट, तो, तो क्लियर बोला इंडिया का कस्टमर है ही नहीं।
नहीं है।
तो सी इधर मजा नहीं आया, ये हो गया अच्छा था, इसने अटका डाला ना, तो आएगा कि नहीं आएगा? नहीं आएगा ना,
यूएस है ना, यूएस
तीनों कंडीशन फुलफिल नहीं हुआ ना, तो नहीं आएगा।
है ना हम्म।
अरे ये कस्टमर देसी है कि परदेसी है? देखा ना, persons who are not resident in India, मतलब ना तो इंडिया के रेसिडेंट है और इंटरनेट भी इंडिया का यूज नहीं कर रहे, तो कस्टमर इंडियन नहीं है ना, तो उस कारण से क्रॉस हो गया है। फिर Through Kiwi's physical store. Physical sale के लिए तो EQUALIZATION LEVY है ही नहीं। तुमको पता है, मैं कंडीशन तो छोड़, सबसे पहले मैं बच्चों को EQUALIZATION LEVY का चैप्टर चालू करता हूँ ना, चैप्टर का नाम ही क्या लिखता हूँ? Online business of NR without P. तो ऑनलाइन ही नहीं तो फिजिकल सेल है, तो ये EQUALIZATION LEVY के दायरे से बाहर है। अरे ऑनलाइन सेल ही नहीं है ना, ये फिजिकल है, आगे देखना ही क्यों है? फिजिकल सेल पे EQUALIZATION LEVY है ही नहीं, फिजिकल स्टोर है। फिर एक से मैं तुमको सम का ढांचा बताऊं, ये देखो, लुक here, जल्दी देखो ना, अच्छी चीज बता रहा हूं, इधर देखो, देखना पड़ेगा। ये टेबल किसका था? सोल्ड का, सोल्ड। नीचे जो पैरा है ना वो एडवर्टीजमेंट का है। ये देखो, सी क्वेश्चन का हुलिया देख लो। क्वेश्चन में एक टेबल है, वो सब सोल्ड सोल्ड से भरा पड़ा है। तो अपने जनरल वाला ट्राई मारे हो, अमेज़न के ड्राइंग से सिखाया था, और दूसरा एडवर्टीजमेंट वाला है। और एडवर्टीजमेंट का नॉलेज कैसे लगाते हैं? पेयर रिसीवर देख के। अगर payer resident NR with P और रिसीवर एनआर विदाउट पी तो सिक्स परसेंट वाला, और पेयर रिसीवर दोनों एनआर विदाउट पी है तो टू परसेंट वाला, और टू परसेंट वाला हो तो वेबसाइट वाले में एग्रीगेट हो जाएगा वो सब। टू परसेंट वाला तो सारे टू परसेंट इकट्ठे रहते हैं ना। तो पढ़ो क्या लिखा है, Gamma enters into a contract with Alpha for publishing its advertisement on website of Alpha for a period first March to thirty first March. एक महीने का कॉन्ट्रैक्ट किया है। Gamma paid US dollar fifty thousand for hosting advertisement in India for Indian customer and US dollar twenty thousand for hosting advertisement UK for UK customer. मैंने क्या बताया था, एडवर्टीजमेंट है पेयर रिसीवर देखने का, तो करो पेयर रिसीवर चेक करो, पेयर कौन है और रिसीवर कौन है बताओ।
दोनों है ना। गामा ठीक है।
पेयर गामा, रिसीवर अल्फा,
फर्स्ट वाले
और दोनों एनआर विदाउट पीई है।
टू फर्स्ट
अरे दोनों एनआर विदाउट पीई है यार, अपने स्टार्टिंग में देख लिए थे सब एनआर विदाउट पीई लोगे, गामा वामा सब ये। और दो एनआर विदाउट पीई के बीच में ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट होता है तो टू परसेंट वाला, पर टारगेटिंग इंडियन कस्टमर। तो सी इधर ये फिफ्टी थाउजेंड यूएस डॉलर है ना, वो फॉर इंडियन कस्टमर हुआ है, तो ये वाला तो ले लेंगे, लेकिन वो ट्वेंटी थाउजेंड यूएस डॉलर किसके लिए? फॉर यूके कस्टमर, तो टारगेटिंग यूके कस्टमर, तो इसको नहीं लेंगे। लेकिन ये किसके एग्रीगेशन में जाएगा? ये किसकी वेबसाइट पे ऐड हो रही है?
ये अल्फा
अल्फा की वेबसाइट पे ऐड हो रही है। तो मैंने कहा टू परसेंट इज पर वेबसाइट वाला, सब जन टू एक वेबसाइट वाला। तो अल्फा की वेबसाइट में बहुत काम हो रहा है, ये भी काम हो रहा था, है ना, और ये भी काम अल्फा की वेबसाइट में हो रहा है टू परसेंट वाला। अरे तो अल्फा की वेबसाइट पे टू परसेंट वाले जितने भी काम हो रहे हैं एग्रीगेट करो, पर वेबसाइट टू करोड़ देखते हैं ना, टू करोड़ इज पर वेबसाइट वाला। तो अल्फा की वेबसाइट पे क्या क्या हो चुका है? एक ये हुआ था टू परसेंट वाला, सी जो टिक किया उसको ही देख रहा, क्रॉस वाला मत देखो। फिर अल्फा की वेबसाइट पे ये भी ट्रांजेक्शन हुआ था टू परसेंट वाला। मीन्स ऑल दी ट्रांजेक्शन्स का aggregate in Alpha website if it is two crore और मोर। तो पहले do agree, इसको मैं नहीं लूंगा, ये अल्फा ये तो डिस्क्वालीफाई हो गया, क्रॉस किया है, तो ये जान दे अल्फा का। तो अल्फा की वेबसाइट में टू परसेंट वाला एक ये था और नीचे एडवर्टीजमेंट भी टू परसेंट वाला बना, तो ये एग्रीगेट करना पड़ेगा। करके देखो ये कितने मोबाइल बेचे हैं, पंद्रह हजार नंबर ऑफ मोबाइल है।
फर्स्ट लाइन में
ये देखो दिया, सब देते, सब में देते अपने ढूंढने का। It sells each mobile phone, ये पर यूनिट प्राइस दिया है। कैलसी थोड़ा ध्यान से उसमें बहुत भारी अमाउंट से डर मत जाना।
अस्सी है ना
दो हजार डॉलर का एक मोबाइल है, दो हजार डॉलर एक मोबाइल का, कितने मोबाइल है? पंद्रह हजार मोबाइल है। ये भी डॉलरों में आंसर है। एक डॉलर कितने का है?
एट्टी।
नीचे दिया अस्सी रुपये का,
हाँ आया।
दो करोड़ हो गया ना। <laughs>
पढ़ने को ही हो जाए।
बहुत जीरो आ रहे हैं ना। <laughs> अरे सात जीरो हटा के बाद में उतना करोड़ बोल दो, सात जीरो करोड़ के होते हैं ना, सात जीरो को साइड कर दो, उसके अलावा दो सौ चालीस आ रहा होगा, तो दो सौ चालीस बाद सात जीरो दो सौ चालीस करोड़। भाई भाई दो सौ चालीस तो टू करोड़ से वे बियॉन्ड हो गया है। उसमें तो मैंने अभी खाली इसको ही जोड़ा है, जबकि अल्फा की वेबसाइट पे तो एडवर्टीजमेंट की हरकतें भी हुई थी। मैंने क्या टू परसेंट वाला पर वेबसाइट वाला है, तो अल्फा की वेबसाइट पे टू ट्रांजेक्शन है ना, ये वाला भी था और नीचे वाला भी था ये।
नीचे वाला भी जो एलिजिबल हो रहा है वो यहाँ पचास हजार यूएस डॉलर की ऐड हुई थी, एक डॉलर कितने का है? अस्सी रुपए का, तो पचास हजार इंटू अस्सी कितना आता है? चालीस लाख। तो ये वाले में निकला दो सौ चालीस करोड़, ये वाले में निकला चालीस लाख, तो दो सौ चालीस करोड़ चालीस लाख, मतलब दो सौ चालीस पॉइंट चालीस करोड़ बोल सकते हैं इसको, दो सौ चालीस पॉइंट फोर्टी करोड़, चालीस लाख इज पॉइंट फोर करोड़, जो भी टू करोड़ हो रहा है अपने को तो वही देखना था।
ये आईफोन ही होगा एक
हाँ ये <laughs> फिर जल्दी देखो तो टेल मी एक एक का क्या बोलना पड़ेगा इसमें EQUALIZATION LEVY, इसमें तो EQUALIZATION LEVY आएगा ही ना, जो क्रॉस किया मैंने, वो जो क्रॉस किया ना उसको मैं ना छुपा ही डालता हूँ, खाली कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। ये तो ये हटा डालो, ये सब हटा डालो, ये सब है ही नहीं, ये सब कुछ नहीं है, इन सब पे है ही नहीं। तो सिर्फ किस पे आ रहा है? ये वाला आ रहा है और ये वाला आ रहा है। ये अल्फा के सिर पे आएगा, ये कीवी के सिर पे आएगा, कि liability is of the website owner. हाँ, और अल्फा की वेबसाइट पे ये भी था एडवर्टीजमेंट, पूरा सब मैंने हाईलाइट कर दिया, देख लो ना। कुल EQUALIZATION LEVY कितने हुए? अल्फा अल्फा एड, ये तो अल्फा के सिर पे ही गया ना, लेकिन ये सादा गुड्स बेच के टू परसेंट, ये एडवर्टीजमेंट बेच के, और कीवी का अलग EQUALIZATION LEVY का जो कीवी भरेगा। हाँ, कीवी का टू करोड़ अलग देखना पड़ेगा, कीवी का टू करोड़ हुआ है कि नहीं?
हाँ, सही बात।
कीवी पर वेबसाइट टू करोड़ है ना, तो सात हजार मोबाइल बेचे, एक मोबाइल दो हजार डॉलर का इन लोग का, तो सात हजार मोबाइल इंटू दो हजार प्राइस है, वो भी डॉलरों में, इंटू एटी रुपीज,
एक सौ बीस करोड़।
एक सौ बारह करोड़,
सर डिवाइड बाय करके कैसे आता
एक सौ बारह करोड़, वो कर लेना, चलो जल्दी। एक सौ बारह करोड़ मतलब दो करोड़ से ज्यादा है ना, तो आएगा।
डिवाइड बाय वन सेवन one sorry one.
एक से इधर देखो ना, तुम लोग करते रहना, मेरे को जानो। क्वेश्चन ने क्या पूछा? Examine the EQUALIZATION LEVY implication. See implication पूछा है मतलब आएगा कि नहीं आएगा, कितना आएगा बताना पड़ता है।
कंप्यूटेशन बोला तो पूरा स्टेटमेंट जैसा बना के दे दो, इम्प्लीकेशन बोला है मतलब अमाउंट तो निकालना ही पड़ेगा, आएगा कि नहीं, कितना आएगा, हाँ ना क्यों, रीजन भी बताना पड़ता है। लेकिन मैंने क्या बोला, EQUALIZATION LEVY का आंसर प्रेजेंट कैसे करते, पहले एक स्टैंडर्ड टेम्पलेट प्रोविजन लिख दो, और इधर प्रोविजन में किसका वाला लिखूँगा मालूम है, वो 6% वाला तो इधर आया ही नहीं था पूरे सम में, तो डायरेक्ट मैं 2% वाला लिखूँगा तो भी चलता है। इधर मैंने लिख दिया है लेकिन इसकी आवश्यकता नहीं है, एक्स्ट्रा लिख दिया तो लॉस नहीं है, लेकिन टाइम कम हो तो जबरदस्ती क्यों लिखना है, क्योंकि सी ये पूरे क्वेश्चन में भी कहीं पर भी सिक्स इसे टू परसेंट, इधर में लास्ट में 2% लिखा, इधर लिख दिया, सब 2% वाले ही बने थे ना, तो 6% वाला तो कुछ क्रिएट ही नहीं हुआ, तो उसका प्रोविजन मैं नहीं भी लिखूँगा तो चलता है। मैंने लिख दिया है, लेकिन तुम लोग एग्जाम में खाली इतना प्रोविजन लिख दोगे 2% वाले का, वो सफिशिएंट है। फिर बाद में इम्प्लीकेशन देखो मैंने कैसे दिया है, ये क्या किया ना, देखो ये एरो दिख रहा है, एक एरो देखो, एरो देखो खाली, दूसरा एरो, तीसरा एरो, ये कहाँ से निकल के आ रहे सब, ये देखो यहाँ से। पहले सेल ऑफ 15,000 मोबाइल का क्या, उस पे टिप्पणी दो, टिप्पणी विशेष टिप्पणी। फिर ये 25,000 मोबाइल बेचा उसका क्या, नहीं आएगा, लेकिन क्यों, अरे मतलब कितने आंसर, आंसर में क्या क्या लिखना पड़ेगा, एक गिनना, टेबल में कितनी चीजें हैं, 1 2 3 4 5, ये 5 अलग पैरा लिखने पड़ेंगे। एंड फिर नीचे और है 6 और 7, अरे मतलब 7 पॉइंट में आंसर लिखना पड़ेगा। कैसे 7 पॉइंट, ट्रांजैक्शन भी तो 7 है ना यार, 1 2 3 4 5, टेबल में 5 ट्रांजैक्शन है और एडवर्टीजमेंट के भी 2 है ना। और ये क्या लिखा, पढ़, इधर ये क्या दिख रहा है, ट्रांजैक्शंस, तो ट्रांजैक्शन वाइज लिखना पड़ेगा, जितने ट्रांजैक्शन उतने डायलॉग्स, 7 ट्रांजैक्शन 7 डायलॉग दिखाऊं, 7 ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन नंबर 1 एक गिनाया, 2 3 4 5, और ये, ये साथ में लिख दिया है मैंने, ये देखो 6 और 7।
सी आंसर कभी कभी बड़ा होता है लेकिन थोड़ा फुर्ती रखना पड़ेगा ना। सी तुम लोग थोड़ा शॉर्टकट मार के, सी मेन है ना आंसर में राइट क्या आंसर क्या लिख और विद रीजन लिख, बस। एकदम कम टाइम मिले ना तो इतना तो बेसिक बनता है कि हाँ 2% आएगा 6% आएगा, क्यों, बस क्यों बता दो। तभी तो मैंने तुमको बोला फिर इसमें ये वाले सम में जबरदस्ती तुम लोग है ना ये लिखने में टाइम मत डालो कि 6% वाला एक मैंने भी गलती से प्रिंट कर दिया है, actually copy paste copy paste करा था ना, ये हर सम में छापा है मैंने, तो इसमें क्यों 6% का कोई लेना देना ही नहीं था इस सम में, तो क्यों टाइम वेस्ट करें। तो तुम लोग आंसर ही इधर से चालू करो 2% वाले से। ये प्रोविजन था एंड फिर 7 ट्रांजेक्शन की विशेष टिप्पणी दे दी है। तो सी सम भी मैंने खुद सॉल्व की अपनी स्टाइल से। हाँ तुम लोग को इंस्टीट्यूट का उठा के पकड़ा देता ना तो तुम लोग को सीख तो जाता, लेकिन सॉल्यूशन में घूम जाते तुम लोग। इससे सॉल्यूशन भी मैंने ऐसा जैसा मैं सिखा रहा हूँ वैसा सॉल्यूशन दे रहा हूँ, तभी तो मेरे को ये सब काम करने में टाइम जा रहा है मेरा।
सर ऐसे समय पूरे मार्क्स मिलते हैं।
पूरे मार्क्स मिलते ही है ना, कितने लोग पूरे मार्क्स मिलते हैं, डाउट है किसी को मिलते हैं, ऐसा नहीं थोड़ा बहुत तो काटेंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। सी अगर तूने प्रोविजन लिखा है, सही आंसर लिखा है, विद रीजन लिखा है, क्या चाहिए उसको, देगा ही मार्क्स। और सेफ्टी के लिए क्या जिधर भी सेक्शन अट्रैक्ट हो लिख दिया करो। ये अपने 2% वाले के लिए 165 ये लिखने का, 6% वाले के लिए 165, तो ये हो गया। तो EQUALIZATION LEVY में अपना मोटा मोटी हो चुका है। इसमें कितने क्वेश्चन किए हम लोग, 3 किए ना टोटल, मैंने 7 क्वेश्चन लिए, 7वां क्वेश्चन भी है। ये मेरे को करवाने का मन है, ऐसा कोई नया नहीं मिलेगा, लेकिन मन है, लेकिन इसको मैं कर लेता हूँ। ओके, और भी कुछ थोड़ा बहुत प्रोसीजरल कुछ है, मतलब एक्चुअली टेक्निकली कुछ खास है, लेकिन एक बार करवाना है। जैसे बहुत वाले लोग इंटरेस्ट पूछ लेते हैं EQUALIZATION LEVY में, पेनल्टी पूछ लेते हैं, है कुछ खास नहीं, लेकिन उससे रिलेटेड एक सम है। और ये सातवां वाला करवाने का मन है क्योंकि ये भी अच्छा सम है। अच्छा मतलब you will find same duplicate, but sum की बनावट देके लोग घबराते हैं ना, इसके लिए मुझे तुम्हारा साथ देना पड़ेगा इसमें। तो will continue this tomorrow and thereafter the next topic is assessment procedure. वही है ना अपना लाइन में असेसमेंट प्रोसीजर। ओके, तो EQUALIZATION LEVY के असेसमेंट प्रोसीजर का रिवीजन चालू कर दो, उसके सम्स करेंगे। बाय।
फिर ये कौन सी, ये वाला कौन से एग्जाम में पूछा था सम जो अभी किया?
हाँ अभी जो किया ना वो मई 23 का क्वेश्चन था कुछ, मई 23 कीवी वाला सम था ना, वो मई 23 का सम है।
हाँ सर, जब ये आया जब ये आया था देखकर ही हिल गई थी मैं, कोई समझ ही नहीं रहा।